कि रफ्तार से स्टार्ट करते हैं सब किसमाट कॉफी है नहीं तो सॉफ्ट कोफी मैंने अप्लोड कर रही है अब है लो मुझे राइब कियाएगे अमर में को यूट्यूब लाइब के लिए एक मोबाल देना बस किस पर दिखाएगा आइपड पर दिखाएगा तर्बलेट और नहीं हो मैं अब तक फ्रीजें करें कि अग्याथ है ओके अधी फ्रीजार्ड स्क्रीं टे रहा है और यह जो स्क्रीन हो गया है यजिए बहुकों। उसलता है आज हम लोकुक। और का अवास कम करते इतनी है? देखो अपने को हमानत वके अपन क्या करेंगे? we'll start, we'll have the combination of FME को साथ में चलाएंगे, ठीक है न? आपने इसके पहले कप पढ़ा है? FM मैं बहुत टाइम हो गया है, टच में हो सब्जेक है? क्या पुरा ओड़ गया दिमाख से? ने लगा है न? उसकी यादे बाकी है ठीक है, बेस्ट है अभी हम लोग क्या करेंगे? यह जो बुक्स है, जो रफ्तार बुक्स जिसको मैं यूज़ करने माला हो, यह वाली तो यह किताब है, आपके इसमें इसमें ने कुछ important questions को मैंने mark किया हुआ है, और कुछ ऐसे chapter जो अभी इसमें यह दोनों भी जो किताब है, रफ्तार होएं, रॉक्स हो जिनके इस फिजिकल हो ठीक है, नहीं है वो टेलिग्राम ग्रूप पर जाके अभी भी अप्लोड किया है, टेलिग्राम ग्रूप पर सबको अप्लोड किया हुआ है, एक बर स्क्रीन पर भी मैं दिखाते रहूँगा, ठीक है अभी रफ्तार जो है, it is the combination of your RTP past examination papers MTP और साथ साथ में module तो इसमें काफी कुछ coverage हो जाता है सलाब उसका, so I think रफ्तार विल बी good from the examination point of view, अगर आप रफ्तार कर लोगे, तो बहुत कम चांसे से उसके बाद में कुछ आएगा आपको, examination में सब कुछ covered है इसमें, ठीक है ना, तो यह किताब जो है, handwriting है handwriting है, handwritten format में दिखती है तो पढ़ने को भी मज़ाएगा, ठीक है तो यह से शुरुवात करते है तो दोस्तो, मैं स्वापनिल पाटनी इस समय आपके सामने एफ्म की शुरुवात करने के लिए आपके बीच में इस समय रवाइस करेंगे और विल मेक शुर के हम लोग मैक्सिम सारे चप्टर्स कहतम करें तो जैसे कोई भी चप्टर स्थार्ट होगा तो अमारे पास में स्टार्टिंग में देया होता है कि कुछ उसकी important questions है जैसे इस chapter में around there are 40 questions but it is not required to solve all the questions because इतना करेंगे तो फिर तो सब एक ही chapter होगा अज और आपके लिए भी examination के पहले मुम्कीन नहीं कि उपके लिए बीच्शाप्टर्स all the questions obviously you'll have to revise all the chapters but सारे chapters की सारे questions ये असंभव है तो इसलिए हम लोग mentally prepared होना चाहिए हम और हमें पता भी होना चाहिए कि कौन से questions हमें करना है तो ये भी questions अगर हम लोग कर ले तो लगबग सब कुछ इसमें हो जाता है अगर आप इन questions कर लेंगे तो लगबग आपका सब कुछ हो जाएगा आगे बढ़ेंगे अभी देखते हैं इसके formula से शुरुबात करते हैं आप जानते हैं 40 मास के लिए economics के लिए FM आएगा और हम लोग विल मेक शुर कि हम लोग FM एको combination में आगे बढ़ते रहेंगे और लेवरे से शुरुबात करते हैं टागे अगते हैं 30-40 मिन्स के लिए सो खतम करेंगे अंदेन आगे बढ़ेंगे आपका जब आपी पढ़ रहे हो आपके जो किटाब है अपने जो बनाई है जहापे आप लिखते थे class में हमेंशा वो खोलीगा यह lectures कोई भी इंसान कर सकता है आपने मुझसे class करी हो ना करी हो सिर्फ ध्याल नगा है I'll make sure कि सब को समझा रहा है ठीक है आपकी जो भी classes आपने जो कि वहापे जो books आप यूज करते हैं वहापे कुछ आप लिखते होंगे न वो भी साथ में खोली है आपको आपका लिखावा जल्दी से समझ में आता है ठीक है ना तो वो भी बहुत ज़रूरी होता है तो देखते हैं रिकॉल करना है देखो यह revision लिक्षर है इसका मतलब अल्रेडी आपने पढ़ावा इसको revise करना है यह नहीं होना चाहिए कि आपको मैं पूछूँगा तो आप उसका अपने brain से बोलो कि उसका जवाब खुद दे आपके आखे तुरंद बुक पे नहीं जाना चाहिए आखों को रोकी है आखों पे control होना ज़रूरी है वरना आखे किताब answer देख लेगी तो फिर तो आपका brain जवाब देदेगा तो what is important मैं सवाल पुछूँगा make sure कि आप recall कर रहे हो और आज recall हो जाएगा तो examination के दिन 100% recall हो जाएगा और यदि recall नहीं हुआ तो कई problem दो दोड़ीना है मैं तो बोलने वाला हूँ पर आपके दिमाग में उसका impact जादा होगा पर आप इससे पढ़के जवाब दिया उसका impact कुछ नहीं होगा तो हमें इस lecture को बहुत fruitful बनाना है lecture का मक्साद है कि कम से कम समय में बहुत ज़दा revise होना चाहिए अगर आप हम अकेले में आप सब्सक्राइब करें तो बहुत टाइम लगएगा ऐसा करें तो जल्दी दे हो जाएगा ठीक है? ओके स्टार्ट तो आप सभी जानते हैं तरह फ्री टाइपस ऑफ लेवरेज़ डॉल है, डॉल है, डॉल का लॉंखवाब है डिगरी ओफ ऑपरेटिंग लेवरेज, डिगरी ओफ फइनाशल लेवरेज और डिगरी ओफ बेष्ट है ओगया छाप्टर में तीन ही चीज़े है और आप सभी चानते हैं कि Degree of operational लेवरेज और Dグre op financial leverage है दोनों में ऐस बात का फरक है operational leverage में होता है कि आपकी जो fixed cost है fixed cost operational fixed cost के से dollar हता है fixed cost जो financial होती है उसके से आपका DFL निर्मान होता है यानि कि धंदे में होता है कि आपका business बहुत आगे बढ़ रहा है आपका sale आगे बढ़ रहा है पर कुछ cost है से जो constant हो जाती है जिसके से आपको leverage का फाइदा होता है बढ़ बढ़ कह रहा है यानि कि आपके धंदे की जो fixed cost है अगर वो zero है तो leverage chapter की ज़रूती नहीं है leverage chapter हो ही नहीं सकता इस तो fixed cost is zero तो जैसे कि मानले ची class चल रही है नहीं चल रही है पर इसका rent दे रहा हूँ है तो क्या होगा मानलोग गुरुगुल चल रहा हूँ पच्चीस तलाग रुपे rent दे रहा हूँ तो क्या होगा इसका मतलू मतलब यह leverage हो जाएगा और अगर मानलोग मेरे पस fixed cost ही नहीं तो leverage नहीं है तो जितनी भी बड़ी बड़ी companies होती जिनकर से बहुत सारी fixed cost होती है उन लोग को leverage का advantage भी हो सकता है disadvantage हो सकता है sale बड़ा तो advantage नहीं sale बड़ा तो loss बड़ाबर है everybody तो जिन लोग की बहुत fixed cost होती है they should make sure कि वह भावत सारा sale कर रहे है योगि sale बढ़ेगा तबी भी cost will remain same कौन सी? variable cost की बात ही नहीं हो रही so what we have to understand कि जिस भी organization में बहुत सारी fixed cost होती है they have to make sure कि उन्होंने sale बहुत ज़्यादा करना चाहिए योगि sale ज़्यादा भी होगा अब इस class में मानलो भी 50 बच्चे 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 है 500 की class है 500 भी बेटे तो भी उत्ते है रेंट लगेगा तो what I should make sure कि इसमें 50, 100, 200, 300, 400, 500 तक आजाए बराबर है? वेकि fixed cost will remain? same ओके चलो ये बात तो conceptually clear है अब इस chapter से में सीखना क्या है conclusion real life में real life में हम लोग अभी CFO बन जाए और अगर हमारा धंदा ऐसा जिसकी fix cost बहुत जादा है तो हमने का करना चाहिए कि हमारे marketing को sales को ये बोलना चाहिए भाई तो sales कुछ भी करके बढ़ा जैसे covid में क्या हुआ fix cost constant थी और sales zero हो गया तो इसलिए कहीं दुगाने बंद हो गई यानि कि इतना danger chapter है यानि कि chapter अच्छा तो बहुत अच्छा है अगर आपसका sales बढ़ा तो मतलब आपको बहुत मजाएगा ये chapter का और आपका धंदा ऐसा और कि sales को रहा है तो इस chapter दर्द बनके इतना बड़ा पहाड़ बनेगा कि business को बंद कर देगा इसलिए COVID में कही लोगे धंदे बंद होगे because fixed cost was constant इसका मतलब क्या वा जिसका leverage ज्यादा है उसकी fixed cost ज्यादा है और fixed cost ज्यादा है तो risk ज्यादा है उसका beta ज्यादा है इसलिए कही questions में बूचा ज्यादा बीटा कुछ पूछते है वो क्यों पूछते है because ज्यादा leverage है यानि उसके बहुत fixed cost है ज्यादा fixed cost है यानि कि आपका irrespective of sale your fixed cost will remain constant then what will happen तो आपका जिस समय sale कम हुआ कि आपका losses चालो हुआ इसलिए what is most important thing कि पहली बात तो fixed cost incur करने का नई और fixed cost incur तभी करो जब आपके marketing और sales में दम है प्रवै तो धन्दा कैसा करने का fixed cost ज्यादा तो sales बड़ा करने का and then in cash the benefits of leverage ये concept है आप इसको समझने के लिए आपको ये समझना जरूरी है आपको ये income statement पता है यहाँ का कोई भी question solved ने होगा बगर इसके every question will be solved अभी मानले ये format पता है तो आप खुछ भी कर सकते हो you can solve everything if you know this तो ये बड़ाई simple सा format इसका sales करेंगे minus variable cost करेंगे आजाएगा contribution contribution sales minus करेंगे fish cost तो क्या भाएगा EBIT minus करेंगे interest तो आजाएगा EBIT और EBIT tax तो भाएगा EAT प्रेफरेंश हो तो क्या होता है सारी चीज़े से हो एक बार और रिवाइज करते है sales minus variable cost contribution minus fish cost आएगा EBIT minus करेंगे interest आएगा EBIT EBIT में से minus करेंगे तो आएगा EAT minus करेंगे preference dividend divide करेंगे number of shares से तो आज आएगा आपका EPS ये format है अब formulas क्यों जाते है अब जो basic से formula इसके अंदर कुछ एक basic formula है और कुछ थोड़े difficult वाला है तो basic formula क्या है? DOL का बस इसको देखना है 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 contribution upon EBIT ये आपका formula DOL का अब DFL EBIT upon EBIT कर दो हो गया answer वो किन साथ DFL और दोनों को multiply कर दो हो गया DCL इस सम्पल है अब clear है ने? एक बार और और रवाइस कर लो contribution upon EBIT ये किसका है DOL का EBIT upon EBIT DFL और दोनों को multiply करेंगे DFL अब आगे बढ़ते हैं अब है वो formula जो difficult type का है वैसे difficulty conceptually बहुत easy है कि percentage change in DOL की बात करूँ मैं percentage change क्या है? नीचे वाले नेवर के? क्या है? नीचे क्या है? जितना percentage change वाइस sales का नीचे उतना percentage change in EBIT वैसे होना क्या चाहिए? जितने गुना, जितने प्रमान में आपका sale बढ़ा है उतना ही प्रमान में आपका EBIT बढ़ना चाहिए पर कभी कभी ऐसा हो था कि आपका sale दो गुना बढ़ा पर EBIT बहुत गुना बढ़ रहा है इसका मतलब क्या हो रहा है? इसका मतलब क्या हो रहा है? आपकी organization में financial, sorry operational fixed cost है भाई मेरा sale 10,000 था अब हो गया 20,000 तो कितने गुना sale बढ़ा? double बढ़ा मेरा पहले profit था 2000 आप हो गया 4000 तो profit भी दो गुना बढ़ा और sale भी इसका मतलब तुमारी organization में तुमारी organization में fixed operation cost zero है अगर उसी प्रमान में बढ़ा पर कभी कभी ऐसा हो था कि sale बढ़ा 2 गुना और EBIT बढ़ा पता नहीं 5-10 गुना इसका मतलब क्या है? आपकी organization का आपकी organization का operational fixed cost गोजादा है इसलिए उसमें वो DOL का formula ऐसा बनता है तो अधीचे कहाएगा percentage change in percentage change in EBIT ये EBIT, ये formula ओके, दूसरा बावर DFL का percentage change in EBIT आएगा नहीं चे और percentage change in आएगा उपर तुम उसमें EPS भी लिख सकते हो PAD भी लिख सकते हो बात एक ही है अगर उपर आपने EPS भी लिखा तो भी मतलब होई है अगर percentage in EPS भी लिखा तो भी मतलब होई है ऐसा है, ओके बोलो होगनागा path DFL में percentage inward EBIT हैगा denominator में और numerator में हैगा EPS लिख लिखा या PAT लिखा वरें दूसरा एगा okay, got it और multiply कर दो तो आपको DCL में लिख जाएगा और DCL के जाब फॉर्मला तो वो EBIT बेते कड जाता है बातनाः नहीं सम्झाल उसके नुमेरेटर इसका इनों कटेगा तो क्या बचेगा परसेंटेज चेंज इन एपिस आईगा ऊपर और देगा परसेंटेज इंज इन सेल्स हो गया यह चाप्टर के फॉर्मिलेस भी खतम हो गया अब दोचार क्वेशन सौल करेंगे चाप्टर खतम हो जाएगा ठीक है और इतना चाप्टर में इंपॉर्मिलेस ज्यादा है कि ऐसे बहुती कम अटेम्ट होते हैं जिसमें चाप्टर आया नहीं और आता भी तो दस मांक के लिए आता है मतलब आपको एक्जामनेशन में पास होने को चालीस लगते सर्फ दस तो यहीं से आजाएंगे तो इस वेरी इंपॉर्टन चाप्टर फंडए इग्जामनेशन स्कूरिंग परस्पेक्टिव इसके दस मांक के दस मांक तो आपने बिलकुल इडिस अच्वेबल अन्वेरी आप जान तो बहुत दिफिकल्ट नहीं पूछ सकते इस चाप्टर को चाहकर भी वो उसमें डिफिकल्ट बनाने का स्कूप ही नहीं है मतलब आपको यह पता होना चाहिए यह तो मेरे मांक हाथ के हैं पके हैं तो मतलब यह तो आना ही चाहिए ओके इतना दिमाग में डालो यानि कि आगले आरे वाले 25-30 मिंट आपको यह 10 मांक तो देना ही चाहिए आर यूरे जिसके अंदर जो नहीं किया सारे टाइप के वराइटी कवर हो रही है अच्छ अच्छे क्वेशन कवर रही है इसलिए उसको लाए ऐसा कुछ भी कुछ भी नहीं लाए रैंडम तीस चिठ्थे दाली आट उठाली ऐसा नहीं है यह पॉपरली लॉजिकली क्वेशन आये क्वेशन में आज का लेक्षर किसले इंपॉटन है एविशन्सी होना चाहिए कम समय में ज्यादा ओटपूट आना चाहिए वह से लिए ओके आब आज जाएंगे क्वेशन नमबर आट के ओपर ठीक है चालो कौनसा पेशन नमबर है अठरा नमबर को क्वेशन ओक यह रहा इसको पढ़ लेते हैं हम लोग चलो देखते हैं हम लोग इसा सौल सौल करेंगे हम इमाजन करेंगे क्याल से पेलोट करेंगे और आंसर देखेंगे बरा बरा राइगे अगर वह मोड़ों में जाएंगे तो फिर पुरा वह चालीस पजास घंटे का लेक्टर हुआ सर आप क्वेश्चन देओ मैं सवाइब वैसा नहीं है ना वाला माइंडशेट क्लिड कर लोगे अपने को देखे क्लिक होना जाए यहां चाहिए मैं भी यही सोच रहा था आंसर देखो क्वेश्चन ही है और आंसर भी ही है वी जस्ट आफ टो मेक्शर के अपना आंसर दिम क्वेश्चन है और पहले की ता था एक लाग भी सार यूनिट थे पहले अलों कोविड आ गए को पहले एक बिसता बन एक लाग हो गया तो आप लोग क्या है वह फार्वैट कैसा बनता सेल्स तो सेल्स में यूनिट दाल देंगे तीन कॉलम माना देंगे याद आदा आगा पर्टिकुलर्स वन टू बरावर ना तो फिर वन वन लक्वेटी थाउजन देख बरावर है आगे ऐसा वैसा ठीक है ओके नेक्स अब दिखेंगे इनका बोलना है कि वहां पे यह मत करो मेंगे इनके शेल सब्सक्राइबिकुलर्स आगे वहां न जुछोषorth आगे रहा सालिक स्वार्ट रहे है इनकानमार। लाग रुपे थे तो अभी भी हुई रहेंगे विकास नाम ही फिक्स्ट है तो दो लाग दूलाग दोनों काल में से ऊप कर दो क्या आगए आगा प्रस्ट पर बड़ा बड़े क्लिर यहां तक पैट तक पहुच गया है क्वेश्चन में पूचा के है क्वेश्चन में इसने इपीएस भी पूचा है तो नंबर ऑशेर से डिवाइड कर दो अब दस लाग कि वैल्यू है सो रुपे का एक है तो दस लाग सो डिवाड का कितना हो जाएगा ह आपको एपेस में दोई प्यास अगे अगे एपेस एवरीबड़ी गॉडट दोनों में एपेस अगे अब ओक्या सवाल कुछ रहे कि एपेस में कितना मदला हुआ अब परिसेंडेचे यह तोड़ा सा अधभूत पॉइंट है यह एपेस में तो पहले कितना था 12.6 था यह प्रतीश रोल्टर 12.5 रुपे कमाये जा रहे थे अब सेल कम होने से प्रतीश रोल्टर 7 रुपे तो 5.6 घट गए 12.6 पे तो 5.6 करो 5.6 डिवाड़े बारा पॉइ प्रतीश रुपे तो आपको परसेंडेच मिल जाएंगे जा गया है 44 परसेंड से घट होती होगी आपका सेल क्या कितने से कम हुआ अब आपको प्रॉफिट जो है पर शेरोल्डर 44 परसेंड यह यही तो है बढ़ा तो मुझा आता है बहुत गिरा तो मतला वो प्रॉफिट को उड़ा के लेगी जाता है थोड़ा सा घटा है सेल पर शेरोल्डर का ईपेस कितना घट गया अपको अंदाज आ गया इसमें थोड़ा सा कम हुआ पर प्रॉफिट कितना कम हुआ ओके नेक्स्ट अब क्या है डी एफल निकाल अरे तो लो रहे क्याल सिपे इसको डी एफल बता दो फॉर्मला बोलो प्रॉब आपन एब्ट करो 280 अपन 180 राइट कितना हो रहा है वन पॉइंट देवा आगे 1.55 डॉल निकालो कॉंट्रिबुशन अपन इवेट अब ये कॉंट्रिबुशन किता है 480 अपन 280 अब जैसा आइसा तो बाजवले को लंक भी से आइंगा अगले वेशन पर जाएंगे देवो कुछ चीजी इमेजिनेशन पर खतम करूं डॉंक्यों मत करूं मैं उसका भी करके भारत मादर जे वो भी खतम करूं ऐसा नहीं करने का मैं उसका भी करके देखे लिए अरे वह तेरे क्याल से ही चलता तेरा दिमागते को समझ गया तो आंसर तो वह आएंगा ना इसमें ऐसा करके अपना टाइन घराने का नहीं वही करने का जो कुछ अलग है अभी मलब रिविजन के समय पे जब अपने क्लास में कर जा तो क्या करते है पूरा विश्तार में लेट लेट के रोज तीन-चार क्वेशन होते है अराम से वह उस समय अपना टाइम ही कितना बचा अभी एक मेना भी नहीं बचा है तो आफ टो भी वेरी क्विक ओके ये अगला क्वेशन बोलो कौन से अपना स्टार मार क्वेशन टेन पर जाओ पेज नमबर 21 आजाओ यहां पर चलो यह प्रैक्टिक क्वेशन नमबर 10 भी है मॉडूल में भी क्वेशन यह जब लिखा था ना प्रैक्टिल क्वेशन यह मॉडूल से कुशन उठाय होते है आज तो थो फॉलॉइंग दिटेल्स अपनी शुड़ा प्रोसीड ऑके ऑपर इडिवरेज किता लिखरा है दो कंबान लेज कितना एगा तो बता तो दी एक से अपला यह जाओ थो एक शान्सरी ऑगा तो तो नादो को सब्सें डोडिप्लाई शचाए एक से 2.25 तो दाट X is 1.25 दोल को DFL से multiply करेंगे तो 2.5 आना चाहिए तो 2 को multiply कहा है 1.25 से तो आपको आगा है DCL तो अपना DFL कितना है तो अपना पहला क्वेश्चन होई पिताँ DFL कितना है 1.25 देखो अपना अंसर सही होगा दिखा आगे 1.25 देखो DFL 1.25 अब आगे वो क्या बटा दिये है वो किते दिये है और उसमें क्या इंक्लूड नहीं है लए इंटरस अलग से है यह सिव ऑपरेश्चनल फिक्स कोस्ट है ठीक है सेल्स कितना है 50 लग का सेल है 8% डिबेंचर 3 30 लाग 25 दार के नोंने डिबेंचर लिए हो है एक्विटी लिया है 34 लाक्स है और इंकम इसे लिए 30 पसंट के सारी पुकता जान कर दी हुए कुछ भी नहीं इसमें ओके दमाग लगाव बताओ अपन वहां तक पहुच सकते के हां आप चलो सबसे पहले एप्यस तक आने लिए करना पड़ेंगे यह सब घधा मजूरी करेंगे सेल्स करेंगे इमाजिनेशन में सेल डीमें आएगा इबेड़्य सेंट्रेश इंट्रेश हैं दिया हुए एंट्रेश इंट्र ब्निकल के और बताओ हैं डैक्स यह पर प्रॉब्ल्म के है इस क्वेश्चन में थोड़ा से यह अंशंड इंच्ट क्यों है इन्होंनी क्या किए न जो डी एफल निकलता है ना पर आप सभी जानते है, EBIT भी दिया नहीं है, EBIT भी दिया नहीं है, तो आप कैसे करेंगे, पर आपकी इस question में आपको कुछ दिया है, interest, बोलो दिया है क्या इंटरेस्ट, तो क्या हुआ, interest जब दिया हुआ है, तो EBIT, EBIT उपर, तो EBIT को लेंगे, EBIT मैनस interest, तो वह एक से EBIT न तो आप आपने असमें EBIT आ गया, अब सेल आ गया, सेल अल्री गिवन था, variable cost दिया नहीं है, वह कैसे निकलेगा, क्योंकि आपने असमें आप हुआ गया, EBIT आ गया, तो नीचे से उपर जब जाएंगे, तो EBIT दिया हुआ हुआ है, fixed cost दिया हुआ हुआ है, contribution आ जाएगा, sales इसके previous question में, variable cost गिवन था, यहां पर variable cost गिवन नहीं है, DFL निकाला, DFL को यूज करके, interest को यूज करके, उस formula सी EBIT तक पहुचे है, और वो EBIT को घुचटने के बाद में, सब मिला, सिर्फ variable cost दिया, तो variable cost निकल के आगे बार, बाला बाल है, एक बार देख लिए, तो इस question म यूज को निकला है, वो variable cost, वो variable cost कब निकला, और यहां पर इस question में, यहां तक तो मुचे अब यहां पर आपको सब पता है, tax निकाल दिया, निकाल दिया, निकाल दिया, number of shares डिवाइड करो, तो आपका EPS आगे 1.99, इसमें कोई दोईधा है, number of shares, 3,4,4,4 सार की संक्या अ कर सकते हैं आप ऐसे करो आप numerator में करो या या बात वेकिए यह मुझे बताओ टैक्सेट 30 पसंट गिवन था है वो भी गिवन है नंबर अश्रेस गिवन थे मलते यह पूरा के वह एक ही अच्छा इस पूरे क्वेश्चन में क्या समझ मैं है वेरेबल कॉस्ट कैसे निकाला वे अब जरद दिखना यहां पर क्वेश्चन में क्या लिखा है अब बोलता पी बिरेशों पी बिरेशों के फो फॉर्मुल को भालों पार आप कॉन्टिभूशन किता है कॉन्टिभूशन ए फिफ्टीन लाग फिफटीन थाओज सेल्स कितना है देखो तो कितना आंसरा है 31% आगे के 31% आगे 31% देखो पीवी रिशो बराबर है आगे बढ़ते अब next point है if the company belongs to an industry whose asset turnover is 1.5 does it have high or low यानि की आपको पहले निकालना पड़ेगा इनका बोलना है industry में अगर एक रुपे का असेट लिया न तो लोग देड़ रुपे का धंडा करते है यानि कि 100 रुपे का असेट लिया है people do the business of 150 रुपे industry में if they are having 100 रुपे का असेट they are doing the business of 150 business मतलब sale करते है अब यहाँ पर क्या लिख रहा है अपने को देखना है कि अपना total asset कितना है पता total asset कितना है यह पर तो असेट दिया ही नहीं है अरे भाई साब total asset is equal to total liability total liability कितनी है यह 30 लग पच्छे सर का डिवेंचर है एक्वीटी दिया 34 लैक्स असमिशन ले लेंगे equity और date है working आप समझ गया ना तो यह आजाएगा आपका पैसा कितना total liability कितनी है 64.05 is equal to total asset तो 64.25 is a total asset उसको multiply करो 1.5 से 96.75 96.75 96 industry में अगर कोई इतना asset लेके बैठता तो 96 लैक्स तक का धंदा करता और हमने कितना धंदा किया 50 लोग मुर्ख लोग है इंडस्टी तो 90 के उपर धंदा करती हमने क्या करा सी 50 लगा यहना है कि हमारा sales और marketing team सही काम नहीं कर रहा है तो इसका मतलब हमारा turnover ratio जो है asset turnover ratio वो कम है इसा clear? our asset turnover ratio is what? lower than the industry देखो answer यहां पर वही लिखा है ओके? everyone? ओके lower है आगे बढ़ जाएंगे at what levels EBT यह तो कुछ नहीं है और क्या बोल रहा है कौन सा ऐसा level होगा जापे EBT 0 आएगा तो क्या करना बढ़ेगा? उल्टा जाने का है आप क्या करो यह जो EBT लिया है न देखो उसको 0 और 0 से उपर जाओ जहां जापे इसमें सिर्व एकी प्रॉलम होदी लोग भूल जाते कि fixed cost को fixed दी रखना है अगर आपने प्रपोस्टेटली कम किया न वो बड़ा वेगार हो जाएगा यानि कि आपको interest दर भी उत्ता है रखना 242 फिर वापस से जो fixed cost है वो भी उतना रखना है सिर्व आपको क्या करना और जो variable cost है वो variable cost पूरा के बढ़ा कॉपी बच कर देना 34,50,000 वो 31% है तो उसको 31% से डिवाइड करो तो आपको CL तक पुचे का 100% वाजागा तो variable cost हो जागा understood क्या जब यह नीचे से ओपर जाने का होता है इसमें लोग अक्सर लोग silly mistake करके आते है यह conceptual mistake नहीं है वो गड़बड में नीचे से ओपर था एक तो fixed cost को fixed ले लेगा पर variable cost को भी fixed ले लेगा या कुछ लोग क्या करेंगे fixed cost को भी उसकी हिसाब से घटा देंगे वैसा नहीं करना fixed will remain fixed variable cost accordingly आपको adjust करना पड़ेगा I think यह question घता में हमारे है कोई शक सवाल no कौन सा question करेंगे अभी 13 यही है आपको speed ठीक लग रही है कम कर दू live streaming वालो everybody understood guys हमारे पास में question है question number 13 install के पैसरी कितनी है या नहीं कि हमारे धंदे में 4000 प्रोड़क्ट बन सकते है हमारे machines के साथ में हमारा production कितना है यानि हम लोग कितना बनाते है हम लोग 3,000 बनाते बरावर है और 3,000 बनाते के 30 रुपए से sale करते तो कितना हो जाएगा है 90,000 का sale करते उसमें से 15 रुपए का तो variable cost है तो यह 45,000 का हमारा variable cost है तो 45 क्या है यह हमारा contribution है अब minus का करेंगा अब इसमें क्या है नो ने बहुत सारे situation दिये इसमें से fixed cost है तो इसमें दो तरीके इसमें से एक top का 15 भी minus हो सकता है समझ में रहा है तो इसमें रहा है होई जाते है पर एक दो जो अलग adjustment होती है वो भी cover हो जाती है और हमारा output यह हो जाता है कि हम लोग कम समय में पूरे chapter को मतलब 5-6 question भी solve गे तो पूरा chapter ऐसा feel होना चाहिए कि मेरा होई गया ओके आप देखो यहां पे क्या लिगा capital structure अब capital structure के उन्हें दो options दी अब यह दो options कुंसे उन्हें इसमें भी 2 option दे दी और इसमें भी 2 option आगे अब वह बोड़ रहा है कि मैं कहां पे आगया 24 है ना बेस्ट हो गए तो ठीक है इसे लोड लेगा तो अपना क्या अंसर चलाता देखो यहां पे ऐसे चलाता बरबर 15 की दो बच्चे और 20 की दो बच्चे तो 50 में भी A है B है यहां पे भी A है अब A B का मतलब क्या हुआ है यहां पे आपका एक तो यह स्टक्चर भी हो सकता है और यह वाला स्टक्चर भी हो सकता है इसा क्लिया यानि कि आपको धंदे में चाहिए 20,000 तो आपको साओप्शन है 10,000 का एक्विटी लो अगर आपको यह उप्शन अच्छा नहीं लगता है दूसरो अप्शन है धंदे में 15,000 का एक्विटी ले लो और 5,000 का डेट ले लो अब क्या हुआ अपने पास में यह 15,000 फिक्स कोस्ट के दो आंसर अलड़ी थे 15,000 है और 20,000 है तो इसके भी दो यानि कि यहाँ पे अपने पास में चार कॉलम बनेंगे आंसर के और पटिकुलर का एक बनेगा और यहाँ पाएगा फिक्स कोस्ट 15,000 और यहाँ पाएगा 20,000 है 15,000 में भी दो आप्शन है अरे भया यह फिश्ट कोस्ट ऑप्रेश्टल वाली है और फाइनांशल कोस्ट के लिए दो आप्शन है यानि कि फिश्ट कोस्ट 15,000 जब है तो उसमें अगर मैं 20 लूँ तो उसके भी दो आप्शन है 10 10 15 अगर यह इसका क्वश्टन में दर नहीं है अगर आपको डिवाइन होगा चार कॉलम कोन से है तो आंसर में कुछ मज़ा नहीं है अब आंसर कैसा बनेगा पर्टिकुलर्स 15,000 फिक्स कोस्ट ट्वेड़न फिफ्टीन के आपको यह समझना चाहिए कि कॉलम कोन से बनाना है बाकी इसके अंदर आपको कुछ भी करूंगा आपको लेगा यह तो कितना इजी कुछ नहीं है इसमें ओके अब देखते हैं जो एक दो कॉलम करके देखते हैं कि 15,000 वाला और प्लैन एक के साथ में तो क्या आगा अपने किती है 45,000 उसका 50% नहीं 45,000 या नहीं कि 45,000 अब आपने फिक्स कॉस्के तमाने 15,000 है यह गया तो 30 बना अब इसका प्लैन ए है तो प्लैन ए क्या होगा 10,000 का डेटे 20 परसंट से या नहीं कि 2,000 रुपे इसमें से 2,000 मैनस कर दो बराबर है और यही चीज अगर मैं प्लैन बी लेता तो मैं यह 30 तक से में रहता स्रिफ मैं इसको चेंज करता यह 5000 को 20 परसंट याने की 1000 लिगता याने कि मैं आपे 1000 लिगता समझ में आए का इतना ही फरागे तो 30 में से यहां पर दो जाएंगे और यह 30 में से एक जाएगा तो दिस इस ट्वेंटी तावजन दिस ट् होगे क्वेशन अब यह जैसा किया है वैसा यह भी कर सकते हैं आपको समझ जाना क्वेशन उल्जों मत क्वेश्चन में कुछ था नहीं एक इस वरी बैसी क्वेश्चिन इस में एक क्वेश्चन को लिखना गया से ओके अच्छ उसने पूछा किया था वैसे क्या बना हो ओ अब दो डॉल बना दो देफल बना दो चलो बना कि अब दो इसकी लोग क्या सी में दो डॉल बना कि बताओ को कॉंट्विशन कितना है और एब एट कितना है तो 45 एपन 30 कर दो 1.5 अब चलो डी एफल निकाल दो 30 upon 28 वो कितना है गा देखो इतना है कि 1.07 दोनों को multiply कर दो वो आजाए कर आंसर बस अब ही करते मत बढ़ना हो चारों को भी आंसर वैसे आएगा तेके ना this question is over ओके third question कोई doubt आ रहा है आपको is it going is it going in your head नहीं तो मैं चल रहा हो अपना अपना ऐसा नहीं मुझे तो आही ता आता ही है ठीक है आगे बड़े कौन सा question है 26 ले लो चलो पेज नमर बोल थे 30 34 पेज नमर चलो शुरूर कोई डावड़े तो पूछना हो कि चलो आजाओ अभी हम लोग बात करते है question number 26 की यह question है जनवरे 2021 में दस मांक लिए इसे ने पूछावा question है कुछ तो अलग है इसलिए यह पर पूछा यहीं ना question okay equity कितना है 50 लग का equity है bond कितने डिमेंचर 30 लाग के sales कितना हुआ fix cost कितनी है क्या नहीं है इसमें है यह नहीं इंट्रेस्ट है न भाई क्यों नहीं है यह 30 को 12% से multiply कर दो कितना है यह यह तो इंट्रेस्ट आगे हैं हम पर financial leverage कितना है 1.3 नहीं पीवी रिश्ट आप जानती है contribution upon sales market tax rate कितना है market tax rate है क्या है कहां से चोड़ो income tax rate 30% है और पीवी रिश्ट अच्छा इस question में आप गड़बढ के आप दिखने यह question में इन्होंने यहां पर फालतोला काम के आप वो confused करने लिए यह क्या करते हैं इन्होंने एक्चुली यह बंदे ने डीएफल देने की ज़रूरत नहीं थी हम खुझ से डीएफल निकाल सकते हैं पर इसकोल थे great grand मस्ती है क्योंकि आप क्या होता ना जब आप यह वाला 3.6 वाला इंट्रेस जब लगाते हो गुसेर तो ना एक्चुल में और अपने खुझ से डीएफल निकालते हैं यह डीएफल से मैच नहीं करता अगर मैं 3.6 इंट्रेस लिग दूना सेल्स लिखूंगा सेल्स कितना है लोग क्याल सेल्स लो मैं आपको बढ़ा दर्द के इस कोश्य का दर्द देखे लो ना एक मेंट आप हाँ 84 लग्स मैनस करो वेरिबल कॉस्ट मैनस करो है ना पीवी रेशो क्या नहीं है अब लुए थे टाका है और म कॉन्टविशन तो वहें थे लेट्याओ तो पच्छतर टाप्वेरिबल कोस्ट एप च्चिस टाकर सकने काने ंर्म प्रद ऊहता गुंकुटरोडुपिशन चाहिए ना तो कॉंट्रीशन किता है टोंटीवं लग कॉंट्रीशन हो गया है अब माइनस करो फिला फिट्स कोस्ट किते ही कोस्ट तो करो 7.5 मैंने से 13.5 होगे ना क्या है 13.5 आप देखना दर्द दर्द देखना भी आँ इंटरस कित्ता लिया आपने ये 3.6 तो क्या है आपका ये इविटे कितना इविटे है रहा है करकी बताओ इसका डिये फिल एबी आपने बीटे और ये कितना दीवा है क्वेश्चन मे ये ही प्रॉब्लम है एक्चुली क्वेश्चन नहीं क्वेश्चन में दर्द है अगर ये बंदा यहां पर 1.36 देता ना तो जिंदगी आसान हो जाते है अब इसने क्या वोला कि तुम्हारा जो आ रहा है डेएफल वारा 1.36 उसने क्वेश्चन देगा अब आपने को एक आ 1.39 बराबर है और मैं क्या करूंगा यहां पर ebid upon ebt करूंगा यहां बराबर है अर ebid कितना है में पर और फिर में क्या करूँगा इधर भी 13.5 लिए मैं माइनस करूँगा इंट्रेस्ट और यह निकालों गांगा 1.9 समझा मैं क्या कर रहा हूं और आप जाकर जो इंट्रेस्ट आएंगा न वह एक्शल इंट्रेस्ट लेगा ये 3.60 इंट्रेस्ट नहीं है question में lack of information है हाँ इसा ही पकड़े है यह आई से ने गलती कर दी question में करने आप उसको सुदा रहा है आई से तो मूँ पर आगा है लोगों को थोड़े शमा मांगेंगे तो आप क्या बोल दिये नहीं नहीं there could be more interest तो आप देवो कितना question है अब इसको सॉल करो आपको interest रहे का या पर कुछ 9.71 ने ने आज ठीक से करें आपको क्या आ रहा है इंटरस्ट निकालो इसको सॉल करो आपको इंटरस्ट मिलेगा इसको सॉल करो भई हे यह 1.39 is equal to 13.5 आपको इसे इंटरस्ट कितना रहे है 3.78 और अपने को इंटरस्ट में कितना दिया रहे है 3.6 अब आपक ना इंटरस्ट के था रहा है नियुक्न क्या मननना पड़े़ा की बेत 3.60,000 का लावा भी कुछ 8,000 का और इंटरस्ट है अगर हमने एक अजमशन डाल देना है अगर आपको यह पसंद नहीं आ रहा है यह अगर हम बोलेंगे कि हम मान के चल रहे हैं कि इंटरेस्ट उनका उतनाइच है कितना 3.6 और क्वेस्टन में लिखा है डी एफल यह गलत इंफॉर्मेशन है यह भी हम अजमशन डालके आपना अंसर बदल सकते हैं देखो हैं यहां पर इसलिए इस आंसर क्या लिखा देखो हावेवर स्टुडेंट माइट केट डिफरेंट आंसर इफ तीन लाग साड़ा हरी इंटरेस्ट रखिंगे ना तो आपका डी एफल वन पॉइंट जो किता रहता था था थी नाइन जो क्वेशन में किता दिया है वन क्वेशन में किता दिया था यह वन पॉइंट रिन तो हम मानेंगी वह गलत है हम आई से के ऊपर यह एलिगेशन लगा सकते देखो क्या लिखा है इंटरेस्ट इसको सही साबित करने के लिए हमें एडिशनल इंटर जोड़ना पड़ रहा है अब इतना कि किसी क्वेशन में ने ऐसा नहीं किया मलत गलती कोन कर रहा है आई सी है हम अपने आई समस्कों चिपका कर रहे है तो आप दूनों तरीके से कैसा भी कर सकते हैं न उसकी और मार्क्स मिलेंगे देखो एफम है आई समस्चा लगा रहे है कभी भी लगा कि इसके दो तिन आंसर हो पा रहे है तो अब जरूर उसको एक वड़ी उसकरना दिमग में alternatively क्या मोलें पूरे question आंसर जब लिखोगे ना ICI का कम से कम पाच्छे बार आगर आप तक जब तक नहीं लिखो गया तो समझ जाना मेरे paper कंप्रीड ही नहीं हो रहा है यूगि question वैसे आते तुम बोलें कि भारत बात कि मैं इसका दूसरा भी कर दूँगा तीसरा भी कर दूँगा अपना पेपर पचास माग का भी नहीं होगा आप ऐसा नहीं करो आप बोलोगी ये question को ऐसा भी कर सकते हैं शी उसको बता तो मुझे पता है तो नहीं क्या करा है पर मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं अपने जब क्लास में करते हैं अपन एक तरीका दो तरीका तीन तरीका सब करके देख थे बिगोज हमारा पास टाइम होता है एक्जामनेशन में आइसा लिखने का हाओएवर alternatively this question can be solved like this in that case you may get different answer okay FM के paper में ये होगा बहुत बार डरने का नहीं वरना self-doubt सा लोगर देख यार कई मैं तो आप गलत नहीं हूँ एक question के अनेक answers आ सकते हैं FM में assumption लाने से डर निका नहीं ICI खुद ये जो question मेंने लाया है ना उटा के यहां से यह पता है ये पहले तो question paper आया था फिर बाद में question paper देख एक question paper का answer है कि उसके suggested में लाये तो इस suggested से अंसरुट है मैंने इसका मसलब क्या कर रहे है ICI खुद भी assumptions ले रही है so you don't be scared about it you can put assumption highlight कर आजंशन को examination में उसको underline कर दो भाई देख ले वरना क्या होगा उस नहीं कर इस तरीके से किया हूंगा और आपने ऐसा कर दिया तो वो लेगा भाई ऐसा मत कर में जो पता ही ऐसा भी होता है तो आप उसको बता देना मैं आपको बता रहा हो और ना examination में आप confusion में आजाए और क्या होता कर रहे है और आपको confusion होगा है तो आपका अगले question में भी मन नहीं लगता है आपको लगता है मेरा गलत तो नहीं हो गया तो इस नॉट यूट आप तो नहीं हो गया तो एक last question करते इस question chapter में से आगे बढ़ेंगे पोलो बाई आगे कौन सा है 20 पेज नंबर बताओ है उसके अगलाव ले ले क्वेश वेसं उसके नेक्स वाला ले लो question no.11 ले लो question no.11 question no.11 रड़ी ओके किता रहा question no.11 रहा है कि पिए नमब फरीटू प्याज़ आज़ा है कि कोई अनौन श्रेया बोल के लड़की कुछ इमेज बेजती है डिलिट मार्दस को अज़ा है कि बस्ट इसनों परीटू रहे है चल फॉरीटू है अनौन श्रेया नाम उसका ऐसा अनौन इस्तास में कोई है श्रेयर नो ठीक है ओके चला आगे दिखते है जो भी नाम दिखाया आगे देखते है बालेंशेट ओके एक्विटी एकुटी इनकाट लाग है दस पसंग का डेट है डेट क्यों दिया है इंटर्स निकालने के लिए छे लाग का दस्ट का कि रिटेंडर निंग एने रिजर्व दिये हुए करेंट लाइब दिये हुए बालेंशेट टैलेड है आगे बढ़ेंगे इंकम स्टेट्मेंट भी दिया हुआ यह भी सब ठीक है सब सब ठीक है एवरेबड़ी सब कुछ ठीक चल रहा है यहां तक पैट तक पुछ जो हम हो क्या लिखा है डिटर्माइन डॉल डी एफल एंडी सियल ओके अधग करेंट लेवल बिल्कुछ सही इफ और ओपर इंग सब्सक्राइब कोस्ट एवरेबल कोस्ट अब बदा दो मुझे क्या आपके पास में डॉल निकालने का तरीका है यहां पर है यह नहीं है डॉल का बताई है तो अपना कॉंट्रिबूशन कुछ है कि यहां पर तो यह निकालना पड़ेगा थोड़ा सा गंदा काम किया उन्होंने ठीक है ना सेल किता है और और ऑपरेटिंग एक्सपेंसे इंग्लूडिंग लिगा है इंग्लूडिंग यानिके 60,000 ही होंगे वो साथ है अब बाइनस का दो फिक्स कॉस्ट वो कितनी वो कि 60 यह कितना हैगा 220 मेरा क्या है बात क्लियर है है ना 220 EBIT आगे बोलो बागे सब सीमी है नीचे दिया हो अब बता दो बच्चो मेरा डॉल क्या है Contribution upon EBIT 280 upon 220 1.27 आगे अंसर क्लियर है ओके नेक्स पॉइंट EBIT 220 EBIT 160 220 upon 160 आंसर इस 1.37 मल्टिप्लाइ कर दो डीजियल निकलता EPS कैसा निकलेगा भाई सरी एक लाग 4,000 को डिवाइड कर दो number of shares से number of shares यहाँ पे दिया हुआ है 10 रुपे का एक एक या नहीं 80,000 से डिवाइड कर दो आपको मिलेगा EPS ओके डान चलो डान यह क्लियर हो गया यहाँ होए If total assets remains at the same level but sales increase by 20% तो आप बताओ क्या होगा और decrease by 20% अब बताओ क्या होगा कुछ नहीं होगा columns के से करना हुआ तो clear है आपको अरे बच्चों कॉलम से करना है clear है तो यह 4,08,000 यह कहां से आया इससे कितना कितना प्लस क्या है 20% और इसमें तो सब्सक्राइब करके आगया तो variable cost भी थोड़ा थोड़ा कम थोड़ा थोड़ा ज्यादा होगा अब इसका यह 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 निगाला था नहीं यहाँ पर यह 60 यह तो उदर कितना होगा एक में 72 और एक में 12,000 से घटेगा तो यह यह answer भी सही है यह clear है और interest fixed cost will remain same interest will remain तो आप EBT tax यह तो आ गया है मतलब पहुंच गया आप बस कतम तो इस चाप्टर के जो जो भी questions थे I think जो चुरिंदा question जो आपको एक level पर लाए वह हमने काफी के आप चाहे तो और एक question और करेंगे देन इस डिस चाप्टर विल भी और ओके और एक question लेते उसरा star mark में से बता और एक question next वाला 14 क्या पेज नमर बता दो गया इसका 14 25 क्या 45 45 पाई जो गटा question नमर कॉन सा है ये वाला औरे बहुत बड़ा लंबा चोड़ा question है okay anyways guys अच्छा question होगा ठीक वापस से कह रहा हूं examination के पहले ये book आपके लिए बहुत ज़्यादा important साबित हो सकती है इसको ध्यान से अच्छे सी use करें सबसे बड़ी बात ICI का module कवरे इसमें, RTP कवरे इसमें, past examination कवरे तो ये book तो है काम की बहुत ज़्यादा और जो important question हो starting में दिए, formula भी starting में दिए और पढ़ते समय क्या है na question answer वहाँ वाँ रहते है तो मज़ा आती है अब अकसर class में क्या होता है, question book अलग होती है, answer के book अलग होती है then it is time waste, okay, इसको follow करें, तो आप examination से पहले आसा नी से, FM अच्छे से, इजचत से कवर कर पाऊगे और इसी के साथ में हमने आपको economics के भी चार्ट बना के दिए थे, आज मैं दिखाऊंगा, कितनी चार्ट है, 10-12 चार्ट है सरे, 10-12 चार्ट में पूरा economics खत्म हो जा रहे आप तो FM एको को दो दो तीन तीन बर तो ऐसे रिवाइस कर लोगे examination से पहले, आसानी से, ओके, अब देखते है, question number 14, output के ता 1 लाक, normal capacity है इनकी, selling price 40 रुपे का है, variable cost 20 रुपी, fixed cost 1 लाक, capital structure इस तरह से equity 10 लाक, reserve 5 लाक, debentures, okay, fine, it's all okay, यहां से एकी जिसका हम का 10 लाक का 7% बोलो, 70,000, okay, आगे बढ़ेंगे, now a limited has decided to undertake an expansion project to use the market potential that will involve 10 लाक, 10 लाक को और चाहिए, 10 लाक चाहिए का ने चाहिए, चाहिए ना और चाहिए, the company expects an increase in the output by 50% से दंदो बोड़ जाएगा, तो कितना से रोगा, पहले 1 लाक था देर लाक हो जाएगा, यहने की column तो बढ़ने वाले है जादा, fixed cost will increase by 5 लाक, variable cost per unit will decrease by 10%, the additional output can be sold at the existing selling price, यहने selling price पहले कितनी थी? 40, अभी वो 40 कही रहेगा, पर जो variable cost जो 20 रुपय का था ना, वो हो जाएगा 18, selling price 40 का 40 रहेगा, ओके? और इसने कुछ और changes बुलेगा, यह कितना हो जाएगा? देर लाक हो जाएगा? आगे बढ़ेंगे, इसमें भी स्कीम जा दिया, अब इनको कितने पैसे चाहिते हैं, दंदे करने को 10 लाग रुपे, अब 10 लाग रुपे के क्या अंगे प्लान है, एंटरली, पूरा के पूरा एक्विडी से उठा लो, पांच लाग भाई इशु आप एक्विडी शेर्स और, आच्छा, पांच लाग लाएंगे, इक्विड इसलिए यह सब जो प्लान से ना, उसके इंपक्ट होता है इंटरस्ट पे और उनका इंटरस्ट होता है आपके DFL पे, यह जो दिया है ना, तीनों भी, इसका कोई संब्बन आपके डॉल से नहीं है, यह तीनों भी कॉलम का डॉल से माएगा, नहीं समझ रहें तो, बल्लब क्यों पर इंपक्ट होगा, पर अपना जो डॉल का फॉर्मिला है, वो तो EBIT भी खता हो जाता है, तो इन तीनों से आपके DOL पे कोई इंपक्ट नहीं होगा, यह सकते हैं, चल ठीक है, फाइंड आउट अल्टरनेटिव और बताओ आपो क्या लिगना है, कि इसमें कॉर्प अब कितना हो जाएगा, 150, 40 से मल्टिप्लाइ कर तो 60,00,000 सा जाएगा, बराबर है, वेरेबल को 18 है, 18 को 1,50,000 से मल्टिप्लाइ कर देंगी, तो आपका कितना कॉस्ट हो गया, 27,00,000 से वेरेबल कॉस्ट हो गया, बराबर है, और आपका कॉंट्रिविशन हागा, 33,00, अब कॉंट्रिविशन में से क्या मैनस होगा, और जो पहले कितनी थी, आप कितनी हो गई, यह कैसा हो गया, इसको दस लाग उसको एक्टिफाइ कर देंगे, ठीक है, वो दस लाग थी, और दस का पांच बढ़के तो 15,00,000 हो जाएगी, इसलिए यहाँ पे पहले 10,00,000 लिखा थ ठीक है ना, वो question में mistake था मतलब, information, जो printing mistake था, तो आप किता हुआ, 18 हो गया, अब बताओ, यह 18, यह 18, यह 18 सबका सेम क्यों आएगा, because option तो finance में change होए ना, ऊपर के EBIT तक तो कोई change ही नहीं है, और base को तो हमने इसने लिखा है reference बोलके, examination में इसकी ज़रूद भी और पूछ ले था, तो पहले कितना interest था अपना, तो उतना ही लेंगे 70, ओके, और option number two में क्या होगा, इसको और यह जो 6 टका है, यह 6 टका से 5 को multiply करेंगे, 5 लाग को, तो किता हो जाएगा, 30,000, और 30 अपहले का कितना था 70, तो यहां से 1 लाग मैनस कर दूए, और अभी क्या होगा, य तो इसके से EBD change हो गया, बाद में 40% सब में से tax minus हो जाएगा, पैट आ गया, number six, हाँ, यहां पर थोड़ा change होगा, कैसे change हो, लिकास कहीं पर आपने, फर्स्ट इसमें तो कितना क्या कि आपने, यह आपने 10 लाग divided by 10 करेंगे, तो एक लाग, और पहले वाला कितना था, तो एक और एक, तो दो लाग से डिवाड़ करना पड़ेगा, यहां पर दो लाग से डिवाड़ करेंगे, बरावर हैं, बोलो यार, तो पहले वाला एक लाग, एक लाग, लाग तो सब में constant आएगा, अब इसमें का कर रो आप, यह दस रुपे के 5 लाग, यह नहीं कि 5 लाग, तो पहले एक लाग थे और अब यह पच्छास जार, तो देड़े लाग से डिवाड़ होगा, और रही बात इसकी, यह तो पुरा डिवेंचर सा है, तो यहां के नमबर और शेस, जो पहले थे existing के, वह रहेंगे, बेस के, तो वन लाग के वन लाग रहे हैं, वह पर कुछ ब है आपको, I think इस चाप्टर का दे एंड गरते हैं, है ना, आपका पूरा चाप्टर अच्छा से रिकॉल हो गया होगा, उम्मीद से आगे बढ़ते हैं, यह लाइब स्ट्रूमिंग गाइस प्लीज आंसर, क्या सा लग रहे हैं? सर, आपकी टिटिटिंग स्टाइल चेंज हुई है, लास्ट अटम से बहुत ही ज़ाद, बहुत इंप्रूमेंट के आपने, वाँ, बैश्ट विड़ा है, वाँ, क्या नाम आपका स्ट्रिया, श्रिया, श्रिया लिमे, एकोनामिक का भी आपने बहुत अच्छे चाप्टर सबस दिए, आपकी नई स्टाइल हमें पसंद आ रहे है, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ही मज़े आ रहे है, दीरज बोल रहा है, मस्त चालो है, प्रियान शो बोल रहा है, मैं confident feel कर रहा हूँ, बहुत बेस्ट है, अच्छा है, चलो, मक्सद यही है, कि आगर मैं कुछ कुछ सूषता है बीच में, फिर कभी मोबाल सूषता है, फिर इंसान कभी ठोड़ा सा ब्रेक लेता है, छो थोड़ा सा ठेल के आते हैं, कुछ लोग होस्टेल में रहते हैं तो फिर वो बाते भी होती हैं कुछ भी तो आई तिंग कम से आज जो मक्सद से आये हैं वो पूरा होगा अच्छे से अगला चाप्टर ले ले लेते हैं आपके लिए बोलो क्या करेंगे सब करेंगे वेड़ा, वो उसको लेंगे बर करेंगे तो उसको टाम लेंगे पर करेंगे पहले तो आपधा तो पसकी क необход़ें तो पहलेए ऐस चाप्टर में ऐसمكن कर दा तो आपको उच्छा लगी अना पहले बेले अगर मैं तो एक्लत कि अपनी वो ही और भी हरो ही तो पहले ऐसे चाप्टर लेजे जो फटा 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 अपने को आसान हो जाएगा आके जाएंगे अगे कि चल जा करो में तो वर्किंग काप एक कॉस्ट ऑफ क्यापिल के अलावा कोई एक चाप्टर कॉश्चन दो ना मुझे अच्छा है यह भी हाँ अच्छा है चल जानता अभी कॉस्ट ऑफ के पिले कॉस्ट ऑफ क्याप्टर दिया है कि आपको पता होना चे जो भी पैसा धंदा करने करें लाते हो उसकी कीमत कितनी है क्योंकि अगर हमारा आरवाई 10 परसेंट गाए और कॉस्ट ऑफ करने का घर पे अराम से बैटो है ना बीश टक्के से पैसे ला रहे बजार से कॉस्ट ऑफ कैपिलर 20 परसेंट धंदे का आरवाई 10 परसेंट जग मारने को बिजनस करते हैं मतलब लोगो को बीश देने का घर पे दस लाने का तो इस अव नो यूस धंदा कप करने का वन यूर आवर रोई इस बेटर दें दे कॉस्ट अपका जो के ओ होता है और रोल कॉ कॉस्ट नहीं पकड़ते हैं यह तो मेरा इचना ऐसा नहीं जागा मेरा भी पैसा तो उसकी अपॉर्शनटी कोस्ट होती है तो इसलिए जब मैं धंदा कर रहा हूं तो मैंने उस कॉस्ट को जोड़कर देखना चाहिए कि मेरी ओरल कॉस्ट कितनी है समझों 5 क्रोड मेरे कॉस्ट लगाना च्यांऑ अब चीका कोस्ट अवН कोस्ट एवक्पटल में हम लोग ंर्पर केशन पनार से हो सकते हैं फिर Wam । यहीं है कि जब मैं बिद्नेस कर रहा हूं तो पैसे चाहिए और पैसे लाने के बोलतों तो पैसे बहुत मिलेंगे, पर आपको चेक करना होता है कि उसकी कीमत किता नहीं देना बोट रही है, और हमने as a finance manager CFO यह चेक करना चाहिए, कि हमने अपने company को कम से कम cost of capital वाले पैसे लाके देना चाहिए, समझो मेरी कमाई 20% की है, और मेरा cost of capital 10% था, तो मे करता है, भी international funding करवागे देता है, अब international funding से क्या होता है, जो इंडिया में 6-8 टके का पैसा मिल रहा है, उदे से 4 टके का मिलता है, तो अपना as a culture कि तुम किसी company का CFO बनोगे, तो आपको एक काम अगर आपने किसी company का के ओ कम कर दी है ना, तो आपका promotion हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि अगर इतना आप किसी कम तो यह चीजे वैसे होती है, यह आपके लिए चाप्टर है, पर किसी organization को सच में इसके ओपर बहुत क्योंकि आपने बैलेंश लिखते किसी कम नहीं का, आपको एक्विटी आता है, और डेट आता है लिखे, वो डेट इस वाट वेरी कॉस् किसी के लिए डेट बहुत बढ़ी चीज होती है, कुछ ऐसे लोग होते जिनके लिए डेट काम गए नहीं है, जैसे example, जैसे कोई कमनी है, ITC लेल, जो सुट्टा बनाती है, उनको डेट की जरूरत नहीं है, उनके सिगारेट से इधना पैसा मिल रहा है उनको, तो उनको फॉर्मिला जरूर hypoth auchin है, कुछ लोग के डेट लते ही नहीं होगा, जैसे मैं भी डेट लेत, तो मैं को केड़ी जरूरत नहीं है, मेरा प्रेफरेंस पर जैसे तो के बीच जरूरती है, और तो मुझे के आर की जरूरत पड़ती है, और अगर मैं एकुटी से पैसे इशु करके मार्केट से ला रहा हूं देखो जा मैं पैसे फंड रेस करता हूं तो मेरे पास्टेरेक्ष नहीं कि 여러ें कि मैं टो हुत है ओप़ को लगता है इसकी लुटी नहीं कोई कॉस्ट होती है आए प्यो की भी कॉस्ट हो जिना बताओ कैसे मैं इस्जु करूंगा क्या एक्विटी तो एक्विटी के ऊपर चो मैं कमाई करके जो लोगो को दूंगा इन दे form of EPS और इन दे form of DPS वो मेरी कोस्टिंग हो जाती है नहीं जब मैं बैंक पर ऐससे बिएंक व्यक्ष तुम्न कि दिधियन देता हूं तो इधर KD ये लिखाशता है कहां पे ज़्यादा हमें फाइदा हो रहा है एसा क्लिर एविवान अब चलो फॉर्मिला को देख लेते पताओ केडी इस इकल टुट वाट इंट्रेस ब्रैकेट में वन माइनस टी वो फॉर्मिला क्यों क्यों करते हैं पर इक उस पीन के डेविट आइटम है डिवाड पाई क्या करेंगे अब ये दिखो केडी में दो फॉर्मिला एक रिडंबल इक एर्रीडीमेबल तो पहले इर्री डिमेबल कर लेते तो मैंने क्या लिया डेत लिया तो इस पर इंट्रेस इंट्रेस बाइकेट में वन माइनस टी क्यों करना मेरा tax save करता हूँ, because interest is the item of P&L P&L debit तो वहाँ मेरा tax save हुगा है, तो इसलिए मैं interest लिगूँगा है और 1- tax लिगूँगा? पर यही मैं ज़प्रेफरेंस करूँगा ना It is the appropriation of profit So it is not the item of P&L तो उसके समें सिभ में preference dividend लिखता हुगा है, bracket में 1- T नहीं लिखता है, is that okay everyone? ओके, आगे बढ़ेंगे अच्छा बता हुगा उसका मतलब क्या है redeemable का, divincer का formula का है interest, bracket में 1- T उसके आद में RV-NP upon upon N या upon 2 N, whole upon RV-NP upon 2 हो गया है, अभी RV क्या होता है, redeemable value N, P क्या होता है, जो मेरे हाथ में पैसे है brokerage होगा है, सब कट-कट के अगर 100 रुपए का मैंने debenture issue किया, 2 रुपए brokerage ने काट लिए, तो मेरा हाथ में किता है 98, तो 98 होगा है, मेरा N, P बढ़ाबर है, चोरन 100 रुपए discount में भी की 95 में और उसके उपड़ रुपए ब्रोकरज भी लगा तो 93 is my N, P brokerage हमेरे शक्राइब किस पी के उपड़ होगा जो face value है, नहीं समझे दो टकका, दो टकका किस पर 95 पे लोट करेंगे या 100 पे, तो 100 multiplied by 2 या तो परसंट आजागा अब पड़ो, पूरा वापस से बढ़ो अब बताओ, N, P तो समझ गया, R, V क्या है? कि 5 साल के अगर लाइफ है और ये चीज़ अगर उसको जाते समय जब मैंने लिया था, तब 100 में लिया थी पर वो बलता है, 5 साल मुझे 110 लाके देना तो R, V क्या हो गया? उसका 1, 1, 0 N, P कितना हो गया? 100 आया था, 5 उसका डिसकॉंड में गया, 2 रुपया ब्रोक्रेज गया तो 93, आये कितने? 93, देना कितने? 110, तो कितने का घाटा हो गया मेरा? इसमें मेरा घाटा 17 रुपय का यानि कि देखो, मैं डिबेंचर ले रहा हूँ, तो इंट्रेस तो देही रहा हूँ इंट्रेस का घाटा है ही नहीं समझें? पर वो जो 17 रुपय का घाटा वो भी तो मेरा वी तो मेरी कॉस्टिंग मेरा चाहिए तो इंट्रेस को ब्रैकेट में वन मैने स्टी लिख दिया प्लस क्या लिखा मैने देखो है आपर? इसका मतलब भी कितना होगा? सतरो रुपय होगे और यो कितने साल के लिए पांच साल के लिए? और समझ में आए गाने? ये इसका मतलब भी इतना होगे आज भी कितना है अपना? 110 मैनस कितना कर देखा है? 93 तो कितना है? 17 पर 17 को डिवाड़ 5 से क्यों किया? क्योंकि पांच साल की कॉस्ट ही है क्योंकि जब मैं केड़ी के पी निकालता हूँ इसका लिए तो 17 इसका फाइव यर तो इसलिए मैं एक साल का जो मेरा difference वाला cost निकाला और interest तो लगता ही है divide किया मैंने मैं कितने पैसे on an average use कर रहा हूँ तो कितना पैसे उस कर रहा हूँ? 93 कोई बोलेगा 93 उस कर रहे, कोई बोलेगा 110 तो आमने 93 प्लस 110 को और KP में क्या सब कुछ सिमिलर है except 1-T एक बार बोलके देखता है भी? चलो जिसको नहीं आए वो देखे और जिसको आ रहा है वो मुझे ऐसे बोल के बता है redeemable पहले ये redeemable की बात करते है क्या देना पड़ेगा आपने को KP is equal to preference dividend bracket में 1-T ने यह तो best है कुछ भी नहीं कर रहा है अब वो redeemable के थोड़ा सा चेंज हुआ redeemable में KP is equal to PD bracket में तो कुछ नहीं है plus RV minus NP upon N hold upon RV plus NP upon क्योंकि हम लों जब KD कर रहे हैं तो KP भी अपने आप ही हो रहा था अब चलो क्यार की बात कर लेते क्यार का है KD कार यानि की मेरी ही पैसे जब मैं धंडे में लगाता हो तो उसकी कोश कितनी दो कैसा होता न बेना है earn तो जब मैं Reliance कम बने बहुत पैसा कमा है तो मैंने लोग को बांड देना चाहिए लोग को पैसे देना चाहिए मैंने कमाए 100 रुपीज पर लोग को दिया ही नहीं तो लोग क्या बोलेंगे यह हमारे बाप कमाले हमको दो क्योंकि किसका है तो किसको देना चाहिए तो रिलाइंस के मुखेश जी बोलेंगे नहीं रुको जरार यह पैसे जो नहीं जो ग्रोथ के लिए चाहिए मैं और दो चाहिए कर रहा हूं। हूसे कार रहाँ है यह जो दीन किया में है क्योंते हैं। हां तो भूंके जो लें दस टके कमाएंगे तो पर तुम भी तोड़ा टेक्स बरेंगे वहां भरेंगे न तो ले इसका उनलब तुम कितना कमा सकते थे 10-10 टेक्स तीश टका मान लो तो 10 ब्रैकेट में 1-3 टका याने की याने की 7 रुपया तो क्या हुआ के आर इस इकल की ब्रैकेट में 1-3 बड़ाबर है याने की जब हम अपने पैसे अपनी शेरोल्टर के पैसे अपने धंदे में लगाते हैं तो आपको कमिट करना पड़ता है उन शेरोडर को भाई तुमको मैं पैसे नहीं जा रहा हूँ पर यह प्रॉमिस कर रहा हूँ कि मैं इतना पैसा कमा के दूंगा अरे बिल टो अंडरस्टेंड एवरीबड़ी अरे सब समय रहा है कि है तो क्या मतलब आ इसका के आर मैं 10 परशन कमा सकता था मुकेश जी वो कि जो लिए ठीक है मैं आपको 10 तका कमा के दूंगा पर जितना तुम टैक्स भरते उतना नहीं कमा के दूंगा यानि कि तुम कितना कमा रहे थे? अरे कितना कमा रहे थे? यानि कि 10, bracket में 1-30, यानि कि 7 रुपया यानि कि मुकेश जी के response बढ़ी क्या होगी? मैं आपको 7 रुपेश कमा के दूँगा यानि कि हम जो अपने ही श्रोल्टर का पैसा, जो उनका था, उनको आपने बाड़ देना चाहिए था जो नहीं दे रहे है और अपने खुद को यूज़ कर रहे है तो उस पैसों की भी किमत होती है अब बता नॉन टैक्सिबल क्या है? अगर मान लो वो पैसा जो उनको मिल रहा था और वो अगर उनकी हाथ में नॉन टैक्सिबल होता तो वो लेगा मुकेश जी आप एड़ा एड़ा मात बनाओ यूगि वो जो 10 रुपे आते हैं उसके उपर हमें वो टैक्स कटके आते हैं तो हमारे हाथ में आफ्टर टैक्स दस था तो आप भी हमें 10 रुपे का था इसलिए उसके लिए करते हैं के आर इस इकल टो के ब्रैकेट में 1 मेंस टैक्स नहीं लिखने का इससा क्लिया? ओक्या आगे के ये बात करेंगे के में चाही फॉर्मिला है एक तो इनके दो बेसिकर एक तो डिविदेंट आप प्रोच है और एक तो EPS आप प्रोच है कुछ लोग बोलते हैं जो डिविदेंट अक्शल में दे रहे हैं वही कॉस्ट है तो क्या कॉस्ट हो जाएगी? के इस इकल टो डीवान अपान पीजर जो लिएक और नोगर चेहां मुझे क्या मिला आपसे? P0 मिला उसके इसके आप पो क्या दिया है D1 वह D1 क्यूं लaimer लिगते है? अज हम लोग किसी दिविदो हो P0 होता है पिज्विदयर इसके उपर मैंने क्या दिया है? तो D1 आपान पोन पीजरौ और अगर ही भी एक बात देहना है कुछ Warren Buffett जैसे लोगों थे Warren Buffett बोल रहा है, ऐसे तुरुन नहीं होता है अब Warren Buffett के मौनड़ों से Warren Buffett क्या बोलता है यह formula पर मैं believe नहीं करता हूँ ओ बोलेगा मैं इस पर believe करता हूँ क्यों? ओ बोलता है because मैं यह नहीं मानता कि हर साल मुझे सिर्फ D1, D1, D1 मिलेगा क्योंकि कम्पनी जो Coca-Cola है उसको 1986 में जब मैंने पैसे इंवेस्ट किया और अभी भी मैं इंवेस्टेड ही हूँ तो जो 1986 का जो D1 होगा, डिविडेंट और आज का डिविडेंट तर इसे हूँज दिफरेंट तो D1 लिखने से प्रॉब्लम क्या हो रही? इसका उनलब आप ऐसा मान रहे हो कि जीवन बर में इंका डिविडेंट उतना ही जाएगा सेम अमांट का पर प्राक्टिकल लाइफ में तो आइसा नहीं होगा डिवन दस रुपे होगा पर कंपने ग्रोपे ग्रोपे देंगे पर आज रुचे तो फिर अगले साल D3 पंदरा रुपे का होगा तो इसे ग्रोथ इंडिविडेंट इसे होता है लोग जतना कमाएंगे उतने बाटेंगे ना कि नहीं बाटेंगे तो कमा तो D1 is different than D2 D2 is different than D3, D3 is different than D4 that's why how do we write it के E is equal to D1 upon P यह तो पर प्लस ग्रोथ ग्रोथ एड़कर दोस्म तो इसका होगा इन दोनों में क्या फ़रक है यहाँ पर क्या assumption है कि company G1 पर same dividend देंगे यहाँ पर क्या assumption है company जिंदकी पर same dividend देंगे there will be always growth इसले D1 upon P0 plus G, everybody got it अब बताएंगे EPS यह अलग mindset के लोग है पता इसका मतलब क्या होता जो भी company कमा रही है कुछ लोग बोलेंगे हम जो actual दे रहे हैं वो dividend है वो ही हमारा खर्चा है पर कुछ कमनी बोले कि ऐसा नहीं है यह मतलों 100 रुपे कमाए dividend से 20 का दिया है और जो 80 नहीं कमाए वो आजना कल तो उनके ही है यह कल company चाब winding up होगी यह जतना पैसा बचावाया है वो तो इन ही लोगों में वापस बढ़ जाएगा नहीं समझे तो company काउस कित्ती है 100 रुपीज है 20 रुपीज dividend के वाले लोग बोलते है 20 रुपीज काउस्ट यह बोलते है जो हमने 80 नहीं दिया न वो भी तो उनका ही है यह मानते है 100 रुपीज काउस्ट तो examination में पूछेंगे earning price approach से करो तो आपने क्या लगना चाहिए K E is equal to EPS 1 upon P0 और उसी को growth के साबसे EPS 1 upon P0 plus G everybody understood यह भी खत्ब अब चलो यहाँ पे जाएंगे realize यह सबसे sexy approach लगता है मुझे इसमें क्यों sexyness है यह अच्छी बात क्यों है यह है जो सही जब बात करता है बाकि सब भखवास करते है क्योंकि जब मैं किसी कमने में invest करता हूं मुझे से D नहीं मिलता है D1 वो price gap भी तो मिलता है मुझे भाई मैंने 25 के share लिया उसने 25 का dividend दिया तो आप बोलें से आपकी कमने 25 रुपए यह बोलना वेर्थ है जो मैंने 25 में लिया था और आप उसके भाव 3000 के हो गए जो 500 रुपए जो भाव बढ़े है ना वो भी तो मेरी कमाई है तो मैंने कितनी कमाई करा D भी कमाई है और P1 और P0 का जो डिफरेंस हो भी कमाई है यह दो करे वह लिखा है D भी कमाई यह भी कमाई तो क्या कमाई है मैंने मैंने dividend भी कमाई है और MP1 मैनस MP0 याने कि यह था किता यह जो 3000 हो गए यह था 3000 और आप कितना हो गया पच्छीस सो किता लगा है हां यह केतना हो गया यह एक यह तीन हजार यह पचीन सो तो मैंने पांसों भी तो मैं और डिविदेंट से किता हम है तो मैंने ऊपर किता है 525 पर यह पहले दो अपर आपस था न वो कैल देड़ से 25 कमा आ तो यह यह प्रोच का मानना ही कहलत है कौन सा एक्षुल कितना कमा है 500 गैप से कमा है और 25 तो 525 उपर आगा निचा हैगा 25 जाएगा इसको तो रिया अप्रोच रियलाइज अप्रोच लास्ट में यह तो अच्छा है रहे C.A.P.M. ए C.A.P.M. क्या बोलता है कि कोई भी कमपनी का कॉस्ट अफ कैपल कैसे निकालते हैं कितना होना चाहिए इट डिपेंड्स अन बीटा कोई भी कमपनी में जब मैं पैसा लगा रहा हूँ तो उससे मेरी कमाई कितनी होना चाहिए डिपेंड की कमपनी कितनी रिस्की है अगर मेरे पास में में एवडी में पैसे रखे जासे में जाथ 7% मिलता है और आपने बोला सब्सक्राइब पैसे तो कितना मंगेंगे और आपने बुद्ध रिपीट अगर मैं आडानी में लगांगा तो वोलूँगा और भी जादा रिस्क है तो मैं 7% में खुश हूं हूं बैंक से पर मैं 10 टकके में भी खुश नहीं हूं आडानी से क्यों मोर्स मोर रिटन एम एक्सपेट्टिंग तो क्या होना चाहिए अडाणी से कितना वैसा मिलना चाहिए रिस्क फ्रीग साथ टकका तो मिलना ही चाहिए है पिर उनकी मानलों बीटा तीन की चल रही है और आ रहे हैं मैंने की Sensex या निफ्टी से कितना आता जनरली तो पीछले आपना क्लास में भी देखा था लगबग 14 टक्के का रिटन निफ्टी से आता है तो मार्केट कितना दे रही है 14 टेन बेंक कितना दे रही है 7 अब यह जो मार्केट जो होते हैं बीटा क्लान की तो आप मुझे बता आप 14 से ज़्यादा मांगे के कंव उग जिसका एक का बिटा है मार्केट का वो देरा चौदा जिसका जीरो का बीटा है जीरो का बीटा बैंक का एफटी वो देरा साथ आप जीरो वाला बीटा वाला साथ देरा एक वाला देरा चौदा याने एक टक का बीटा बढ़ गया तो मार्केट ने साथ तक के 7% मुझे अधिक दिये अभी होला तीन पाइसा मांग रहा मुझे तो इससे तो मैं साथ ना मागगू, चौदा भी ना मागऊ, मैं तो आप ज्यादा मागऊंगा, मैं तो बोलूगा, ये साथ तो दे ही दे मुझे, पर ये दोनों का डिफरेंज हो ना, साथ तक का, ये साथ का तीन से मल्टिप्ला तो 7% प्लस 21%, या तो पहले से मिली रहता मुझे, 0 पे, तो 7 प्लस 14 वो 21 हो जाता, और 4 बीटा के लिए, 4 multiplied by 7, यानि कि 28 तो बीटा के विसे मिलता, और 7 तो basic मिली रहा, तो 35 मिलता मुझे, इसको बोलते हैं, I think सारे formulas हमें clear, everybody understood this, formula में कोई tension, formula समझ गये, देखो बगर formula के आगे नहीं बढ़ कौंसे कौंसे, यह परे लिलो, question number 12, कौंसा बच नमबर रिदेखो, question 10, एक बार देखवा है, किदर लाला है, इसको 12, कुछ-कुछ question, रिशाफल के, आखे पीशे के, जैसे को आख लास में हो, ऐसे के, 17, 12, तुमको दिखा कोई, मुझे भी नहीं दिख रहा है, तुम मैंने दिख रहा है, तो मुझे दिखेगा है, नहीं, है के नहीं, 12, क्या है, दूसरा लिए, उसके अलग लाग लिए, थर्टीन है क्या, पेज नमबर 72, क्योंसे नमबर रिदेखो, चलो, पेज नमबर 72, पेज नमबर 72, चलो, हाँ, नेक्स्ट, यह कोज़ा क्वेश्टन है, 11 नमबर, 13, ओके, इतना चुटू सब्सक्राइब, हाँ, चलो, देख लो, यह क्वेश्टन क्यों करना जरूरी है, क्या क्या क्लेर हो रहा है, वो बोल रहा है कि, आच्छ, यह वही है, यह मिलद रहा है, कि यह वह बोल रहा है, यह बोला है, कोज़़ slopes क्रें पहीश्ट पर सी, यह बोल रहा है, एक बीटा की इक तक पर दिस ब्लब पर दस ब्ला मार्केट पर एक बीटा उते हैं से फंद्राप तो यहने की जी रो और एक cassette उसे अगर जगरहां डेतए पर पहूर था उक्ता कितने के जादा एक बीटा की वैलियू अगर माली जी किती है बोलो गार तो 1.75 की किती होना चाहिए 8.75 अधीक होना चाहिए अधीक क्योंकि बेसिक पे तो 10 मिली रहते हैं आरे मिस नतिंग बट निफ्टी वाला आरे वैने रिस प्रिया ने एफडी वाला और बीटा जिसका बीटा जिसका बीटा होते हैं नेक्स्क्क्वेशन बेटा बेटा 101 पेश पे जो कौन जा कुछन है 39 चलो आजाओ देख लिए इसको एवरीबडी एक क्वेशन में दोजार अठरा में पूछा हुआ है में दोजार अठरा में शुड़ा बेगिन नावे लिमिटेड ऐसा नाम है विशेस टू रेज एडिशनल क्यापिटल और टेन लाक रुपीज मेटिंग इस मॉडरनाशन प्लान तो कंपनी दस लाक रुपी और चाहिए रहेंगे दे देंगे इटास थीन लाक इन दा फॉर्म आफ रिटेंट अर्निंग ओर्डी तीन लाक है इसके पास में यह वो क्वश्यन मझे पता इसमें गुत्ती है वो वो क्या है ना वो थीन लाक उनके रिटेंट अर्निंग में तो आप क्या लोग क्या करते है बहुत प्रॉब्लम होते है देखो डेट इक्विटी 40-60 है तो कैसा करेंगे हो तो उसका पैटन कैसा आगा क्या है 10 लाक का 40 टक का बोलो क्या है तो फोर लाक डेट से आना चाहिए और छे लाक किसे आना चाहिए एक्विटी से समझ गया है अब वो छे लाक में से तीन अलड़ी तो आपका फॉर्मेट बन जाता है ऐसे बराबरे देखो 10 लाक पोचाईए चालेस कुछ लोग क्या करते हैं इसमें कन्फियूज क्या है वो बहुत थीन लाक रुप है अलड़ी रेटें डर्निंग में है तो लोग क्या करते है तीन हटाज दे और साथ लाक लिखते हैं और साथ का 40 टक का साथ टक के करते हैं वैसा नहीं है यह डोंट डू 40, 60 और 7 लाक आपको 10 लाक ही लिखना है उपर उसका 40 इदर आएगा और 60 इदर आएगा और यह जो 60 है ना उसका 3 लाक तो हमारे पास अलड़ी पढ़ाया है 6 लाक का 3 लाक हमारे गर पे अलड़ी है और 3 लाक आपको बैलेंस एकुड़ी से लाना है ऐसा उसका मतलब है तो क्या मिस्टिक नहीं करना ची डोंट है 7 लाक का 40 और 60 इदर इसा नहीं हो 7 लक नहीं उपर 10 लाक ही है 4 लाक आपको डेट से चैए 6 लाक आपको एकुड़ी से चैए एक कुटे में से 3 लग तो आपके समें रिटेंट था और 3 लग बालनस एकुटेस आएगा तो आपको फॉर्मेट कैसा हो गया अभी टियशा question केडिए फोला तो पोस्टैक्षी होता है सब पोस्टैक्षी ओलडी बूस्ते हैं counteralt PG by kay onemeyer इस एक्वल टू इंट्रेस्ट ब्रैकेट में पर यह वो नहीं है डिवेंचर वाला के रिडिम वल यह नॉमल डेट है तो कुछ करना ही नहीं था देखो अप्टू इन्होंने बोला है अपन जो डेट ला रहे थे न किते चार लाक चार लाक में से 180 लाते हैं दस टके से और ब इसको लाया 16 परसेंट से कितना रहे यह यह अठाजर आया और इसा कितना रहें इंट्रेस्ट टू टूट्वेंटी को सिक्ष्टिंग अगे अगे यह जो दस टक्का दिया है यह बिफोर टैक्स दिया हुआ है ठीक अबंद करें उसको एक काम करोगे आप इसको अपको निगालना आ रहा है कासे दिपालना किसे निगालता आप किसको 1800 plus 10 माइनस कितना करूँ 50 पर सेंट बलाबर और प्लस कर देता हूँ 220 के 16 माइनस 15 बलाबर तो 180 क्यों मैं तक्रूंटिन को मृटिवल मैं पंच टक्के से प्लस 220 को मैं मृटिवल मैं कर-1 8% कितना रदर इको यह कितना नोजार आ रहा है यह कितना रहा है तो कितना हुआ सब 2600 अभी कितने पर आया है डिवर्ड बाए चार लाग तो मुल्टिप्लाइग और आपको पर सिंटी जा जाएगा 6.65 डिभॉइज आगे शिक्स पॉइंट अबस्गी इस सिक्स पोइंट कैया हो गया है कि टेक्स पर स्वाजब यह अगर आप वह क्या बोला केड़ी की कोश मता आप उनके वहिया तुम कर ले ना यह बोल रहा है कि चार लाग काल बता हुए तो घुल्सक्ता अब को आपको एसा नहीं बोल सकते ना आपको आइसा नहीं बोल सकते आपको एज अवोल डेट पर कितने कोश्च बता रहा है next calculate return earning बोल रहा है and kee भी बोल रहा है return earning का formula बोलो भाई और यहां पे वो जो tax है ना उसका personal tax होता है यहां पे personal tax कुछ भी लिखा नहीं है तो अपन personal tax तो मानेंगी नहीं नहीं अपने पास में तो के आरे सिकल टू की है पर के तो अपने को पता ही नहीं ना तो के निगाल लो पहले तो के किसे निगालेगे यहां पे उन्होंने दिया है dividend payout 2 rupees earning बर शेयर 4 rupees और इसकी दी है 44 rupees का उसका P0 है तो company नहीं कितने पैसे लिए 44 कौन सा इसका जवाब देदो भाई कि करेंगे इसका इसका जवाब देदो भाई हाँ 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 हे । है कि अजी करेंगे अब बताओ किया निकल आपमें फॉर्मुला करेंगे दीवन करेंगे और बाइंगा वैसे । इसको ध मानेगे बाइगा 202 उपर इगा 44 नहीं वाइगा और सब्स अंशर किस न आ रहा है। आगे वीजिए आपके तारह आगे पां ड़्र वक में किया आता है सोर्स अमाउंट एकविटी आ यह फर इट वान डे टू और दीजिए थे आप उसका वेट टूपा है आपका पूरा फंडिंग किता है 10 लाक 10 लाक में 3 लाक इने 30 टका 30 परसेंट 18 यह तो बराबर है आप इसका जो एक्विटी का है अपने भी निकाला ना एक्विटी 15 टका यह भी 15 है और इसका था कितना 10 टके क्या 50 टका 5 परसेंट और इसका 16 कप जास टका 8 टका मुल्टीप्ला होने यह ऐगे और हैंज को यह तोटला यह ने कमपणी का ओर अवर अल सारे उसको को मद्द नतर रखते है यह कंपनी कर और में कोस्ट अभीं से जड़ा हुई तो चाही हम आप नहीं सुझाओं करें वर्ना कमपनी विल बी इंट ऑ department लोसस समझारा नेंक्स व है वह बहुत जादा आपके लिए फाइदे मंद होगा ध्यान लगाना बहुत सारे कॉंसे कम समय में हम लोग कवर कर रहे हैं अच्छा इसके बाले कप पढ़ा था आप नहीं कितना राइम होगी एक हाथे पहले क्लास के दौरां मिटा शरम नहीं क्लास के दौरां हां कि आपका तो अभी भी हुआ है कौन से कुन से लगा इपीप से यह उदस है इतने सो रहा है कितने टेस्ट होगी एपीप सारे है अभी फूल कोर्स बाके है क्या गजब है फिलिंग कॉंफिडेंट मोर कॉंफिडेंट अभी तुमको और मजा रहा होगा इसमें ठीक है इसके पहले वाले वाह कैसे मजा है ना चालो ठीक है जुलाई 2021 में मार्क्स जख्स के लिए यह पूछा हुआ है आपके सामने अब बताओ तो अपना एक काम हो तो की खतम कर लोयर एक के निगा दो रोसको डिविडेंट प्राइज अप्रोच विद ग्रोथ वाले से यह छे से कितना हो जाएगा है 6.36 डिवाइड कितने से करूँ 120 से प्लस छेटा का कर दूँ के निकल गया 5.3 प्लस 6 है 11.3 बदा बर है यह आगा हमारा के ए देखो 11.3 परसेंट ओके आगे बढ़ जाते हैं इसके साथ में करेंड माजीत हो गया टैक्स 30 परसेंट एडिशनल फाइनांस को तीस लाग का और चाहिए डेट इक्विटी रेसो टूइस्टु वण के लिए टूइस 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 टूइन क्यों लिगा तीस लाग उसको और चाहिए तो डेट किता है और दस लाग का से एंगे बराब और इनके बारे में लिखा है कि अगर आप कॉस्ट आप डेट है अगर पांच लेते तो दस्टक कर लगता है फाइव तो टेन लेते हैं तो नाइन प्रसेंट और यह तो ठीक कर लेंगे आजुमिंग देज़नों रिजर्व रिजर्व नहीं है यह सब लिखा है फाइंड आ उसका भी निकाल देंगे and the overall back मुझे लगता है हम लोग यह आसा नहीं से कर सकते है उसको आप मुझे बताओ पहले तो इनका पैटन बता दो इनको पैसे केतने चाहिए तीस लग का पैटन बताओ je उस बीस में भी क्या करेंगे पांच का अलग है फिर पांच का अलग है और दस क्या रए यह तो एक दम पैटन तो अपना डेट का बता दो जाए है तब एक काम करते ना अपने इक काम करते हैं अपने वाद में बैक निकालना है तो वैक के कॉलंब्स कितने हैं ते फिर उसके अमाउंट वेट रे ट्रेक इत्री अज़ा है तर्फित यह कितनी हो गए थार्य दो एक इक विटी और देट एंदर तीन बच्चे अब तो है लैक्स आप टनलाइक और टनलाइक्स आवग्शा फिर उसके ऑ जाने के 33% and 66% देखलो यहाँ पर एक बर इद देखलो यह सब सही चल रहा है एकदम क्लियर है अब उसके बाद में अपने रेट निकालने का है एक उडिगा कितना है अपने निकालना एक उडिगा केई तो यह 11.3 से मुल्टिप्लाइ कर देंगे इसको और अपने जा करेंगे तीनों का डिफ्रेंट निकालके एक बार केडी निकालके डारेट यहाँ पर डाल देते हैं तो क्या आप केडी निकालके पता सकते हैं आप केडी कैसे निकालेंगे है चलो मुल्टिप्लाइक रोफ फास्ट बावे बोला सा कम आन बोलो मेरे बॉडि में इनर्जी आ है यह वीज़ फास्त फास्ट खेड़ी और कीटिसारियन रेड़ीनाऊ कैसे किया आपने इसको हुर记 को मप अंटम्राइ मुटिप्ला फट्रिया यह घटवल्आ इस ठख का से क्तेग से ने मैंत सिय गोर्टेग के टेस को तो आपने यह दस कितना हो जाए गां रहा तो आपने क्या करना है कि पांस खूलाक मुटिप्लार गर्म सय यांए कुछ तैज 35000 सब्सक्राइबू साथ एलाज को पॉस्ट उस्टाइब तू ख्रॉक करनाय की सब्सक्राइब प्रीड पांंच लाज को ऌर हिए ये न्युक्ट भूल रहे हैं इसलिए बस्त пरuw अगर आपि 10 9 8 से मुटिप्लाइ कर दिया न तो फिर कंड हो जाया gonna so do not forget today डिर्ट देट इंटर्स पाट ओके चलो आजाओ एवरीबड़ी रेडी ना चलो भाई चलो भाई चलो भाई कम ओन एवरीबड़ी ये सार मेरे जित्ते का जित्ते जोड़ से वला उसता उत्ता धिला अंसर ता आपका केडी कितना है वो तो पता हो इस पोईंट हो गया ये मल्टीप्लाइ मल्टीप्लाइ करदो फिर आगया हो गया हम्-हम खतम question next question कौँचा क्वेश्चा है और तुम ने वासे तार वाले रूणर रहन तुम कौँचा प्षचा एटीन चलो एटीन प्राजाओ एटीन दिखरा किसको solution नी से सोगा दिखरा क्या विया किसी को ने दिखा ने इस्वेस्ट बोल दिख तक कॉंचा 19 अगला स्टार में कॉंचा विटा एटीन ने इन दिन उन्टार एटीन ने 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 अचे उच्छ एटीन ने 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 नीॉत नौट कोश्च पूस्य इठीन वाल एकों ढूम पह से क्वेस्टे इंग Hey बटा भाई कौव ए एटीन नहीं दूस्टा तो वो dok illustrations illustrations इलस्ट्रेशिस्ट थे लौलो के सामने कल्यानम लिमिटेड है उन ऑपर्टिंग प्रोफट फटिफोर लाग 50,000 काँ हो है, हाँ Operating Profit 34, Operating Profit या नहीं E-B-I-T, हाँ, E-B-I-T Has Employed Debt which gives total interest charge of 7,50,000, कितना रहा है Debt, has Employed Debt which gives total interest charge of 7,50,000, कितना रहा है The firm has existing cost of equity and cost of debt 16 and 18% respectively याने केई कितना है? 16, केडी कितना है? 8% respectively The firm has new proposal before it which requires funds of 75,00,000 and expected to bring an additional profit of 14,25,000 To finance the proposal the firm has expecting to issue additional date of 8% and will not be issuing any new equity share in the market assuming no tax culture तो आपको निकालना है WAC वो भी before proposal after new proposal तो ज़रा सबसे पहले बता हो यह 34,50,000 किया है? आपको WAC निकालना है WAC के लगे का मतलब किया था? WAC का? Source Amount Weight So, what are all these? These are 34,50,000 तो अगे has an employee date which gives total interest charge of 750 and the firm has existing cost of capital and equity 6 and 8% respectively The firm has a new proposal before it which requires 75,00,000 and is expected to bring additional profit of 14,25,000 to finance the proposal The firm is expecting to issue additional date of 8% and no equity for it So, now, how much money in the new proposal पैसे चाहिए? 75,00 And where will they pay the price? Dates And say, and will they pay the date? How much date rate is? 8% यहने और टेक्स क्रेट है रहे गया? तो इसका मतलब क्या हो जाएगा नहेगा? पोस्टेक्स कितना है? 8% एट परसेंट टेक्स नहीं है तो परसेंट अरे भाई, इस कुछ क्वेशन में वहियाद क्वेशन है सेवेंटी फैलक्स चाहिए थे, पूरे की पूरे डेट से उठा दी है और आठ तक कैसे डेट लिए और टेक्स है नहीं है तो क्या आठ का आठ ही रहेगा? आँ बात ही कहता है? मैं एदा देख लिएशे पहले वाला डेट कितना था है इसमें? ठीक है पर अभी इन्होंने 75 लाक्स एड़ किये? बराबर है अब बीफोर में थोड़ा सा जाते है और बीफोर में समझते हैं कि हमने कितना पैसा लिया बीफोर में क्या था देख एक बर यहां पर इंटरेस्ट कितना दीवा है? सेविल निकला और उसका कितना कॉस्टा था शिक्सटीन तो एट से डिवाड़ करो तो टोटल निकल लेगा कि 90 कि कया है जो आइंटी कि prizes आगे यहां पर देट आपका का तम एक गुद टुक्र कूस्ट देट आ गया, आफ्टर कभी देट आ गया, पर बिफोर की एक्विटी कितनी है, यूँकि वहां का केई कितना है, तो रिक्वाइज इतो एक्विटी कितना है, 34,40,000, उसमें से इंट्रेस मैनस कर दो, तो ये जो 27,00,000 है न, वो उनको कितने जैसे लगते है, 16% जैसे लगते ह तो वो पैसा 16 टके जैसा है, तो उसको 16 टके से डिवाइड किया, तो उनकी ओलिशन निगली, 1,68,75,000, यहां मिला एक्विटी से, और पहले उनको कितना पैसा हुआ, तो 168 मिला था एक्विटी से, ये मिला एक्विटी से, 2,00, तो ये होगा टोटल, ये होगा टोटल, अफटर में इतना पैसा, बराबर है, अपने हो क्या करना है, वो करना है, जो हमेशा पन करता है, वैक वैक, तो आपस क्या करेंगे, source, तो बराबर है, Department Search, amount weight, source कितना याद रखना ये पोस्ट जब बोट रहे हैं ना देश्ट रोन पोस्ट पोस्ट इस इकॉल टू प्रिएस वाला और पोस्ट वाला दोनों एड करते हैं वापस बोलू वो जो से 75 लाइस का एट टका नहीं बोलना आपने को वो 75 लाइक्स पहले वाले डेट में गुसेड के नि आपके पास में आया हुआ है आपके पास में आया हुआ है आप कहेंगे इसका जो 20.88 क्यों आया तो क्या हो रहा है ना इन सबसे अब आपका क्या हो रहा है यह देखो इसका कैसा वरकिंग है आप पहले वाले कितना EBIT कमा रहते हैं अब आपका additional EBIT कितना हो गया तो आपका total कितना हो गया दोनों का interest आके इतना बचा के नहीं बचा है और आपकी value of equity कितना इतनी है तो आपको पहले जो क्या बना है इस सुनो मैं कोई additional धंदा कर रहा हो ना तो उस additional धंदे के वज़से interest जाने करते हैं जो पैसा बचता है वो profit किसको जाता है शेलोल्टर को तो शेलोल्टर को पहले क्या है मैं इस सुसुआ कि हमें सिर्फ मिल रहा है शोला टका पर यह एडिस्टन जो 75 लाइस रगा कि जो उन्होंने additional पैसा कमाया ना आप शेलोल्टर को फील हो रहा है कि हमारी कमाई शोला टका नहीं हो रही है इतनी हो रही है बिकास नया जो 75 लागा उससे भी पैसा बचा है उनको नो दे आर गेटिंग आरो एफ 20 पॉइ जा रहा है everyone I think this was an important question लब आपके लिए अच्छा question था है everyone चलो जल्दी से नेक्स पढ़े आगे चलो आजाओ question number 14. कौन सा पेज नमर है? 78 पेज पेज पेज़ाओ yes 78 चलो जल्दी से सौल करेंगे इसको solve करो सभी लोग इबड़ पढ़ो इसको a company is considering the raising funds 100 lakhs by one of the two alternate आपको किते पैसे लाना है? 100 लाखर लाना 14. कौन सा पेज नमर है? face value of equity shares of the company कितनी दस? while current market price कितनी है? अच्छा है यानि कि market price 200 की face value दस रुपे का company is going to start a new project and it's a planning to finance it partially by new issue and partially by retained earning कुछ पैसा खुद के पास है? कुछ बाहर से लाएंगे? you are required to calculate cost of equity shares as well as cost of return earning यहने के भी निकालना क्यार भी निकालना है? if the issue price will be 190 per share and flotation cost is what? 5 rupees अच्छा dividend at the end of the first year ने की यह P1 माना चाता है और growth rate किता है इसका? तो के यह निकालो जल्दी से पहले expected हैने की वो D1 हो जाता है तो D1 किता है? वो 10 के अंदर और 5 टक्के मत गुशेड़ दाना वो और 10 में growth included है तो 10 अपॉन क्या करेंगे? अरे कमपनी 190 में शुकर रही न? तो 5 टो पर तो cost है 185 तो 10 अपॉन 185 प्लस पास्ट अपॉन कितना हो रखे ही? देख लो clear? ओके यहाँ पे हमें क्या निकालना है? क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है? अपने क्या ही निकाल दिया? calculate the cost of equity shares as well as the cost of retained earning retained earning निकालना है हाँ यह क्यों आ लगे मैं तुमको बताता हूँ यह question में retained earning में flotation cost नहीं हो क्योंकि flotation सवाल सुन के लिए बड़ा अच्छा point है देखो इसमें क्या होता है जब हम लोग issue करते है तभी flotation cost लगता है return earning में हम ज़रूर बोलते है क्यार जीव तो कही पर actual में वहाँ पे कही ही जब होता है वो IPO होकर flotation cost लगता है पर जब मैं अपने ही पैसे यूज कर रहा हूँ न तो उसके लिए कौन सी flotation cost है तो इसलिए आपका सब कुछ सिम रहेगा सिर्फ वो जो flotation cost है नो हो मैनस नहीं होगा तो बता हम आंसर क्या है तो कैसे निकाला अपने हो सर हमने क्या किया यह जो दस हो दस को दस ही रखा फिर क्या किया दिवाट पर क्या किया 190 क्या प्लस पाच टकका किया पांसर कितना हैगा 10.26 10.26 कुछ गरबड होगी के तो से मार्केट वैल्यू लेदिए इस्यू पाइस की जागा तो नहीं तपना क्या था इसमें अप्लस पार के यह रहा हो यहां पर दिखा है यहां पर दिखा है यह पर क्या लिखाथा यह मिल्ड Uh देश वन वोर पॉइंट कुछ बी अंडरस्टूड कि जो हमारी 200 के प्लस दोस्रों ही लेना है तो इंस्टर टेकिंग 185 इंस्टर टेकिंग 190 वेट टेक 200 इसलिए आंसर बहुत इंपॉर्टन है ठीक है ना याने कि ना अच्छा सुनो वो उसका भी लॉजिक देता हूं में कि वाई सेट देखो अपने 200 रुपे की मार्केट प्राइज है पर आज 190 पे हो रहा है पांच देखेशन का या बाई जिस दिन इश्यू कर रहे था ना उस दिन 190 गाता है उस दिन मालों मार्केट गिरा हुआ था पर इन जनर तो 200 रुबी चीज़े तो इसलिए तो मेरे लिए तो क्या है ना मेरे लिए हो जाएगा यह उपर कितना हैगा 10 नीचे कितना हैगा 200 प्लस कित दिया है पर से पर से पर यह पर सब्सक्राइब यह आपके आपको नौलेज में एचा आना जरूरी और बोला नेक्स कोश्य यह वाला फोला भी एक है चलो जल्दी से करो, चलो एवरीवान चलो स्पीड बढ़ाओ, स्पीड बढ़ाओ, एक्जामनेशन एक मेने में आ चुकी है एक मेने भी ज़्यादा होगी चब्वेश देन, चब्वेश देन, स्पेशल चब्वेश चलो बढ़ाओ, चलो बढ़ाओ, तंदे का टाइम है, चलो ओके, चलो स्वाल करो चल्दी से चलो बढ़ाओ, चलो चलो देन, स्वान स्वाओ, चलो स्वागरे haveगा करो चलो समने है, टुभेश ज़्या चलो नह उने बढ़ाओ, यालो चलो स्वाल, चलो बढ़ाओ, यालो स्वाराओ, रुथरे जो फँद मेने हैं, ङुँड़ाओ, बढ़ाओ, भीचल, 4chemicalITE झाल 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 यह यह झाल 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 यह झाल यह झाल झाल यह झाल यह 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 झाल यह यह झाल यह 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 है यह है यह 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 है यह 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 है यह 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 है यह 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 है यह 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 आई यह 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 जोटेंगे पर्सेंटे Caribbean से दिन और महिने और साल निकलते भृइ बेएक पिरेड से मैं पाटuse पटसीज पईबैक ब trench शरका चार साल का अच्छा एक त Самय जतना कंप हो हुगा उतना आच्छी ऌटis उसके बाद आने वोला हर कोई पैसा प्रॉफिट में बदल जाता है है ना चुला आजाओ चुला बता बच्छो आप एक का मुझे बता ना पेबैक प्रेड आफ एक का बता हूँ एक साल लगा हमारा हमारे पैसा ने लिए ओक चुला बी का बता हूँ का पूर आप री ओडाले तो इतना जल्दी आप से कि चेंठे जह वाट बहुत आगे जाए गया ऐसे बोला करो कि बड़ा साधे साथ तो पहले से निकल गए अब ढही अजार निकालना थे अब बारा मैने में साधे साथ निकालते है तो नहीं अजार के चार मैंने लगे हैंगे सिंपल तो एक साल चार मैंने मत्स है और कर से अभी पेबैक अपना खतम हो गया अभी आपने करेंगे यह आरार अवरेज रेट ओफ रिड़स इसमें क्या निकलता है पैट ऊपर आएगा पैट मेरेज इन्वेस्ट्मेंट तो अपना पैट किता है लोन पैट और अपर आएगा पैट निचendas back investment से पहले में तो कुछ पैट नहीं है और है दूसरे में कुछ पैट है कि यह सब क्या है बता दो ऊपर कैश्प्लो लिखा है चल ठीए देखते हैं ने क्या कंसर क्या उसके बारे में प्रोजेक्ट एरा किदर है इसा पेबैक चल यहां पर लिगा पैट देख यहां पर जीरो है तो अपर ने लगा दसजार आए दसजार तो प्रॉफिट तो कुछ वह ही नहीं ना तो जीरो प्रोजेट बी में क्या कंड़े पाइफ थाुजड पर पता है क्या आप ने लगा दसजार तो अगका डिनॉमिनेटर में दसजार और निम्रीटर में कितना है प्रॉफिट प्रॉफिट ऐख़ प्रॉफिट आफ टैक्स 5000 अपन टन ताउसं कितना अंसर आएगा नहीं इए तो गलत बता रहे है यह आपको अपना पार्ट अपने इन्वेस्टमेंट अब यहां पर बताओ अपने पैसे कितने लगा है यहां पर कितने हैं पैसे 12,000 प्लस 4,000 16,000 18,000 8,000 divided by 3 तीन साल ना कितना है गा हुआ सही चल रहे हैं कम ओन लाइब स्ट्रीमिंग आपको यह अबल तो अंडर्स्टेंड इस एवरिवन अरे बोलो बाई चलो बाई आप बताओ डी के बाद अब अजल दी से है ना 10,000 13,000 16,000 कितना मचा 6,006 को डिवाइब को थी से आएगा दो हजाद दो हजाद दो हजाद अपन 10,000 20% आपको 10% से एंपवी निकालना है ऐसा एक दो यहां पर एक ही है तेन गए टेना है वो 10,000 वो यह एर वन के एंड में आए तो 10% से कितना होगा 0.9 से मल्टिप्ला गरा ला है तो 9,000 जैसे हो जाएंगे तो यह नपी भी नेगटिव में आएगा आपने 10,000 लगा है आते यह आते 9 हो गया है तो क्या होगा है यह के जार माइनस हो गया ना तो फेले का 1,000 माइनस है यह देखो हाँ क्या हो हाँ 9090 पकड़ लो कितना है गाँ 910 अगर दो डेसिमल पकड़ तो एकसार कर लोगा है पॉइंट नाइन जिरो नाइन पकड़ा तो फेर लोस केत्ता होगा 910 ठीक हम डिपेंड्स आप कितने डेसिमल दे रहे हो पर इन्होंने 30 पर से क्यों निकाला अब आयरा से क्यों से हो रहे है 30 पर संद एकसार में आप गोता है कैसे करते हो 1 divided by 1 divided by 1.3 is equal to 0.76 this multiply करो multiple by 10,000 7,692 माइनस करो 10,000 से आंसर आएगा 2307 माइनस सही है अरे बच्चो चलो और एक B प्रोजेक्ट कभी कर लेते हैं चलो बी प्रोजेक्ट बी प्रोजेक्ट यह यह NPV मतलब होता क्या है अरे बच्चो आपको इतने पैसे आए ना और आपने लगाए थी इतने ना तो यह इतना सर्व दस जार फ्यूचर के प्रेजेंट में आते हैं 9090 की हो गए टाइम वेले अपने कि उसको उल्टा के सब्के आज मने 9090 बैंक में रख दिये दस परशंट रखे तो एक साल बाट टेंट और उल्टा बोलो 10,000 अगर एक साल बाट मिले तो उसका आज का वैल्यू 9090 है अपन क्या कर रहे हैं एफ पी को टीवीप ला रहे है फ्यूचर वैली को प्रेसेंट पिल ला रहे है चलो बता तो जली से चलो बोलो इसका बोलो चलो 7500 7500 कैसे करते रहे इसको 1 divided by अपना ऐसा करते है न उसको अभी इतना छोटा से इसले करेंगे नहीं यह और CFET discounting factor DCFAD year 1 2 7500 7500 10% 090.82 यहाद है अपना ऐसे करते थे 6150 7500 0.82 6150 कितना है रहे 6750 12900 10,000 गया तो 900 यह मेरा NPV है present value of outflow present value of inflow यह तो है न अब ऐसे कितने भी सालगा कर सकते हैं कौन सी बड़ी बात है इसमें this is the matter of NPV अच्छी यह क्या मतलब वैसे 2900 को मतलब वैसे तो 10 दाल के पंदरा आ रहे पर फिल भी हम लोग 15 नहीं बोल रहे हम बोल रहे कि हमें 12900 यह बिकोज अब 10 तक का जो पैसा है ना ऐसा मान रहे हमने बैंक से उधारी पी लिए तो बैंक से उधारी पी लिए 10 बैंक ने इंट्रेस्ट ले लिया उसके बाद बचने वाल पैसा ही जैसे तो फिफ्टीन आया ना तो आप नहीं पांच आर का उना फाइव ऐसा नहीं है हम लोग क्या करें दस परसंट का डिस्कॉंट इपेटर्स का मतलब क्या है कि क्या मतलब इसका कि नॉर्मली यह जो पैसा यह ना जो फिफ्टीन दौन इस इसकोibly किका ट्वल ताग्नर मान रहें क्यों मान रहे हैं क्यों मान रहें उ आप तो कि हम लोग मान रहिे ह précisत denial करने के लिए बूलो करने लिए कि दस पर्सेंट का पैसा है विए यह 10 परसेंट का पैसा तो यह इसका यह मतलब है कि दस परसेंट मेरा कॉस्ट आफ कापिटल मानती हुए कर रहा हुए तो दस परसेंट की कॉस्ट आफ कापिटल है उसके बाद में इतना मुनाफ है मतलब 10 तक के बैंक का लोका चुकाने के बाद भी 2900 बच रहें मुझे 2900 नहीं बच रहें मुझे तो मुझे तो एक्शली पांट बच रहें तो कि 50,000 आया है 15 आयम अर्निंग फाइट तों स्टिल आम सेंग वाट यह जो दस तक के मैं बैंक का कॉस्ट आफ कापिटल याने की इंट्रेस देनी के बाद भी 2900 मेले जेब में आ रहे हैं इसलिए हम ने क्या करना चाहिए वो जो डिसकांटिक वेक्टर है न वो जितना कम होईगा उत्ताए नपीवी ज्यादा होईगा आपका कापिटल की कॉस्ट कम होना चाहिए समझे आप ओके आप देखलो यह हो गया क्या बोल रहा है चलो अब इसी को 30% से करो चलो करो 1 divided by 1 divided by 1 divided by 1.3 is equal to .72 decimal बहा हो 0.7 6.59 मुल्टिप्लेटवाइब 7500 4437 प्लस 4437 अंसर इस वाट 10,000 137 10,000 माइनस 137 प्लस अब बोल क्या करूं है अब मैं ऐसा बनाऊंगा डाइग्राम और लिखूंगा अगर मैं 10% से करता हो तो 2900 बच जाते हैं और 30% से करता हो तो 137 मेरा आरे यारे दोनों भी प्लस में ही क्या ऐसा नहीं नहीं कर सकता है जीरों के बिच में इसके बिच में कही जीरों ही नहीं है वो तो उदर ही है आईसे क्यों करती है रहे से अपने को 30% देखे रखे हो ओमरावी तो मेहनत और करना पड़ेगा अब इसको 35 लाना पड़ेगा मैसुच करना है गे मैसुच उनको रहे तभी सॉल करना पड़ेगा 40 से कर आप तेंचन नहीं 1 divided by 1 divided by 1.4 is equal to 0.71 everybody everybody come on chalo bai chalo bai 0.71 all कितना रहे 0.51 multi-bladder by 7500 3826 और क्या है 7500 multi-bladder by 0.71 यह कितना है भाई negative है ना बस बेश्ट काम होगा okay guys come on everybody welcome back निकाल तो IRR 800 minus 40 percent 10 percent दोनों के बिच का ग्याप बताओ कितना है 29800 3700 ग्याप है इन बिच का फासला कितना है 3700 यानि कि हमें लगता है 30 percent के लिए 3700 का फासला है और इस 800 को मैं तोड़ा सा इधर खिसका हूँ तो मुझी इधर जाने के लिए 800 प्लस करना पड़ेगा यानिकी 800 लाने के लिए कितना क्रोस मॉल्टिप्लाइश डres Hep लाक लाकष म मल्टिप्लाइश कमान गाईश ऐसमार्क यह चित्पूंड गार्क उत्ति हाई इसा बरक खन ऑल्यक्त कित्झ शिक्स पॉइंट अ मुझी यह है यह यह आहे द可ब 40% में से 6.48 minus करना पड़ेगा उदर because amount is somewhere between 10 to 40 तो minus ही करना पड़ेगा तो 40% में से 6.48 minus करेंगे न तो वो आपका IRR निकलेगा whatever दोस्तों आज आपने यहां पर इस question के माद्यम से payback भी देखा IRR भी देखा ARR भी देखा यह मार तो पहले देख लिए था और NPV देखा राइट ओके आगे देखा next question मूल बटा 20 145 145 145 everyone अरे वाँ कितना अच्छा है न एक विश्टन how sweet न चोटा सा भी देखा हो भी गया आपने पैसे लगा था एक लाग ने केश इन फूस बूरे दम कर दे है कैश इन फूस वन लाग रूपीज यूसफुल लाइफ चार साल हर साल एक लाग एक लाग एक लाग लाग मिल रहे है आपको salvage वाले जीरो internal rate of return आयर और बारा परसेंट हैर क्या बारा परसेंट and profitability index है क्या question है sexy question ही खतम हो गया वे इसा इसा question बड़ा अधूरासा लगता है देखेंगे मन भी नहीं भर जी भर के देखो बहुत कुछ दिखेगा जिसको पी आई समझते हो सब आएगा present value of inflow upon present value of outflow बेश्ट है present value of inflow present value of outflow is equal to यह इतना है अब कितना है present value of inflow कितना है present value of outflow यह कितना रहा बताऊ present value of out कितना है 93 985 985 present value of inflow everybody यह अपना यहारा present value of outflow हाँ मैं दीख रहा हो यह अपना बताऊ यह answer यह जो है profitability index क्या होता है यह आपना profitability index जो है आप मुझे बताए कि profitability index का मतलब क्या होता है आपने धन्दे में एक रुबए लगाया आपको मिला 1.064 यह उसका आपने लगाया कितना है आपने अगर इतना लगाया ठीके ना तो आपको हर साल इतना पैसा मिल रहा है ठीके ना ऐसा भी उसका मतलब होता है आप इसको दूसरी तरीके देखे useful life किती है चार साल यानि कि आपको हर साल कितना पैसा मिल रहा है अरे हर साल कितना पैसा मिल रहा है अरे हर साल कितना पैसा मिल रहा है अरे हर साल कितना पैसा मिल रहा है तो एक काम करो, 1 divided by 1.12 को multiply करो, और memory plus करो, तो 4 साल का आपको CDF मिल जाएगा, 1 divided by 1.12 equal to memory plus equal to memory plus equal to memory plus equal to memory plus, recall, किता हो है, 3.03, बराबर है, अब बताओ, इनको यह सब एक एक लाग मिल रहा है, इनका present लिए बताओ, किता है, 3.000, 7.35, इतना पैसा आपने किस में लगा है, अरे तब इसे किस में लगा है, यह क्या है, किस की, इनफ्लो की, हाँ, यह 12% क्या है, सोच के बताओ, 12% एक ऐसा जगा है, जहां पे औरनेशन का, जो present value of outflow है, और present value of inflow दोनों से मत है, यह उनका discounting factor नहीं है, यह ऐसा discounting factor है, कि जहां पे company को profit भी नहीं होगा, इसलिए IRR से कम percent पे, अगर आपको कोई, उधारी पे पैसे दे दे दे, तो समझ जाना आपकी company profit में आगी, इसको बोलते हैं, आपका IRR, अगर आपको एक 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 लाक एक लाक मिला, तो अब यह रकम क्या है, तीन लाग तीन जार का मतलब क्या है, यहां पे, यह अपने वहीं निकाला, what is this, present value of Camilab को outflow मिला, क्या मिला present value of, यह कि ता present value, this is because, यह है, तीन लाग तीन जार, आट सो, यह हो गया आपका, अपने present value of outflow क्यों नहीं गाला मिला, हर क्वेश्टन में दिया ही रहता ना, कि investment किती हुए, यह क्वेश्टन इतना वाहियात क्वेश्टन इसमें यही नहीं दिखा कि पैसे अपने लंदे में लगाए कि ताने, पैसे कितने लगाए कि मुझे घूंड की लाना पड़ा है, तो तीन लाग तीनर में धन्दे में लगाए, लगाए, तो अब बतार लगाने कितनी मेरी, तो तक कितना मेरा present value of who आएगा, Profitability Index बता हूँ मुझे चल्दीस 1.064 यारे मैंने पैसे कितने लगाया थे तो मुझे पैसे कितने आया होंगे इतने ही पैसे आया अरे भाई इतने पैसे लगाया ना एक रुप्या लगा तो 1.06 मिलते है तो 3.3800 तो कितना मिलेगा इसको multiply कर तो 1.064 तो से आपका answer आएगा 3.3800 तो यारे इसका मतलब क्या है इस इस दप्रेजेंट वैली आफ क्या है यह प्रेजेंट वैली आफ क्या है inflow at the rate of discounting factor not at the rate of IRR पेकोज आप बोलेंगे सर यह भी तो present value अरे भाई प्रेजेंट रेट आफ क्या था IRR था IRR एक सपनों का चीज होता है अब हमको पैसे IRR पे हो सकता IRR से कम पे मिले हो यह हो सकते जादा पे मिले हो 12 से कम भी हो सकता है 12 से जादा भी हो सकता है इससे दोस्तों अब क्या करेंगे हमें अगर actual वो निकालना है discount factor क्योंकि question में पुझा है आप क्या निकालो cost of project कितना था 3,3,3 कुस्तों था cost of capital मालूम है क्या है नहीं मालूम है आप मालूम होगी पता हो कैसे होगी अपने को पैसे कितने मिले 3,23,23 लगा है कितने इसे बैसे इतने इतने मिले ना और आपको यह present value भी मिल गया तो अब ऐसा कौन सा CDF है जिसके multiply से आप कोई तब ऐसा मिलेगा तो 3,23,243 को डिवैड करो 1,00,000 से आपको CDF मिल जागा 3.23 अब 3.23 ऐसा कौन सा discount factor है जिसका 4 सा क्यूमिलिटिव 3.23 आ रहा है एक समझना रहा है देखो यह 3.23 है 3.23,243 डिवैड बाइ 1,00,000 कितना रहा है यह आप बताओ कौन से discounting factor का क्यूमिलिटिव 3.23 आ रहा है 9 परसंट कर के देखो करो 1 डिवैड बाइ 1.09 इक्वाल टू मेमिरी प्लास इक्वाल टू मेमिरी प्लास इक्वाल टू मेमिरी प्लास इक्वाल टू है रिकॉल कर दो कितना रहा है 3.23 आ रहा है इसका मतलब क्या होगा अगर आपने इसका discounting factor 9% कर दिया ना यह एक एक लाग जो 4 लाग दिख रहे है उसको present पर लाते लाते है वो 3.23 हो जाएगा यह हमारी cost of capital ले पता है कि question जब पढ़ रहे तो ना इसका बारा परसंट ही cost of capital ले cost of capital actually 9 होई इसका मतलब बारा परसंट पर उनको profit loss कुछ भी नहीं होता 9% पर लेने के वैसे वो company profit पर आगए 12% क्या है एक ऐसी जगह जब यह profit भी नहीं होता 9% क्या है profit हो रहा है इसलिए तो profitable index से 1 से उपर है अगर profitability index 1 से नीचे होता इसका मतलब आपका आपका जो cost of capital है वो बारा परसंट से उपर जा रहा है आपको समझा रहा है उसके अपने net present value कैसे निकाल थे 10% से निकाल कितनी है आपको पैसे कितने आए है आपको इतने पैसे आए ना 323 आपने पैसे कितने लगाया थे 3,3,3,080 तो कितने आपका अरे कितने बता हो NPV कितना है अरे भई ना अरे बच्चों ये एक लाक है ना ये 1,00,1,00,1,00,1,00,1,00 ठीक ना इनको सब को हमने present पिला है कौन से परसंट से कितना है अंसर तीन लाग तीन सार कुछ ताया ना जो भी है टोड़ेंट अब माइनस यह हो गया हमारे प्रेशन वाल्य आई आप मुझे बता हो इस धंदे में पैसे कितने लगा थे हैं तीन लाग तीन लाग तीन लाट सो तो यह जो बचे किया आपका ने भीक एंपरेड बहुत सिंपल है ना हर साल शाल subject no one ौण लाकश रहे हैं आपने तीन लग तीन लग तीन लाग तीन लाग तो कुस्त दो पहले तीन साल प्रेड़ा जाएंगे आपने तीन लग तीन साल कुछ मेंने कुछ दिन उगर आएंगे कैसे निक्यालते होता हुत कमाने के लिए मुझे 360 डेज लगते हैं तो बताओ बच्चो 3800 कमाने के लिए किते दिन काम करना पड़ेगा किता ने ने फॉइंट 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 गर्द बोल रहे हैं 14 डेज तो इसका मतलब आंसर हो जाएगा मुझे तीन साल 14 दिन काम करने के लिए मेरी पूरे रिकावर हो जाएगे को क्यों सब्सक्राइब यह सेक्सा होगा मैंक इस पुरे नही हमें आप इस पुरे गॉष्टन में आद लियू मत्यार की टा ड्क है। यह गर आपक युस क estéमो कि sweeping ड हम लिएप से इस पॉरे क्वांज यह ही 888888888888 अगर डिस्कॉंटेट 9 परसंट देता ना मैं खटखट एक एक लाग को चार वाइसा लिगता नौ परसंट से करके बोलता है कि अब उन्हों दिया नहीं अब हमें क्या दिया वो दिया जो कभी कुश्चन में देती ही नहीं IRR से इतने एहां दो है कि हमारा प्रेजंट वैलीओ आफ आटफ्लो किता है यह ईwireर से इतने अफ्लेद को चार निकाला नेल और उसी को यह इन प्रेजंट वैलीओ आटफ्लो भी मान लिया बेकाँ वह आहरर पे निकला दे एक बार प्रेजंट वैलीओ औफ आ यह वैल्यूं तो आपको वन लैक वन लैक वन लैक दिया है ऐसा ऐसा करो तो आमने उनिकाल सीडेफ 9% ट्राइल नेरेर से और एंप भी निकालना पड़ता है इनको लाया ऐसे यहां पर है और प्रेसेंट वेलेर आउटफलो तीन लग तीन अर निकालता है वो माइनस करते एंप भी निकाल आउटफलो दिया नहीं और सारा गेम आयरा जो निकालना पड़ता है वो आयरा गिवन इस क्वेश्चन तो आयरार से हमने पुड़ा गुत्ती सॉल किया है नेक्स्ट कौन सा कुश्चन है बेर 162 पेज नंबर 162 पेज नंबर 162 पेज नंबर इस लेक्चर को अच्छे से कर अच्छो लेक्सर इंपॉर्डंट है 162 162 162 कमान एवरीबड़ी क्या निकलना है यहां पर कुछ तो निकलना है बड़ीगा क्या कर रहे है वो इनके दो-दो मशीन से क्या है चोईस करना आपको दोनों में से एक कौन से अच्छी है आपका दो अप्शन दिये एक के लिए कितना पैसा लग रहा है हमर इसी तंडा करो सा एक के लिए फिप्टीन Wallace दूस्रे के लिए कितना और एक यह तीन साल लिए दो साल के लिए ते क्या लैंस पर कितना कि अप तो पता बता नाउट फ्लोज है फाय नहीं नहीं समझ ऑई श्वायपूछ lessons updatesmic.com इन वहां जिसका कम and outcome outflow होगा वह अच्छा होगा है नहीं है तो 15 लेक करें तो 15 Bitcoin तो एक काम कर यहां से देख तुला जो फास्ट फास्ट कम ओने वरीबोडी देखो यह यह मश्चिन इक्स इतना है और यह इतना है तो आप क्या कर रहे हो आपको आज के तरिक में 25 रुब आपके जा रहे हैं ठीक है ना ओके और यहां पे जो लिखा मश्चिन वाई के लिए आप आपका यह 20,55 अपने बाई करना ची पर पता है कि इसमें प्रावलम क्या हो रहे है एक इसके लाइफ अलग है इसलिए आपको इक्वेलन अनुल कॉस्ट में तरस आना पड़ेगा यह यह इसा में इसको एए सी करना पड़ेगा और यह बी मेथर करना पड़ेगा जब भी ल आपने यहर, CFAT, discounting factor, DCFAT, year कौन सा है, 0, 1, 2, 3, कितना पैसा कहा है, machine कौन जी है, x, क्या है machine x में कितना पैसा कहा है, 0 पे, 4,00, 4,00, 4,00, 4,00, है न, okay, discounting factor वो लो कित तरे चल रहा है निका, 9%, यह तो 1 से multiply कर लो, और तीनों का मिला का आप एक साथ में पर जान दो, अभी इंडियों लेते, 1 divided by 1.09 is equal to 0.91, next, 0.84, next, 0.77, multiply करो, 15,00, गए, और बुलो, 3,00, और बुलो, 30,00, ठीक है, टोटल कर दो, 25, 12, यह क्या हो गई, present value of outflow, अभी कितने साल तक चल रहा था, तीन साल तक, पर दोस्तो, तीन साल से ऐसे divide नहीं कर सकता हूँ, because time value of money नम की कुछ चीज़ होती है, इसलिए मैं क्या करता हूँ, करो, 1 divided by 1.09, equal to memory plus, equal to memory plus, equal to memory plus, MRC, कितना रहा है, 2 पॉइंट, बोलो, कितना रांसर, आंसर, बोलो, 99,000,92,000, क्या मतलब आप बता हूँ मुझे इसका, इसका मतलब है, इसका मतलब भले ही मेरे 25 आज जा रहे है, पर अगर मैं इसको equally divide करूँ, equivalent, तो मेरे को आई साखता है कि मेरे पहले साल 99,92 जा रहे हैं, दूरसे साल 99,92 जा रहे हैं, तीसे साल, ऐसा इसका मतलब है, पर आप मुझे compare करना है, इसको machine wise है, अब उसमें क्या हो रहा है, year, CFAT, discounting factor, and DCFAT, उसका 0 year में किता जा रहा है, बोलो न, इसको तो 1 से multiply होगा, यह किता जा रहा है, इसका 1 and 2, discounting factor किता है, 0.91, 0.84, multiply करो, यह पूरा बोल रहा है, 20, 55, सब मिला लिया है, तुमने इसको, हाँ, यह जो भी XI, XI, सब मिला दिया आपने, आप क्या होगा, इसको डिवाइड करता हूँ, 1 divided by, 1.09, equal to, memory plus, equal to, recall, किता रहा है, डिवाइड किता से करूँ, 1.70, किता रहा है, 1.174, इसकारत क्या हुआ, यह है मेरा present value of outflow, यह मेरा equal annual cost, अब जा देखो, यहाँ पे मेरा हर साल 992 जाएगा, तीन साल तक, यहाँ पे हर साल मेरा 1174 जाएगा, अगर मैं यह नहीं करता ना बच्चो, तो मैं क्या करता, इसमें तो 25 लाग जा रहा है, इसमें 20 लाग जा रहा है, यही अच्छा है, अरे पर इसका 2 साल के अंदर जा रहा है, इसका 3 साल में जा रहा है, तो आप तो अगर यह equivalent नहीं करते ना, तो आपको लगता, अरे वाँ, यह कितना अच्छा, अरे दो साल में 20 लग जा रहा है यह तीन साल में 25 जा रहा है इसलम लोग EAC से कंपर करें एक्वेलेंट से तो इसले एक्वेलेंट इसका 992 है और इसका 1174 है और हमने प्रूव कर लिया कि यह अच्छा नहीं है यह अच्छा है समझा रहा है याद रखो हमने कौंसे उंसे तरीक करें यमा-यारर बोलो कैसा करते हैं MRR में और जब पैसे आते हैं वह अपसे रे इन्वेस्ट होते हैं बोलो पेबैक कैसा निकलते हैं कि बेख से परसेंटेज निकलते हैं कि दिन साल ऐसा निकलता है what is the formula of ARR average fat upon average investment how do we calculate NPV year CFAT discounting factor DCF8 और जो आता है माइनस present value of outflow करतें NPV निकलता क्या आप मुझे PI को बता सकता है present value of inflow अपान present value of क्या आप करता है NPV जब निगालते हैं पता है NPV का मतलब क्या होता है present value of inflow present value of outflow दोनों को माइनस करतें इन प्लो में से उट लो इसमें ऐसे नहीं करते है present value of inflow यहनी कि दोस्तों यहां माइनस करते हैं डिवाइड करते हैं माइनस करने से NPV निकलता है डिवाइड करने से आपका है भी है निकलता है हां समझा रहा है सभी को very good everybody और मुझे बताओ आपको उसके बारे में बुलना रहे बोलो ना वो क्या है एक इधर का निकालो एक नेगेटिव निकालो बाद में जोड़के जीरो अला निकालो ऐसा कोई भी जहां पे NPV आपका जीरो आता हो ऐसा दरी फिर अपने आठ डिवीजिबल भी देखो देखा ना यह देखो कैसा है ना capital biting chapter is all about concept you should know देखो जरूरी नहीं कि हम जिसा री इंवेस्ट होते है याद रहना डिवीजिबल भी होता है इंडिवीजिबल भी होता है याद है तो लागला कुश्चन मोल बटा ही दो कुश्चन और लेंगे थड़ी 175 175 everyone आपको समझ नहां तो और स्लो कर दूगे मैं अपर यह जो मैं कर रहा है उसे कुछ फाइदा हो रहा है कि आपका लाटो कहाम का टाइम रिष्ट मत कर आपका मेरा कहा है मैं तो फोकट हूं इसा बोलो बच्चों क्या करना है आर यू बेनिफिटेड बेनिफिट हो रहा तो एक लास एडिरेंड करो मेरे खुशी के लिए कुछ मत करो कि कस्टमर इस दे किंग कस्टमर कोन आप आप जैसा बोलेंगे मैं वैसा करने क्तायर हूं कि स्पीड बढ़ा दो तो बढ़ा दूँगा कम बढ़ा तो कम कर दूँगा एक मैं लाइस्ट्रमिंग वाला कुछ बता दो आप सर एक क्वेश्चन डिप्लेस्मेंट कर बेटा तेरे खाते दो ले लेंगे बस और बता हूं यह वाला तो फिर से यह सीपी है यह भी यह सीपी के अगला वाला हूं एक मैसेज आया की थवेट कैसी देख लेता हूं कि अ कम निसे रा मुचे चलो बो बाचलो are you ready okay come on check it out guys A& Company is a contemplating weather to replace the existing machine or to spend money on overhauling it A& Company currently pays no access the replacement machine cost 90,000 now and requires maintenance of 10,000 at the end of every year अच्छा याने की 800 साल तक उसको मेंटेन करने लिए दसार लगेंगे और उसको याने की मशीन को रिप्लेस करने के पहने तो 90 ओन लग जाएंगे आज और हर साल 10-10,000 इसको बोल रहा है इसको बोल रहा है कितना मेंटेनस लगता है उसको एक साल में यूज किया तो 10,000 लगेगा दो साल 2nd year में 20,000, 3rd year में 30,000, 4th year में 40,000 अच्छा है अच्छा है अच्छा है यह बोल रहा है कि आपने रिप्लेस कब करना चाहिए और हर सालवे चाले भी चेंज रहा है अभी अगर आपने चेंज कर दिया ना तो पुरानी वाली कितने में 40 में भी गीगी और नहीं वाली कितने में गी ना इंटी में तो नहीं वाली कितने अधिक देना पड़े आपको तब उस साल का अलग निकालना पड़े तो उस साल के लिए बानेंगे 50,000 कोस्त और कितने साल इंटरेंस करना पड़े गा और इसके लिए क्या होगा अगर आपने एक साल इसतमल और ओल्ड वाली को किया और फिर ओल्ड वाली को बेचा तो वो 25 में भी तो कितने में हो गया वो नहीं वाली कितने मेरी 90 इसी कितने हैंगे 20 तो कितने रहा शिक्स्टी वाई 65 जाएंगे और हड़ साल और खर्चा लगे है 10,000, 10,000, 10,000 वैसे बड़ाबर है तो ऐसे कितने अंसर रहेंगे, 4 अंसर रहेंगे और 4 में देखना पड़ेंगा, सबसे मज़ा किसमें आ रहा है कौन से समय पर नहीं जाना तो नहीं वाली पर है नहीं वाली पर जाने पर संकुच जाना तो नहीं वाली के साती है आई, यह सही बोला है जाना कब वो है जाना तो उसके साती है आप देखना है आप यहाँ पर क्या लग रहा है न्यू मशीन आई, 90,000 की मेंटेनस ले रहे हैं इतना इतना लाइफ, यह सब को सही है यह क्या निकला है, सीडिएफ निगाल दी प्रेजेंट वाली अफ मेंटेनस कितना है 10,000 अरे बच्चो और आच साल तक आप मेंटेनस करते गए करते गए, करते गए और यह जो पैसा जो मिला है उसको 8th year में किता पैसा मिल रहा है नहीं वाली से अरे नहीं वाली भीकरी है ना 10,000 में तो उसका 8 से मल्टीप्लाइ करे तो वो आएगा एतना कुछ गलत बुर्टल में हाँ, 20 में भीकरी हाँ, 20 में भीकरी तो उसको 20 से मल्टीप्लाइ कर दिया तो आप 20 से multiply करके उसकी इतने पैसा है और net outflow कितने में जा रहा है 90,000 यह maintenance का इतना पैसा इसका पैसा equivalent annual cost यह कर दिया आपकी इतनी equivalent annual cost आई इसने यह भी पुछा था गए replace the company, okay fine, आगे बढ़ते हैं आप देखते हैं अपना main answer जा से start और आप ध्यान से देखना, okay यह है कौनते साल बदलने का, बता बच्चा अभी बदल दे अभी, अभी का भी तो अभी का भी बदलने से कितना पैसा मिलेगा पूरा निवाली से, 40,000 मिलेगा और यह क्या है 28,600 और नहीं वाली का जो पूरा conclude cost है जो हर साल का, वो 28,600 है तो यह first year में मिलेगा, यह भी first year में मिलेगा, I mean zero year में मिल जाएगा तो इसका क्या होगा, इससे आने वाला NP भी जो हो है, 40,000 आपको लग रहे हैं क्या आ रहे हैं मिल रहे हैं, किस से मिल रहे हैं पूरानी वाली से, और नहीं वाली कितना मंग रही है, तो क्या 11,400 का है अब इसको देख़ए एक मिलेट, पढ़ते हम लोग आगे बढ़ेंगे machine one को replace करेंगे, sorry machine को replace करेंगे first year में, तो क्या होगा first year में तो उससे कितना पैसा आएगा पूरानी वाली से, ये पैसे आएंगे inflow और maintenance से कितने लगेंगे, कौन से वाली के लिए देख़ए यहां पर लिखा, maintenance का, बराबर है, दोनों ये पैसे आ रहे हैं, ये पैसे जा रहे है ये नहीं वाली का क्यों कर रहे है ये ये जब मैं पढ़ता हूँ, ये मुझे ठीक लगता है, नहीं वाली से, पुरानी वाली से 25 आ है, और पुरानी वाली के एक साल मेंटरेंस करना पुड़े है, इसमें कोई की प्रॉब्लम नजर नहीं आता है, ये क्या चीज़ है यार तो इसको एक्वल एन्यूल कॉस्ट क्यों किया? एक साल की कोस्ट है? ऐक ये क्या होता है इसमें आप समझों, ये जो है ये अब ये वाला पॉइंट जो है ना एक पर ये समझ के लिए फिर मापको ये तो इन्यूंट इटू इट शिक्साने डूटा दो जो हर जग पर कॉंस्टन है देखो यहां पर यहां पर फिर तो टु करते हैं बाकी देख लिए तो हमारा खर्चा कितना और है ओके तो कितना पैसा आगा अगर दो साल हमने पूराने वाले साथ में बिताए तो दो साल वाली दो साल में दस साल का मिलेगी दस साल इन फ्लो हो जाएगा और 30,000 हमारा उसके उपर मेंटर्स होगा तो ये जब 30,000 तो क्या हूब ये 30 जब लिए 20 यह लिखता हूँ तो 010 कि लिखता हूँ यह मैंतर राव यह मैंने द सूद साल का है तो धिको पहले दो DR मीन्तूर्स में चरेए न तो यह क्रण Also दस बीस तीस तीन बार आउट फ्लो और पैसे आरे सिव एक बार दस जार तो इसलिए देखोंगे ऐसे दिखा है यहां पर 10 20 30 ब्रैकेट रहने के आउट फ्लो और यह जो है वो दस जार वो इन फ्लो और ट्वेंटेट शिक्स अंडड़ क्या है एक्वल एन्यूल कॉस्ट ठीक है वो भी हमें खर्चा लग रहा है तो याने कि यह 55290 आ रहा है यारा 33900 यारा 11000 यारा 11400 याने कि आप मुझे बताओ यह जो पैसा रहा नेट प्रेजंट वाल्यू याने कि आंसर क्या है रिप्लेस इमेरिटली सिंस एन्पिवी इस दा हाईयस का पे हाईयस एन्पिव है का पे इसा अभी कितना रहा है कितना रहा है ऐसे जबरिए कि यह जो सारे जो चीजे यह बनेगेटिव नेगेटिव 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 यह एकलो था पॉसरेव थे कि अच्छान सो है जीरो आ लेका कि रोकके उसन को नैंक है टू ना ये इस तो अबात में अजो अधा आधा इक टोड़ा से देखने से ये क्वष्चन थोड़ा सा अजीब हो गरी अकशत्र पूस्ट है यह को यह शोया होन में उसको आप तो मैं क्या बोल रहा था कि अगर जिसे मेरे पास एक बीम्डवी अगर जो एक है उसकी बात में कर रहा हूं जिसको मैं रिप्लेस करना चाहता हूं तो वह अभी मालो बिकरी है कुछ 30 लागना उसको मैं बेज दो दूँ पर अगर मैं उसको टो बीकेंगी बीकम और मेंटरी भीखाएंगी गाडी का मॉडल रेट जितने पूरानी होते हैं गाडी पूरेट कम कम होती जाते हैं मैं दो साल बेच हूंगा न तो और 20 लाग में भीगी तीन साल में और 15 लाग में भीगी ऐसे रेट घठते गाड़ियों के हलाकि अपन गाड़ी यूज करो के मत करो अलग बाते है पर उसको पर उसके अलो करो झाल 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 कौन सा मोडल है क्या मेरा आफ जो किते कॉला रहे है किता रहे होगे वे तो मैं क्या समझू कहां से बढ़ाना है वापस से बताओ सर ओके अवाज आ रही है आ रही है नहीं मैंने कुछ बोला ही नहीं मैं क्या बोल रहा था बस मैं तोड़ा समझाता हूं अब बताओ बच्छों हम पुरानी वाली को छोड़के नहीं वाली के पास जा रहे है तो नहीं वाली जो है उसकी कॉस्ट किती है 90,000 उसकी मेंटेंस कोस्ट परिए कितने है अब नहीं भी EMW लोंगा में तो 90 के आ रहे है उसको दसार का मेंटेंस लग रहा है डिसकांट एफेक्टर 15 परसंट है आठ साल तक चलेगी और उसका CDF जोई वो यतना है ठीक है ना present value of maintenance कितना है 10,000-10,000 इसे आठ साल तक करते र आठ साल भी गीगी तो कितना पैसा है का नए BMW से मुझे कितना पैसा है का तो नए BMW का total maintenance cost for the year for the entire life 44,000 उसका salvage value 65,38 net outflow कितना है मेरा 90,000 जा रहा है साथ-साथ में maintenance भी जा रहा है और इतने पैसे आ रहे हैं यानि कि मुझे नई गाड़ी लेंग लिए इतना पैसा लग रहा बड़ाज अब इन यह गाड़ी जो ले रहा हूंना में बच्को उसको सारा के सारा में अगर एकी साल में डालतुँआ नहीं गाड़ी के मजे आठ साल उठा रहा हूँ तो नई गाड़ी यूस करने का पर सल गरचा कितना है नई गाडी को बहिया में नगर ला रो नहीं आट साल तक कि एक साल में मजे से लूँगा तो हुण मजे के एक साल का मजे के पैसा ईत्ता है veryative है एंटमर एक साल के मजे लिने पर 28 यसो दिने बढ़ेंगे तो 27600 28600 2600 28600 याने कि दोस्तों ये 28600 मुझे अगर मैं अभी करता हो ना तो मुझे इतने पैसे लगेंगे आप बतातो थोड़ा से ध्यान से आप बताता अभी आपको खुद को आना चाहिए अगर मैं जीरो येर पे रिप्लेस करूँगा ओके ये जीरो येर है ओके जीरो येर पे आउटफ्लो कितना हो अगरा आपन आज की आज बेज़ दें उसको अगर आज बेज दि है उसको तो क्याना अपकी पुरा निवला यह बेज देंगे जीर उर पर काम करते हमें आपके सारफनें घ्हर हुए 0 20,000, तो बर्भर है, आउट्टो जा रहा है, फिर अगर मैं उसकी बाद करूंगा, तो अगर मैं inflow की बात करूंगा, तो inflow किता रहा है, तो मैं अगर उसको तीसरे साल बेच रहा हुँ तो बज़े 10,000 आएगा, तो ये इन्फलो कर देता हुँ, ठीक है ना, ये करता हो उसको तीसरे साल का inflow, किता है, दस ज़ा, बराबर है, यह पैसा आ रहा है, यह किसके होगे, पुरानी वाली के, पर पुरानी वाली के बाद में, जब मैं नई वाली खरीद रहा हूँ, तो नई वाली से किता है, किता है, वो था ना, पूरे लाइफ टाइम का, कि मज़े करने का जो 28600, समझ गया है, डिसकाउंट इफेक्टर का है, 15%, इसका दिखालो 15% का, 1 डिवाइड बाई, 1.15, सर आप ज़ा तीसरे साल बिच रहे हो, तो तीनों के रेंटर्स क्यों, पहले साल भी तो मेंटर्न करना पड़ेगा, सेकेंड भी करना पड़ेगा, तीसरे यह तीन मेरा वो भी आओठ ली है, तो इसको मल्टिफल्लिय केता होगा, 0.86, अब बोलो, 0.705, तो इस से लाजाएगा, इसका कुछ आउट फ्लो आएगा, और इसका निकालो, इंद्फो केता है, 6500, यह कितना रवता हो, यह कितना रवा टोटल? कर दो फटावर इस कांसर रहेगा 61,690 ओके और ये कितना रहा है 6500 है ना तो कितना रहा है ये ये आउट फ्लो था मेरा ये मेरा आउट फ्लो है ये कितना रहा है किया है ये तब की बात है अगर मैं तीसरे साल इसको बहुत दूँगा तो तीसरे साल बीचने के समय मेरा ये present value आउट फ्लो हो जाएगा कि I said Okay everyone I'm supposed to get a सब्सक्राइब जब सेकेंडर करोगे तो सेकेंडर बीक्षैंड आएगाफ याइगा यह आएगा पर इसका मॉल्टिप्लिकेशन सेकेंडर आएगा और आपको जो इन फिलो आएगा तो सेकेंडर में कितना इन फिलो है पट्राजीब फैर अस Summer । अग्सा यां काई हम आप नहीं का मुण थे है यहां प्वोच्षन, अच्छा आप करें भाई तो क्या होता है अच्छा अपने question देख लिए कभी है तो च्वह सकते हैं अ sì अंडिस्टूड ओके नेक्स कुश्टन मोई वेटर उसमें कितने क्वेशन है अपने आपने हैलेटर नों कुछ बचे गया है 42, तो last question लेते हैं इससे और खदम करेंगे इसको, इसके बाद वाला जो question है न, chapter जो बहुत आसान है, वो तो मतलब race can कर लेते हैं, इसका baby chapter है, यह हुआ तो वो focus में मिल जाता है, ठीक है न, और इस chapter की इज़त बहुत ज़्यादा है, 10 मा के लिए examination में आता ही है, तो ला 155, पड़ो है मैं भी है, हम, company has to make a choice between two projects, namely A and B, बढ़ा पर है, में दोदार अटरा में कुछना है, initial capital outplay of two projects are 135, 240, respectively, there will be no scrap value at the end of the life of both the projects, एक project में लगते हैं, आपको 135, दो में लगते हैं, 240, the opportunity question, आपके discount factor 16% है, ये दोनों से आने वाला पैसा है, ठीक है न, अरे कुछ करना ही नहीं इसमें, तो मज़े ले लेंगे, बोलो क्या करना पड़ेगा, discounted payback निकलना है, कैसे निकालेंगे, बस आप discounted or DCFD निकालो, वहांसे निकल दाएगा, कैसे निकले होता हूँ, एक B का मत करो, से भी एका करो, बोलो कैसे करेंगे, ऐसे ही करेंगे बस, एदो कोई A, एक से आप कोई स्क्रीन पर देखो, चलो B का करते, एक आने, B का करते, हाँ, क्या करेंगे, आपको 60 आए, 84 आए, ये सब पैसे आगा है, बरावादे कोई हासे मेने से copy paste मारा, आपको इसका आपको 30 आए, तो ये ऐसा इसका भी आ जाएगा, है ना, ये तो easy है, अब इसका पी आए कैसे निकल लेंगे, अब दिको सर, आपने याँ पर इन फ्लो निकल ला, आउट लो, तो इसको अपन ये कर दो, तो आपको पी आए निकल जाएगा, और इसके अपन ये कर दो, इसक आपके है, एक बार एक बी का पी है निकलो, 274812 डिवाइड़ बाइट लाग 40,000, 1.14, बराबर है देखो, यहां पर आए, आप इस क्वेश्चन में डिसकाउंटेड पेवाग पूछा है, यानि कि आपको ने पैसे कितने लगा इस दंदे में, 240 लगा है, वह तो कितने साल क काम करना ही पड़ेगा, फिर माइनस कर दो, 62, 412, माइनस कर दो, सेकेंडर भी काम करना पड़ेगा, 61, 536, माइनस कर दो, यह भी 304, चार साल तो काम करना ही पड़ेगा, अब आपके समें, 8028 अभी आओ, और पैसे चाहिए, तो 8028 के लिए आपको देखना है, इतने साल में ने 42, 840 कमा है, तो 42, 840 को डिवाइड करो, आप 360 देस से, एक दिन में आप 119 रुपे कमाते हो, तो 8028 के लिए कितने दिन गाम करना पड़ेगा, 8028 डिवाइड बाए 119, यहने 67 डिज, यहने 4 साथ 67 डिज, is that okay, I think इस चाप्टर के सारे के सारे जो कॉंसेप्ट से हम यूज कर चुके है, हाँ, क्या होते है, feeling confident about this, कोई शक्स सवाल आपके लिए है, आपको मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, वो सुनो न, अपने जो सारे कॉंसेप्ट थे, वो यह आप एक समरी था, न, कोई तो पेज़, 114 पे, 114 पे, 114 पे देखो, समरी इसका, यह देखो, 114, यह वाला, न, न, वो तो question के तो है, वो नहीं क्या, एक बीच में और बनाया रहाना है, यह वाला, यह देख लिजे, यह आपको यह समझता है, यह गर जाओग न, इस question में, NPV कैसे निकालना पड़ता है, payback कैसे निकालते है, discounted payback, non-discounted, MRR कैसे निकालते है, IRR कैसे निकालते है, इससे क्या होता है, आप कोई पूरा एक जगा पर सब कुछ मिल जाएगा, है न, यहां से, I think सब हो गया, इस सब्सक्राइब के concept सब क्लियर है, okay, feeling confident guys, थक गया आप तो, सब्सक्राइब हो गया, ए भाई सुन, ए भाई यह क्या बोल रहा है, गाया हो गया, बोल रहा है, अब हो गया, अच्रोड टीजगे, ए रिस्क नहीं हो, ठीक है, सब्सक्राइब कहाते है, रिस्क इन कापिटल बजटिग, रिस्क इन कापिटल बजटिग, लेस्क तार्ट, लेस्ट रेट, यह बहुत दि वहाँ जल्दी हो जाना चाहे है, ज़्यादा वक्त में लगाना इसको, रेडी, पेज नमर बोलो, 191 पर जाओ, वेश्टन नमर तीन से जालो कर रहे है, आप कोई सब्टर का बैगराउंड पता है क्या है, मैंने तुसका समरी नोट किता आउसम बनागे रखा है, अरे या, खटम, पेज नमर 209 को देखो, और 210 को देखो, यह क्या लिखा है, यह समरी इतना देख लो, पुरा चप्टर खटम होता है, एक्स्पेटेड वैल्यू, यह वाला, अरे यार, यह तो खटम ही है, बहुत मस्दिया रहे है, यह समरी आप यूँज जरू करना, इससे पुरा चप्टर बहुत आसाने से कवर जागए, चलो करें, चलो ठीग है, चलो अचलो, चलो क्वेश्टन नमर कोंसे चलो करेंगे, त्री क्या, स्टार्मा के त्री, ओके, चलो गाइस, पेज नमबर, रेडी गाइस, आप ब्रेक भी ले सकते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं, पका, रेडी ना, फाइम माक्स के लिए, रिस्किन कापिलल विदिंग, कम आँ गाइस, चल्कुलेट वराइंस, अब उसका फॉर्मिला जान दो, ओ, कॉलम जान दो, एक्स, प्रबाबिलिटी मल्टिपलाई करो, वो जो आता है अंसर, देखो इस, एक्स प्रबाबिलिटी आता है आपका एक्स भी, अब इसके बाद में जो बाराधर आया है, यह आपका है मीन, फिर आप क्या करते हो, इस मीन को यहाँ पर लिख लेते हो, फिर एक्स समयनस एक्स बार करते हो, फिर उसका एक्स समयनस एक्स बार का स्क्वाइर करते हो, और उसके अद में उसको प्रबाबिलिटी से मल्टिपलाई करते हो, यह आगया आपका वराइंस और उसको स्क्वार रूट करते हो, वो आपका इस एक बार वो मुझे बोल के ब यह बात क्लिएर है, इसका जो बच्चा बनेगा नए पर आपका mean हो जाएगा, यह जाका कही है आपका x bar. फिर आप x bar को लिगधो, फिर x-x bar कर दो, x-x bar का square कर दो, फिर probability कर दो इसकी, और यहां पर जो आरा है न, यह आपका variance हो जाता है, और इसी को ही under root कर दे, everybody all right that's over next question question number five an enterprise investing 100 lakhs in a project an enterprise is investing 100 lakhs in the project the risk-free rate आच्छा रिस्क्री वाला ही इस्क्री किता है 7% premium किता है 7% तो एज्जेस्टर किता हो जाएगा 14% नहीं समझा अरे रिस्क्री वाला 7 लगर आप FD में रखोगे ना तो साथ परसेंट और अगर आप वो कर रहे हो किसी और ऐसे अड़ानी जैसे कम नहीं मिलाओगे तो आप बोलेगे मझे 7% में खुशी नहीं मिलेगे मझे 14 चाहिए तो रिस्क के एज्जेस्ट हो कि आपका 14% है रिस्क एजिस्ट हो कि 14% है नॉनमल किता 7% है प्रीम किता 7 है दे लाइफ प्रजेक्ट पाहिए दे पाहिए पाहिए लाइफ वान ये टू यह सब कोई बात ने टाइम पस कर रहे हैं जो कि इसका रिस्क पी निकालो यहांने 7% से भी निकालो एंट तो कैसे 4 कोलं मुलो यह आएगा यह में इमेजिन करो 12345 बराबर है क्या यह बातमी यह जो सी आवटी में सब डाल देंगे 2567 बोलो डाल देंगे क्या उसके बात में क्या होगा discount defect discount defect 7% निकालना एक 14 वाद निकालना और बाद में जो DCF इट आएगा बाद में उसमें से बस आगे DCF इट आगे उसका present value 100 lakh है आउट लोका minus कर दो देखो ऐसे बराबर है यह chapter जो है न उस chapter की देन है इस chapter में कुछ भी नहीं करना आपको जादा okay next guys come on everyone कौन सा क्वेशन है six if the investment proposal क्या वोड़ा cost of 45 lakhs and the risk-free is 5% calculate the net present value under the certainty equivalent आपका भी examination में गये और घरवाले बुले बिटा कितने marks मिलेंगे बुले बापा 80 का तो लिगा पचास तो आएंगे बुले बेटा सोच ले नहीं मतलब पचास तो आएंगे पर कुछ भी करो कुछ भी हो गया ना 40 तो कहीं नहीं गये तो जो 40 है ना that 40 is what certainty अने कि surety उसके पीछा और कुछ नहीं मतलब उसके वो तो हासिल है वो तो मिलेगा है मिलेगा जब चीज़े certainty होगी तो risk free होगी है क्या risk prone होगी इसलिए जब भी certainty equivalent आता है आपका discount factor मिशा risk free ही होना चाहिए आपके अब देखिए इस इन्वेस्मेंट प्रपोजर कॉस्स 45 लाक्स रुपीज रिस्क रिएट 5 परसेंट क्याल्कुलेट एन्पी वी अंडर साइटेंटी कोई टेकनिक एक्स्पेक्टर कितना है 10 लाक्स 15 लाक्स 20 लाक्स 25 ताउसंड सर्टेंटी 090 इसको मुल्टिप्ल जो आएगा वो पैसे तो शॉट शॉट आना ही आए आएंगा यह आएंगा उसमें कोई नहीं रोकिएगा फिर आप बताओ दोस्तों आपको निकालना है उसका वो क्या निकालना है एंपी एंपी के चार कॉलम बोलो year cfd discounted factor year कौनसा year one two three four आजाएंगा cfd जो आपने करके निकाला वो आएगा discounted factor कितना आएगा बोलो जल्दी से इसकी 5% दिया तो 5% से आजाएगा देखो एक answer ऐसे हो जाएगा मैसुस कर लिया होगा आपने इसको इसमें एक ही बात का आपको मुल्टिप्लाई करना है बस हाँ certainty equivalent आगे बोलो next question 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 बोलता कि रहे है अधि अरजन को ले जाना पड़ेगा दस मिल में आज का लेक्षर जो है अपन क्या करेंगे इसके बाद में एक concept है capital structure और उसके बाद एक chapter है source of finance ये दो चाप्टर इसके जो प्रिवियस बैच में लिये था न वह मैं तुरंद लगा रहा हूँ पूजा को बोल capital structure और sources of finance ये दोनों इसके बाद में चिपकी लगा दो शीरीज में फिर लेक्षर आप आज का होने से पहले ये खतम होने से पहले आड़ वे तक आपके दो जाप्टर हो जाएंगे फिर आपकल हम वापस मिलते हैं कि कल लॉक कितने बजे आई डूनों मुझे लगता हो कल लॉज हो है ना बहुत लेट चाल होगा दो बजे क्या स्पस तो आइधिंग हमें रात में पर में टेलिग्राम पर डालता हूं मेरे कुछ रिलेटिव उनको तभियत खराब हो गए उनकी तो मैं इतना खतम कर रहा है अपने जादा नहीं विशा है यह खतम कर के फिर्म है भगता हो थोड़ा से मेरे उनकी तभे दो आई सीओ में ही है उनका ठीक है ना ओके ता अपने अभी तक स्टेडस क्या होगा कि पहले आपन तीन चाप्टर किये और अभी दो कर दे पांच और दो अभी लग जाएंगे कौन से कौन से एक सोसर फाइनांस और एक बस आगे एक सिम्टर सकंसरे इस न्यू प्रजेक्ट अधर फॉर लिंड दीटेल्स इनिशल कभले वस्किती 400 क्रोड एन्युल यूनिट से कितना है पांच करोड और सेलिंग प्रास किती है अरे तो प्राइस से मल्टिप्लाइग पांच करोड को सो से मल्टिप्लाइग कर दो कितना है वो पांच सो करोड आएगा वरियाबल कौस कितनी है वह चला मैं सो में से पचास के पचास बचास बचेगा ना तो आपका कितना इधिंग 250 करोड सापका कॉंट्रिबूशन आएगा है ना और फिक्स कॉस पर येर जो उनने किया है अच्छा वो ये बता रहा है ओके अपना बेस का देखना दाना में बेस बारावाट 200 आया बरावाट बेस बारावाट 200 है अब मुझे बताओ वो जो 200 आ रहा है ये क्या बोड़ा डिसकांटी रिट किते हैं 6% है तू वो अभी इसके लाइफ किती है प्रजेक कि तीन साल तो आपको 200 200 200 कितने सा लाएंगे 200 200 200 कितने सा लाएंगे वो तीन सा लाएंगे और उसको लाना पड़ेगा प्रेसेंट वाल्यू पे और प्रेसेंट वाल्यू करके कितने में आए गए ये आपका पोचेगा प्रेसेंट वाल्यू में आके 534 में आएगा अरे वा कितने पैसे बचे एन पीवी कितना है 134 तो बेस तो बहुत इसी है बेस में कुछ नहीं अब पर यह होता कि है न यह concept जो है न यह है sensitive concept यह concept क्या है कि धाई परसेंट अगर adverse हुआ तो बताओ सबसे ज्यादा sensitive कोन है सबसे आदा sensitive कोन है तो आपन क्या करेंगे हर एक चीज़ को धाई परसेंट से adverse करेंगे तो sales adverse होगा तो यह बेस से सारी चीज़े आज़िस कॉपी होंगी सिवाए sales के और sales के तादा 500 उसका 10% कम कर तो 487.5 हो जागा बाकि सब चीज़े constant होगी और फिर आपके बास में नया NPV आएगा वह आएगा 100.6 फिर इसमें क्या होगा variable cost बोलो variable cost क्या variable cost क्या कम होगी क्या जादा होगी हमारा adverse है कि cost बढ़ना चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे बेस से सारी चीज़े सेम रखेंगे सिर वेरिबल cost को धाही टक्के से बढ़ा देंगे देखो धाही 100 का 2.256 हो गया वैसे fix cost क्या होगा समझ जा रहे है तो और डिसकॉंटि अच्छा डिसकॉंटिफेक्टर में हमारा जो उधारी का rate है तो धाही टक्के से बढ़ेंगा क्य बढ़ेंगा तो ऐसा करते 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 अलगे एंपीविस मिलेंगे अब मुझे बताओ 134 बेस से था सबसे जदा अफेट किसमें हुआ 100 वाली में और सबसे कमा फिर कवा इसका मतलब कौनसी चीज़े आपके लिए एड़र्स होना बहुत अच्छी बात नहीं है और कौनसी चीज़े से बहुत इंपक्त नहीं हो रहा है आखरी वले कॉलम में अरे आपका बेस तो 134 यह तो 133 यह तो एक रूपे से हिला है यह तो कितना 100 होगे है इसका मतलब किसका एड़र्स होना आपके लिए बहुत अच्छी बात नहीं और किसका अरोर से बहुत कुछ फरक नहीं पड़ेगा तो आपके वोलों के अगे सेंसिटिव है हमारा ये धंदा सेल्स के लिए बहुत सेंसिटिव डिसकांड इफेक्ट थोड़ा बट कम हुआ तो चलेगा पर सेल्स कम होना गवारा नहीं वह हुआ तो हम लोग बरबाद हो जाएंगे अच्छ नेक्स्ट ओके आगा कौन से कॉश् आपने तीनो टाइप से निगालना चाहिए कि वस्ट से मुझे कितना पैसा आएंगा बेस्ट ओतों क्या होगा और मॉडर्ट हो तो क्या हो अगर हमारा तीनों से निगालो और अगर हमारा वस्ट भी हमेरे एनपीवी पॉसिटिव दे रहा ना इसका मतलत धन्दा बहुत सह कर रहे हैं तो क्या करते हैं क्योंकि यह जो सारा पैसा ने फ्यूचर में आने हो ला है तो अगर अच्छा अच्छा हुआ ना बेस्ट अरे बोल भई अच्छा अच्छा हुआ बेस्ट तो क्या होगा 650 500 900 आएंगे तो क्या होगा बताओ यहर, CFT, discounting factor तो कितना आएगा उसक तो बेस्ट होगा तो सुना इसको बोलते गाड़ी रेडी कर तो इसमें क्या होगा 1711.85 जो लिगा ना इसमें आपका 311 बड़ा पर अगर हम लोग वस्ट हुआ तो वस्ट में अपना यह अंसर क्या रहा है 450 400 700 450 यह सब यहां पर कुछ गलत होगा है तो यह इसकी हिसाब से इनकी रिस्पेक्ट डिस्कॉंट इपटर जब मुल्टिप्ला करेंगे तो यह आपका आंसर आएगा इतना और इतना यह आएगा माइनस में और अगर मॉडरेट रहा तो हम वही करेंगे मॉडरेट वाली फिगरस ले लेंगे उसके डिस्कॉंट इपटर से मॉल्टिप्ला करेंगे आपको आएगा यह आंसर आएगा मुझे मतलब कंक्लूजन क्या देंगा अगर हमारा धंदा सच में भगवान ने साथ दिया हमारा नबहुत चला तो हमारा फाइदा इतना होगा हमारे किसमत हुटी है तूटी है बरबाद लोगे हम लोग कुछ अच्छा नहीं होगा तो हम इतना लॉस में चल जाएंगे और फिफ्टी-फिफ्टी है तो ऐसा हो सकता है अंडर्स्टोड न यह निकालने का मतलब क्या होगा बना हम लोग अच्छा चला तो 311 अग प्लस में भी हो सकते है खराब वा तो इसका मतलब है और कुछ है यह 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 मोस्सेंसरी तो इसी का पार्ट है है यह तैन्क सारे पाड़ होगे समय होगे न सारे सारे टाव करारणे ऊन सेरे कुल आट होगे नुच कह Esse क। आपनखना वे विखी है को यह सा Kapांव symptom 10 kya यहा एव वाला इनक्ती अ हाई है आओंग वाला है ननेक्स्त और क्मसर से तो 21 थीर क्या है स्मैई 139 नहीं है ओके उसके अलवा आच्छा तो लेक काम करो अब मुझे बता दो मुझे रखता सारे वराइटी करो होगी यह जो समरी है न एक बार फटा-फट जल्दी से बता दो यह आप मुझे बता हो यह वराइन से से स्टी कैसे निकलता जल्दी बता दो अधिक्स प्रबाइबी एक प्रेंटी एकस प्रेंगा फिर आएगा हो एकस बार आजाएगा एकस बार कोलंब बना देंगे एक्सर माइनस एकस बार का स्क्वेर हैं फिर फ्री क expensive और वेरियस आगा स्कोरोट इस डिए यह मुझे प्र het is HTC cos मांक्स है बोले आप 50 यह चारीस तो किए चारीस जो सटन्टी है इसलिए जो सटन्टी होता है वह हमेशा जो सी एफटी आता उससे वह मल्टिप्ला होता है अगर दस लाग आने वाले पर 0.9 अपका सटन्टी है तो आप 10 लाग नहीं लेंगे 9 लाग लेंगे अगर 5 लाग है और certainty अपकी 0.5 है तो 5 लाग लेंगे के नहीं लाग लेंगे certainty में आप वही लेता है जो short shot आपको आने वाले है और इसके उसका discounting vector भी risk free हो रहता है ठीक है यह बता तो sensitivity गया है हर चीज़ adverse करके देखो हर नहीं नहीं हर चीज़ adverse करो देखो कि किसके adverse में सबसे आद आप परभावित हो रहे हो अगर भी दाना discounting vector or sales वाला सबको 5-5% से कम करो और देखो किसके 5% का impact आपके उपर सरवाधिक हो रहा है और जिसके उपर कम हो रहा है बोलेंगे यह इतना नहीं और जिसके उपर जादा रहा हो रहा है वो sensitive बहुत और उसके last में क्या लिखा है हो गया तो हाँ यह scenario है तो तीनों तरी NPV निकाला पर तीनों तरीके से निकाला लो तो इसमें इतने डाइब बता तो कितन डाइब के questions साते इसमें एक है आपके पास NPV वाला risk-adjusted वाला फिर वो अपना standard deviation आला variances वाला sensitivity वाला certainty equivalent वाला और वो scenario worst based यह chapter अगर यह दो पेज भी पढ़ लिया ना अपने यह chapter में घुमा फिरा के वो ही पूछा है इसमें यह पांच मांग तो मनला मिलना ही मिलना है अगर मैं आपसे आज पूछू investment decision जो चाप्टर है उसके अललग variety के questions बोलो जो मैं बोल रहा हूँ PI कैसा निकालेंगे present value of inflow upon present value of NPV present value of inflow निकालो outflow minus कर दो पर NPV निकालने के चार कॉलम कौन से year CFAT discount director DCFAT बराबर बोल रहा हूँ MIRR में क्या करते हैं आप हर साल में आने वोला पैसा वापस reinvest करते हैं और चेक करते हैं इतना लगाए तो और पाच्छे सल के एंड में कितना मिलेगा और वो 9% और या if you remember आप को यहाते हैं हम लोग payback कैसे निकालते हैं payback में percentage आते हैं कि पिरेड आता है और payback के दो type कौन से कौन से एक payback होता है और एक discounted payback होता है discounted payback में आप discounting factor से करते हो IRR कैसे निकालते हैं एक negative में और एक positive में और दोनों को देखते हैं 0 समझ किया ना एक ऐसा discounted factor चाहापे आपका NPV 0 आता है और एक point ask के अंदर कौनसा question है divisible, indivisible divisible में आप क्या कर सकते हो टुकड़े भी ले सकते हो और individual में तो आपने divisible से भी निकाल सकते है और indivisible से भी निकाल सकते है यह तो clear है पर वो जब ranking आती है आपके आसमे एक लाग 20,000 है 5 और 2 लाग लगते है तो ranking NPP के लगेगी के PI के लगेगी? हाँ वो clarity होना चाहिए उसके बाद में अगर मैं बात करता हूँ आज हमने replacement होना question देगा वो एक बाद देखले नहीं होना question था कुछ नहीं मतला आप समझ के नहीं क्या करना था तो यह हो गया उसके पहले आज हमने leverage किया तो leverage के तीन concept है DOL, DFL, DCI और उसका income statement निकालना पड़ता है sales minus variable cost contribution minus fixed cost EBIT minus इंट्रेस तो आज गहाँ EBT tax गहाँ EAT divided by number of तो आपका EPS आता है यह बहुत easy है वो पूर अचाप 3 easy हो जाता है DOL, DFL, DCI और उसके आज हमने आज cost of capital देखा उसमें KD आता है KP, KR, K और सबके formulas हमने देखे उसमें दो टाइज देखे वैक वैक, बुक value, market value, कहाँ पे return earning नहीं होता कहाँ पे होता है, और कहाँ पे कहाँ पे हम लोग market value लेते है market value, book value में जो book में वो लेते है, तो यह तो वैसी ही है आप पता तो वैक का format का है source, amount waiter, rate यह तो बहुत easy है तो अभी दोस्तों इसके ठीक बात, अभी हम लोग without any break, हम लोग start करें capital structure start करें amazing तरीके से rock से पढ़ाय हुआ capital structure करेंगे capital structure करेंगे और उसके आद में source of finance करेंगे, फिर यह lecture यहाँ खतम होगा, कल का lecture हम लोग ले रहे है कल यह remaining में सब को पूरा खतम करना चाहता हूँ, और में time उसका आपको वहाँ पर डालता हूँ, मैम और हम एड्जस्ट करके बता देंगे, मैं कब लेरा और वह कब लेरा overlapping नहीं करेंगे पर मुझे लगता 2-4 आप कर सकते है और बहुत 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 नहीं तरह किसा अभी इसके ठीक प्रिवेस बैस करेंगे, पर वो कर लो, वो फ्लो में हो जाएगा क्या बोलते है है ना, मुझे अर्जंट जाना पड़ रहा है मेरी जो भावी वह सीरियस से लब उनमें, ICU में है उनका कोई तो रिपोर्ट है, मुझे जाना पड़ेगा ओके डन, I'll see you I'll see you tomorrow, okay Ruby hospital में admitted है वो, वहाँ जाना है मुझे ठीक है ओके डन चालू कर दे बाई और जो इंपोर्टन थे ना अपने points, points वो highlighted वाद सोने से पहले देख लेंगे आप मतरो मतरो आपके सामने स्क्रीन पे यह तोड़ा सा आवाज क्लियर कर दोड़ा सा बढ़ा था क्या होता क्या मेरी आवाज यह इसे होगी दोस्तो आपके सामने आ रहा है capital structure the second last chapter from FM यह आपके सामने है दोस्तो अलग-अलग चीज़ों को देखा बहुत सारे तेरी को देखा दोस्तो अभी बहुत सारे तेरी आपके सामने दोस्तो यह नहीं traditional approach NOI approach and Modi Millinger approach ऐसे अलग-अलग approaches आपके सामने है सबसे पहले स्क्रीन पे आपके सामने आ रही है NIA approach NIA NIA approach दोस्तो आपने class में आपने ऐसे ऐसे किया था कैसे होता है in general by default KD की price कम होती है KD महेंगा होता है KD 10% का होता है और KD वैसे debenture 10 का भी होके 7 का हो जाता है याने कि आपके debenture की संक्या equity से बर जाती है तो आपका KO डाउन हो जाता है बताओ क्यों because सस्ते वाली चीजे 7% वाली जब आपके पास में ज़्यादा होगी तो आपके पास में जब debenture या date ज़्यादा हो जाते है तो बोलो नीचे क्या जाता है KO बड़ा बड़े ये कुण से approach कहता है Nije दोस्तो आप traditional theory की बात करेंगे traditional theory कहता है ये सब मुझको भी तुम lift करा दें तीनों भी lift करेंगे देखो जब टीनों को तीनों भी lift करेंगे क्योंकि एक समय आता है जी है एक समय आता है कि जिन्दगी में आपकी जो केड़ी की प्राइज है वो जो केड़ी की प्राइज है वो आपकी बढ़ने लग जाती है because आप जदा लिवर्ड पाए जाते हो बैंक आपको कहती है ये traditional approach है कि देखो आपको लगता है कि आप जदा debenture का इस्तमाल करोगे आपको लगता केड़ नीचे जाना चाहिए पर स्क्रीन पर देखो कि केड़ नीचे नहीं जा रहा है क्योंकि आपकी बार हो क्या रहा है एक सर्टेन समय तक आपका जो debenture या फिर डेड़ बढ़ने से आपका केड़ी जो घटा है उसके सापका केड़ नीचे जाते हो दिखता है बड़ इन दर लॉंगर रन क्या होता है जो बैंक आपको अब 20 तक भी पहुँच जाएंगे यानि कि क्या बढ़ रहा है अरे स्क्रीन पर देखो ना क्या बढ़ रहा है आपका केड़ी बढ़ रहा है और केड़ी बढ़ने से क्या होता है आपका क्या बढ़ जाता है फिर एक सवाल उट रहा है सर केड़ी बढ़ रहा है तो यहाँ पर केड़ी बढ़ रहा है बिकाज दोस्तों जो लोग आपको शेर्स में आपके कमपनी में इन्वेस्ट कर रहा है वो आपके company को क्या लगते हैं बताओ बच्चो आपकी company लिवर्ड लगती तो पहले ध्यांसर सुनना आपके company ने loan जागा लिया बोलो लिया तो बैंग ने आपका KD का याने की interest rate बढ़ा दिया तो आपका D उपर गया अब क्या हो आपने भहुत loan लिया तो क्या होता उसके अ यह आई पी उलाते तो लोग बोलते है तू बहूत ही लिवर्ड है जैसे तू आड़ानी है यह आड़ानी का सेम केस है तू आड़ानी है क्योंकि तेरे ऊपर लिवर्ड बहुत है तो यह पस्में dead बहुत है तेरे company में लगाने से में कुछ-कुछ होता है हम क्या करेंगे हम इसे केई बहुत मांगेंगे थे लोग दोस्तों केडी बढ़ता तो केई भी बढ़ जाता है एस पर ट्राइशनल अब केडी बढ़ रहा है केई बढ़ रहा तो केई बहुतों बढ़ना ही है या निए आपका वैक बढ़ना है है गाइस बाजू में यह कौन सा अप्रोश था ट्रेडिस्टल अब हम लोग नौई क्यों नौई है यह नौई में क्या बोलता है यह नौई अलग चीज है यह देखो ना क्या बोल रहा है क्या बोल रहा है का मैं समझ माज नहीं पर रहा है इसको क्या है है हो किया बोल रहा है है जितना आप आपके धंदे में ये क्या जितना आप आपके धंदे में डोडेर्ड्न का प्रमान बढ़ा रहे हो तो I actually the Day Day बढ़े रहेगा तो आपका क्यों नीचे जाना चाहिए जैसा पहले में हुआ था तो कुछ समय तक ऐसे वह जब आपने डेट बना को क्यों नीचे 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 विगाउस आपका डेट सस्ता आता है पर लोगों को लगा आपका डेट बढ़ रहा है कंपनी की रिस्क बढ़ रही है तो जितना डेट के वज़े से नीचे गया लोगों ने केई उतना बढ़ा है देखो यह ऐसा ऐसा जा रहा है एक नीचे एक उपर जा रहा है तो डेट के वज़े से जितना नीचे गया उतना ए यह उपर गया तो आपका ओ बीच में आ गया नहीं समझ के अरे पहले में क्या बोलाता है बाइ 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 जी या अरे पलट अरे बाइ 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 जी या दोस्तों यह जो कौशप्ट ना इसमें देख के लगता है कि D K से हम लोग नीचे जाएंगे जरूर पर फिर भी के वैंफका नीचे जाता है जैसे की 1 में जाता है दिख रहा था यह क्या तेरी यह क्या बोलता है यह हैं नौई नौई क्या बोलता है आप जब डेट ले तो जैसे आजकल अड़ानी बहुत डेट ले रहा है तो आप जब जितने डेट की वज़ा से उसका जो cost of date जो कम हो रहा है तो के O नीचे तो O भी नीचे होना चाहिए पर O नीचे नहीं जा रहा है यह तीनों भी तेरी है यह आप तीनों के logic मैंने आपको बता दिये अगर आप YouTube पे देखे तो इसको दो बार revenge कर ले ना एक बार समझ ना मैंने समझ पढ़ा दिये अब आगे MM approach की बात करे MM approach क्या बोलते चाप्टर का नाम क्या है बताओ ओ बोलता है देट और equity के combination is called as capital structure आपकी organization के liability set में date और equity का प्रमान कितना है हो सकता है 40-60 हो 40-60 equity हो हो सकता 20-80 हो हो सकता 50-50 हो सकता 80-20 हो अरे बोलो यार इस ही को कहते है debt equity इस ही को कहते है capital structure capital structure chapter is nothing but the combination of date equity आपकी organization में इतना अच्छा date equity का combination हो रना चाहिए देखो organization को 100 करोर चाहिए इसको लाने के 10-90 का भी रिशो हो सकता है 50-50 का भी हो सकता है 80-20 का अच्छा और बूरा डिपेंड करता है company को कहां पे ज़्यादा कामियाभी मिली कहां पे cost उसकी कमा रही है बोलो भाई date सस्ता है इसका मतलब डेटी लेंगे ऐसा नहीं होता है अगर डेटी सस्ता होता है तो मुके शांबनी तो पूरा date लेके बताओ जितना अडानी है अडानी का कर रहा है अगर देट नाइंटी परसंट टेन परसंट एक्विटी आए पी जादा नहीं ले रहा है आए पी में थोड़ा दोड़ा दिता है बाक्य पूरा डेट से भर रहा है इसने आज तक मैंने अडानी में पैसे लगाया नहीं वास तक दर्द हो रहा है मुझे लिए युकि वो बहुत रिस्की बेट है और कब बस्तों बटन एशवात रहा है यह अगला इसकेन दोने वालर है पता नहीं मैं गलत बोल रहा हूंगा वीगुस्में डेट हौजाता है कर्लैंस में एसका नहीं एसा नहीं है लैंस में तोड़ा डेट यह उसके काटां तो उसने जो World इससारेज करना था तो उसने लोन से बैंक से जाता पहीसाने लिए उसने मार्केट में ईप्यों से पैसे उटा है तो कैसा बैलन्स company तो डूबेगा जल्दी नहीं बोलो है यह आडानी कहना बहुत लिवड है किता लोन है उसके पास उसको बोल रहे दोला कोड़ से उसको बोल रहे काम कर तू आई प्यों में जाता करना है मैं को मेरे कंपनी के शेर्स को डाइलूट नहीं करना है इक्विटी डाइलूट नहीं करना मुझे पैसा पैसा उसको भी चाहिए अब उसको एसी सी जाहिए था उसको अमभूज जाता है उस पूरा देट से मैं लोन ले लेके पर कंपनी करिकता है तो आज बैंक भी उसको टेंशन नहीं देना के नहीं देना बिकाउस अकर बंद हो अभी 9000 करोड में अपना जो किंग फिशर का उनर है माले है उन 9000 करोड लेके बाके लंडन में गया था अभी तो 2,00,000 करोड है यह कहां भागेंगा यह स्पेस में जाएंगा उपर यह मार्स पे जाएंगा चाहेगा जाएगा जाएगा बड़ एनिवेस अपन जो बोड़ कर रहे हो सकता है वो इतना होशार है इपारा नाइन जो आपन समझ नहीं पार है अपन गहीं सकते सिर अब declar की बात कर रहो इस परीस्टे चेट में अभी तक बहुत गाड़ीश ही जवर कि खिंगे कंब किस सकते हैं कि जा बोलते तो है कि ब्रेक मत करो अभी दोस्तों निया अप्रोच का पहला कोशन आपके सामने अब फॉल्वाइंग डेटा रेलेट्स टो फॉर फॉर फॉरम्स एबीसीड़ी ईबी आइट दो लाक अबीएट थीन लाक अबी आइट पांच लाक अबीएट छे लाक बोलो है बोलो भाई इंट्रेस्ट ट्वेंटी सिस्टी यह का है फॉर्म्स अलालग तभी कम नहीं है और उनका इंट्रेस्ट भी अलालग है और एक्विटिक अप्लेशन ने के के ही उनका बारा परसें शोला परसें ऐसा के ही है उनका आप मुझे बता हो, डिट्रामेंन लगवाल्यू वालयू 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 यहाववड वि़कुटिक भाई देगो मुझा एसा लग रहा है कि अब आपका बैटर्य डाउन हो गया है आपको थोड़ा सबीद आप घर जाईए इस लेक्शर को बाद म जो लोग YouTube पे भी आपने आपको तुछा सा टायड मैसुस कर रहे होंगे, आप नहीं पर आप निजी ब्रेक ले सकते हों, क्योंकि अपने को लिंक नहीं टोड़ना है, आपको मैं इतना ही बोलना चाहूंगा आपको, आपको दर्द हो रहा है बाद में देखो, पर ऐसा नहीं पढ़ाता हूं जिसको अगर पढ़ रहे हो तो तो देहन दीजिए, तो टाइम वेस्ट मत कर रहा है, ऐसा मेरा बोलना है, आजूमिंग यहां पर यहां पर लिगा रहा है, डेट कर दस परसेंट है, आप मुझे बाल्यों डेट कितना हैंगा, शिर्फ एका बताओ बाकी मन अरे बैसार का तो इंट्रेस्ट है ना, तो दो लाख रुप देट से ले लिया है, चलो यह बात भी सही है, डेटरमाइन यह हो गया, बोलते वैल्यों अपर वैल्यों इक्विटी निकालना ज़रूरी है, तो आपने वैल्यों डेट निकालना पड़ेगा, तो वैल्यों पंदरा लाग आता है, तो युकि एक्विटी वाले का बोल रहे है, हमको जो मिल रहा है वो हमें 12 टके जैसा लगता है, तो उनको मिल रहा किता है, दो लाग नहीं, एक लग असी मिल रहा भी को से इंट्रेस्ट में तो मैनस करना पड़ेगा, तो कितना हो अउस्का वैल्यो गई गया है। संट्रा लग का वैलुष्टल पूरे कंपना चोलीक बन्राबर है। देख पर सहल कंपनी का वैलुष्टलन है। वह पूछ क्या रहा है। रेके एक एक सवाल पूछताहू उचुछ यहां है। उनका वैग भी बताओ, सिंपल है ना, डेट और एक्विटी का वालुईशन किता है 17 लाग, उसके लिए कमाई कितनी करी, 2 लाग, अरे, EBIT 2 लाग है ना, टैक्सेस नहीं है, पर अगर टैक्सेस होते हैं, तो यह फॉर्मला नहीं चलता, फिर वो EBIT नहीं चलता, आपको प्लस इंट्रस करना है, सही पकड़े है, मैंको पूरा समझ में आरा, आपको बता नहीं, यह EBIT कितना है 2 लाग, दो लाग किसके लिए कमाए, देट और रिक्विडिक है, तो देट और रिक्विडिक के संग्या कि इतनी 17 लाग, तो 2 अपॉन 17, यानि कि क्या हुआ, कमपनी का वायलूइशन इतना, 11 अच्छे, इसा क्लिर गाइस, इसी तरह से अगर आप कॉलम 2 को करके दिए, तो मुझे खुशी हो जाएंगी, बी का करके बताओ, बागी छोड़ दो, अच्छा, बी में बताओ, बच्छो, कमपनी का इंट्रेस्ट कितना है, तो 60,000 को 16%, 60,000 को किते पसंट जैसा लग रहा है, 10%, यानि की 6,000,000 डेट की वैल्यू है, 6,000,000 डेट की वैल्यू है, अब आप बताओ, EBIT कितना है, उसमें से इंट्रेस्ट कितना गया, तो 2,40,000 जो है, शेरोल्डर को मिलेंगे, उनको वो 16% जैसे लगते, तो 240 अपन 16%, तो 15,000 और 6,000, तो कमपनी का वालिशन ट्वेंटिव, देख आप EBIT कितना है, 3,00,000, तो 3,00,000, अपन 21,00, तो 3,00,000, तो 3,00,000, तो 3,00,000, तो 14,00, तो 14,00, तो तीक, आगे जाएंगे आप क्वेशन नमबर 2 के और, I think मैं आगे बढ़ सकता हूं, एक बताओ, इस क्वेशन में वैल्यू क्यों निकालना था रहे, ये वैल्यूशन क्य लेंगे, और देखेंगे कौन से date equity structure में आपका value ज्यादा बैठता है, जिस case में आपका ज्यादा value बैठता है, तो समझ जाना वो आपके लिए structure अच्छा है, तो आपका स्वाल है, ये capital structure chapter है, date और equity का अपनेशन है, ऐसा क्यों कर रहे है, काई को value निकाल रहे, आरे बाए, ऐसे date equity structure जिसमें value सबसे, तो समझ जाना वो date equity structure आपके लिए अच्छा है, इस चाप्टर में value निकालते है, वरना अच्छा बूरा कैसे समझेगा, और अच्छा बूरे के परक निकले और एक तरीका है, EPS, अगर आपके company का, मालो एक ही company, उसने चार अलग ताप के date equity लिए किसने 20-80 लिया है, किसने 50-50 लिया है, किसने 80-20 लिया है, आप क्या करेंगे, सबका तीनों का EPS निकालेंगे, जिसके वज़े से आपका EPS सबसे अच्छा है, तो समझ जाना वो date equity structure आपके लिए अच्छा है, समझ जाना होगा, आगे, optimal capital structure, अब देखना, आरेश टी लिमि और क्या नहीं है, with the capitalization rate, कितना है, यहने के ही 16% होगे, बीस लाक रुपे लगाए है, और 16%, तीन लाक बीस होगे हैं, और 16%, तीन लाक बीस होगे हैं, क्या होगा, पैट आएगा, पैट आएगा, पर पुरा पढ़ ले थे एक बार, the companies are contemplating to redeem, a part of capital, यहने को equity काम करके date लेन है, दिवाने लोग है, equity कम कर रहे, date लेंगे, यहने date लेके, equity buyback करेंगे, जो भी है, यहने पहले कितना है, 100%, आप क्या करेंगे, तो पहले अनलीवर्ट है, अब लीवर्ट बनने जाए, the company has two options to raise date, एक तो तीस तक का date लेंगे, तो पजह तक है, पुरा कितना फंडिंग है बीस लाग, तो बेक तो छे लाग लेंगे, तो दस लाग लेंगे, तो आपके यहसमें चार कॉलम बन जाएंगे, particular, present, propose के दो कॉलम, दिखो यहांसे, दिख रहा है, यह आपका zero date, एक 30% date, बराबर है, दिखो date यहां पे नील है, इधा देखो स्क्रीन पे, यह 6 लाग, टो इधर interest, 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 interest के तो इधर, 6 लाग जाए का और, यहां चूँक्या interest के rate के चल रहे है, दिखो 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 देखो, तो 6 लाग का 10 टका 60 जाए, इधर इसका 10 लाग का 10 लाग, एक लाग, बाराब टके है का, बैपढ लेता हूं, पढ़ता हूं, मैंने पढ़ा जाए, ओग और तीस बरशन अगर लिया, तो 10 टका है, और अगर आपने 50 टका लेता है, तो 12 टका, ऐसे लिखा है यहां पर, मैं नहीं बोड रहा हूं, और जब 30 टके लेता हूं, तो company बहुत लिवर्ड कम लगती है, तो इसने 17 टके लोग के ही उम्मिद करते हैं, पर 50 टके जब डेट आपने 30 टके वाली की बात करेंगे, इधर मेरे आखों में देखें, तो 6 लाग एड हो गए, आप ऐसे समय पे आपका वैल्यू अफ इक्विटी कैसे निकालेंगे, इधर देखो ना, यह आपने, यह आपका 3 लाग चालीस आरा रहा था, वैसे 4 लाग EBIT, ऊपर दिया है, मै इतनी वैल्यू एक्विटी की, तो 20 लाग इसके और 6 लाग किसके, तो कंपने का वैल्यूशन किता हो, तो यह हो गया, 26 लाग रुपे वैल्यूशन, बराबर है, पर बाजु आलेगा देखो, पचास ठक्के वाले के साथ में, अब देखना मता है, देखना मता आंसर, इधर देखो, अब कितना है, पचास ठक्के आने के 10 लाग, तो 10 लाग डेट का वैल्यूशन है, पर यह इंट्रेस्ट बढ़ने के चक्कर में, अपना जो पैट है, वो पैट किता हो रहा है, अब 280 लोगो 20 परसंट जैसा लग रहा है, तो 280 अपन 20 परसंट, तो यह 14 लैक्स प्लस 10 लाग, कितना हो रहा है, तो यहाँ पर 24 लाग, तो बताओ बच्चों 26 और 24 में ज़्यादा को है, तो यह कौन सा बोडल अब के लिए अच्छा है, याने कंपन ने 30 परसंट डेट लेवाला लेना चाहिए, यार बहुत एजी है, एक बहुत दिमाग में, value of company is equal to value of debt, value of equity, पर वो value of equity वो नहीं होती है, कौन सी जो पहले वाली होती है, वो जो नहीं निकलती वो value होती है, कैसे नहीं नहीं रुको, मैं आपको दाओ, आप बोलेंगा, और बीस लाग चाहिता है, चे लाग का डेट होगा है, तो डेट के ता डेट शे लाग, और एक्वित चौदा ल value of equity आता, नहीं तो कुछ लोग क्या करेंगे, 6 लाग का डेट है, और किता चाहिता, 20 लाग ना, 14 लाग का, पिर आपके इसाब से तो हर जगा पे 20-20-20 का वैलुएशन आना चाहिए, तो मुझे लगता है, वो गलत है, हम जो अब ही कर रहे थे, वो सही है, अभी मैं तीसरे कुछन भी जाना चाहता हूँ, सब सही चल रहा है, नहीं मैं बोलना चाहता हूँ, if you allow me, if you allow me, can I take the next question, noi approach, हम लोग कुछ अप्टर कर रहे है, capital structure, alpha limited, don't talk guys, alpha limited and beta limited are identical, except what, याने कि सोचो, दोनों company का EBIT सेम ही है, जब company का identical कहते हैं, तो मतलब दोनों का EBIT सेम होता है, पर दोनों का क्या अलग है, date equity structure अलग है, alpha limited 50% date, 50% equity, whereas beta 28, all percentage अलग है, the borrowing rate of both the companies, 8% in no tax world, यहने कि KD का rate उनका 8 टक्का है, capital markets are assumed to be perfect, ठीक हो जाना दो, अब यह इफ यूओन होगरा जो भी उसके निचा आता हो, यहां पर लिखा है, and the overall capillation किता है, इसका, पढ़ता हो, if you own 2% of the shares of alpha, what is your return, if the company has EBIT, operating income अद़ तीन साथ है, and the overall capillation rate is 80, K-O है, तो आपको यह जवाब देना है, what is your return, what is your return मतलब क्या है, K-E, एक बात बता हो, यह question जो बता है, यह क्योंने वैक चाहिए, सुन के लो धान से, पुरा इदर मेरे पास concentration 100% होना चाहिए, क्या चाहिए उनको, क्योंने वैक चाहिए, वैक का कल का फॉर्मिला बता हो, वैक का कल का कॉलम बता हो, source, source, amount, waiter, आप जो हम लोग वैक निकलता हो, वैक दिया हुआ है, तो आठा टक्के निकला हो है, source भी मालूम है, कौन सी source, याने कि उनका amount जंदो पर वेट दिया हुआ है, तो वेट किता हुआ हुआ, पर केड़ी दिया हुआ है, रेट केई का नहीं दिया हुआ है, तो केई को केई लिख देंगे, केई को केई लिख दो, पर केड़ी दिया हुआ है, केड़ी कितना दिया हुआ है, आठ टक्का दिया है, तो आठ ले लेंगे, और KE की टारब Eks लिख देंगे तो जो आख्रिवाला कॉलम है वो मिल जाएक पर वहां पर वाWhenvaq जो निकलना वो दिया हुआ है इसलिये वह जो कियी को 8759 रो निकल जाएक वह इसका अंसर है 가까 अपको समझा नहीं समझा अगर कल का का नहीं समझा तो आज का नहीं समझागा यहां पर वहां पर जो कल कर रहे था ना कर रोव मिट्रेल लिया था वैक निकालना था आज क्या बोल रहा है वैक दिया है तो आगे बीटा लिमेटेड हाज सेम एनवाई एन्हें कि तीन सिक्स्टी उसका भी होंगा ओड़ देंप्ल वहीं बोल रहे है इंप्लाइड के ही किता है अरे तुम लोग क्यों चेंज कर रहे है बराबर के नहीं के वैसे आपको देखो अपने जो चाप्र यूज के ना अभी इसके अलग तरीकों को फॉलो मत करो इस सिंपल तरीका कौन सा काई को टेंशन रहे है इसका अलग फॉर् आपकी वैल्यू सेम आएंगी पर अमने बोल तो दिया इससा दिवीडें चेटर में आपकी वैल्यू सेम रहे थी यहां पी वहीं बॉल ता अपका डेट इकविटी कुछ भी रहन दो आपका वैल्यू सेम रहता ऐसा बोल आब उसने बोलता थी आप उसको प्रूर करना है तो उस ने क्या कए है सुनो वह बोलता लीवड एन अन ल armored लेवर्ड रहने जिस कमपनी के capital structure में debt होता है और unlimited इसके date equities में dead नहीं होता किया नहीं होता पूरा equity होता है अपने तभी तक जितना पूरा लगता देट equity अपना valuation change होता यह बोलता है आहां ऐसा नहीं होता है पर वो प्रूब भी कर रहा है अब आप देखते कैसे पर आप जान लो लिवड कंपनी की वालुएशन हमेशा अनलिवर से जाधा होती है बता हो कैसे हैं? Because लिवड कंपनी is equal to unliber company plus tax benefit जाइर सी बात है वैसे तो अगर tax ना हो tax ना हो लिवड-अनलिवर सेम होगा tax होगा तो लिवड is equal to unliber plus tax benefit Do you get me? Yes, sir. Okay. REAS Limited is an all equity finance company with a market value of 25 lakhs रुपह. क्या बोल रहा है? पुरा के पुरा? अनलिवर्ड में क्या था? अनके वास में 25 lakhs रुपट्ड का रुटाए था. अनलिवर्ड लिगा है ना? All equity. जिने के पुरा? Unleवर्ड. And cost of equity? हाँ तो काता हो गया नाथ इसा के इसको के हो है कैसे मेरे पास पुरा एक्विटी और एक्विटी का 21 परसंट है तो इसका वांता के अभी दोत नहीं रहेगा अधिट नजर आती थी अब देड़ भी पासलाघ रुपे नजर आएंगे अब पांच लाग रुपे उन्होंने पंदरा टक्के से उठाए है हम एन रेट ऑफ टैक्स थर्डी परसेंट है आफ्टर क्यापिटल रिस्ट्रक्चिंग ठीक यह सब लिखा है अब आपका मार्केट वैल्यू कितना अब पहली बात तो उनको लगता है वो 21 पर्शन जैसा है ऐसा किसको लग रहे हैं तो बता पैट किता होगा है कि अरे 25 लाग रुपे लगा रहे ना तो उनको 21 पर्शन नजर आ रहे ना क्या है फाइट 25 ऐसा कब की बात है अधा देखिए कितर लिगा यह आगा ब्रबर का पैट 25 आप बता दू एक सवाल मेरा प्रशन आपसे है जब आपकी कम्पनी अनलीवर थी तो आपकी कम्पनी का वालुशन 25 लाग था पर जब लिवड होगा ना तो लिवर कि अपिज़ एकॉल टू अनलीवर तो तो प्टीस लाग एं प्ल तो पांच लागा देट उड़ाया ना तो पांच लागा तीष्टा का कितना हो रहा है अरे पर वो प्रेजेंट वाली में उत्ता है चाहता ना अब वह आपस मझे उसमें जाने हैं मुझे वह अपने आप में आले दूने अब देड लागा है ने दर सुन ले तो तेरा जो प्रस्ट ने अभी मैं समझा दो सुन ले दैन से यह फॉर्मिला साइए है लिवड की व्यादा के अनलिवड की इसको जो इंट्रेस उसकी पेंदर के डेविट में पढ़ता है ना उसके उसका टैक्स से हो जाए अब बाता देज लाग रुपे से हो रहे हैं देज लाग रुपे कहां जाएंगे पांच लाग पे पांच लाग रुपे का हाहिए पांच लाग रुपे का क्या है इंट्रेशित किता है किता हो रहा है कि सुनन मेरे आखो में देखो इदर एक्चुली यह कहा है ना मॉडुल में ऐसा दीव है कुछ लोग इसको अब जोंभ ने करपा ही बॉडि में ओ डाइजस्ट नहीं हो रहा है क्यों क्यों कि पांच लाग रुपे थोड़ी ना पिंट लिकार डेबिट का इतम है पांच लाग का इंट्रेस्ट डेबिट का इतम है, तो उसके ओपर टैक्स हो ना यह आपको प्रस्ट में समझ रहा हो पर वो भी देड़ लाग की आंसर हैंगा मैं आपको बता रहा हो तो मॉड़िल ने क्या अगरा शॉटकर मा रहा है, मैं आपको लॉंग कर से शॉटकर बताता हूँ फ्यूचर में आप ऐसी करना जो लिखा हुआ है क्योंकि उत्ता टाइम परस्ट मेंत करना है यह सिव आपको दिलासा देने के लिए यह क्लास में इसके उपर डिस्क्रिशन हुआ है पांच लग का पंदरा रग का किता है 75,000 का तीश ठक का यानि किता आपने टैक्स बचा लिए 22,500 यानि कि हर साल किता पैसा बचे आपको एक साल क्या हर साल 22,500 22,500 22,200 22,500 22,500 बचाने के लिए आपको किते पैसे लगाना पड़ेंगे अगर 15,500 का वैलुशन है तो 22,500 डियोलर अगर आपको 22,500 बैंक से कमाना है और 15,500 के इंटे तो बैंक में किते पैस रखना पड़ेंगे तो इसलिए 15,500 एक साल का फाइदा है परिपेच्वल 22,500 कमाना है तो आपको देड़ लाख रुपे बैंक के पास रखना पड़ें यानि 22,500 के फ्यूचर फ्यूचर की प्रेजेंट वैल्यू देड़ लाख है तो अगर आपन वैसा भी यह नोंने क्या गा रहा है यह बहुत अच्छा तरीका है बेढ़ से इसा खाऊ तो ऐसा खाऊ गुमा के खाने के रहा है आप देख लिए कन्हों में कितने खुशी है वह कुशी क्यों दूंड रहाता पता है उसको यहांपे दर्द हो रहाता यह जयपा नहीं यह जयपता नहीं पहले तो प्राइम अफिसी जर्टता है नहीं और जिन लोग को जर्टता है उनको समझते हैं वो इग्णोर करें जा हूंगा बाराबर हो जैसा अंगुष को डाव डिन्या है क्यों उसको लगा है उसमें क्या है पर साड़े बाइस साड़े बाइस साड़े बाइस परपिजूल से होते हैं उसका प्रेजन लुटे लाग है फर्गेट अबाउट इट लाग आ रहा है यह आपकी लिवर्ड की वैलुशन साड़े चब्वीस लाग गॉट इट गाइस क्वेशन देखो मार्केट वैलिव आ गई अनलिवर्ड के समें 25 लाग लिवर्ड के समें साड़े 26 लाग कॉस्ट आफ इक्वीटी कैसे निकालते रहे अले कंपनी ने कितने बैसे कमाए उनका पैड लिया ने किस लाग बच्चीजा अब पांच लाग पच्चीजा रुपे जो उन्होंने कमाई है वो कितने रुपे पे कमाए याने ने सुनो ना आपको समझा नहीं कंपनी का टोटल वैलूशन किता है अरे यार वो तो पहले का इना रहे हो लेकर तुम अब आपने साड़े 26 बोला ना अब साड़े 26 में से पांच क्या गया तो कितना वैलूशन एक्वीटी का है वो वोड़ाइप की कंपनी जब लिवर्ड हो जाती है तो आपकी एक्वीट कि कमाये के नहीं कमाया कैसे है इधर देखिए आपने क्या किया आपने इधर देखिए का पांच पच्चिस तो आपने पहले कमाये थे पर अभी पांच पच्चिस नहीं कमाया आपने दिखो नहीं इसे है क्योंकि क्या हो जाता है आप जब यह क्या कर रहे हो यह आपका यह साड़े साथ लग कैसे आए यह रिवर्स गए भाई क्या होता है ना आपने मैं आप वह ऐसे गया है आपको पता था 21 टका की सबसे पहले आदको क्वेशन की शुरूरात कहा से हुए आपने 25 लाग लगाया थे आपको 21 परसे में जाता है यहने की पूरा कंपनी शरूर्डग लेकिता कमा रहे थी है इता देखो ना पांच लग पचीज़ार टैक्स काटने के बात कमारी थी टैक इक्विटी स्क् millennial कि कम्पणी तो सेम ही सेम है तो साड़े साथ तो पहले भी ए भी टी था लicson फीली था लिए तो लिवर्में भी साड़े साथ हो मैं सा बक्या जो पहले percentless zero टो अभी तो आपने 5 लग का डेट लिया है तो उसका interest minus हुआ फिर उसका tax minus होmee इसलिए आपका जो पैट है वो 472 है अब बता 472 500 divided by 21,50,000 ये है आपका नया केई ये है आपका केई स्क्रीन पे चेक करो ये चाप्टर जो है न जब मैंने पढ़ाना चालू किया था मुझे बड़ा पेज़िद अलग तो यूगि उसमें कुछ तो अलग चीज है पर जब मैंने उसके गहिरायम आप चाप्टर बड़ा अच्छा है अगर उसको समझा तो नहीं संच्छा इस चाप्टर में वह क्या करता है बार बार आपको वैल्यू करता है ओ वैल्यू का क्या वैल्यू तो ओडरी किस पसंदिया ना वापस की कुंप रहा अरे छीचोर वह अनलीवर्ड का दिया था न्यूंकि क्वर्शन क्या ने क्वर्शन अधुरा सा लगता है कि मार्केड वैल्यू क्या तो पूचरा 25 ओर डिया ना कॉस्ट अब इक्विडी ओडिए किस दिया न तो आदमी को लगता है जो ती दिए और निकालना की हो है वो क्या है जो दिए वो अनलिवर्ड की थी तो लिवर्ड आने से याने कि आपने डेट इक्विटी स्ट्रक्टर को चेंज करने से आपका वालेशन एक तो पहले डेट के विए से बढ़ गया और उसके से आपका जो है अभी पैट चेंज हुआ तो आपका के भी चेंज हो गया तो यह चाप्टर समझने में क्या बीफोर अभी सोर्स मालो में डेट इक्विटी वालेशन आपने बनाया ना एक पांच लाग एक साथे किस लाग उसका वेड दाल दो रेट मालो में देखोना है अभी ऐसा मत को रहा है या अभी तो निकाल नहीं एक बच्चा क्या बोड़ रहा है क्या तो वैक निकालने गालने का वैक दिया ना उतो पुला पुरा एक विडिटी जो वह कियो आप अरे वह कियो तब थना जब दिवेंचर नहीं थे आप तो दिवेंचर गुषड दिया ना आपने तो आप क्या है उन्होंने क्या पूछना चाहिए ने को बोलता है आईसे को अमेंड गरने का वाद इस द new value what is a new key what is a new work actual color back nicalo actuality naya back nicalo naya k nicalo yet only word k nicalo okay the question is a dhura select a wadunan actual character bachy te samadha hongi paronese and they ka ndigoh ka yaan pewno heo yeh sabi keya akewa ndagya doos to question number pato arbitrage emm approach yeh to Hardy na karan arjuna bulgy hai kya pya hai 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 dhoso baut hie badeya chal raha hai hai कि चलो बहुत बढ़े हैं बहुत बढ़े हैं खमान दोस्तों करन है और अर्जुन है एम एम अप्रोच ने आपको एक बात समझाई वह बोड़ रहा है कि आपका डेट इक्विटी स्ट्रक्चर चाहे कुछ भी हो जाए अब देखो करन जो है ना यह करन जो है ना करन जो है न आर्जुनपुरा अनलिवर्ड है और करन जो है ओडेट इक्विटी लिए लूंग तम में सेम ही आना है आप कुछ भी कर लो वो कैसे प्रूव करता देखो हां सब लोग देहन से देखिंगे बोलते हैं डेटा रेट इंटू टू कमपनीज बिलॉंग इंटू सेम रिस्क क् आप यहर लें? थाम जो ने कि मतलब क्या मतलब की है? दोनों की रिस्का सेम है तो वह लोग बेवकूफ है क्या? जो एक रूप बीस पैसे का शेर लेंगे यानि की यह करन की वैलुशन centralized二 का परिफौरमन्स अरे विलॉंग इंट तो सेम रिस्क है ना बता आपके बास मैं की करण क competing तेक रुपे 20 वैंक ऑपने तेक रुपे 27 वैंक से नहीं प्र उसनले हैं übrigens का शॉ चाय होगा इमर्मन वाट क्थिश कशेवे सरे ने जहां मुद्यूँ सब को बेज़ बेज भी दू में लोग सब करेंगे ना तो अभी अग्रन को सेल करेंगे और अर्जुन तो आर्जुन का प्राइस बढ़ने लगेंगा तो आर्जुन एक से एक पाच एक दस आएगा और इसका सेल इतना बोड़ा हो रहा है तो यह डाउन आए तो दोनुँ नेच हो जाएंगे तो उसके से क्या वह पता है उसकेस में आर्विटराज खतम हो जाएंगे तो फाइदा इसका देके एक रूपय में मिल रहा था तो लॉंग रन में क्या साबित कर दिया उसने अब अच्छा बताव एक सवाल पुछो यह जो इसका वालेशन एक रूपय है और इसका वालेशन एक बीस रूपय है यहां पर डेट आ है यह बताव इस शुरुवात ही दिनों में इनिशियली बता नहीं क्या बोटा है जान दो मुझा और एक बरस बोल नहीं कुछ करता हूं यह एक बीस क्यों है विकाज जहां पर डेट होता है वापे इंटरेस्ट रेट यहने की कॉस्ट तो इसने लोगों आके शेर की प्राइस अर्जुन की प्राइस क्यों कम थी महें इंगार क्यापिडल था उसका विकाज सारा एक्विड़ी था और लॉंग टम में क्या होता है यह आपको समझा ना तो आपको क्लियर लेट है क्या प्रूव करने की कोशिश की इसने बस यहीं में अप्रोच में लेका इंद लॉंग रन आर्बिट्र जहां पर लिकाई अर्बिट्राज कब ख़तम होता है अर्बिट्राज प्रोसेस विले अंड है कब एंड होगा आगे और उसमें अत्रों सा आगे अंदर प्रोसेस भी दिखा कैसे करते हैं वह आप कर ले ना बहुत इसी है effect of debt funding on the value of equity shares come on concentrate everybody zeta limited is presently finance entirely by equity क्या बोट रहे है पूरा क्या पूरा सो तक्का जो है ने एक्विडे से पूरा अनलिवड है के लिवड है the current market किती उसकी dividend किता कमाता है this level of dividend is expected to generate net cash receipt of what ने ने वो क्या एक question तोड़ा सा मेन आपो class में बताया था actually क्या है ये line पहले होना इप बाद में होना इप अब क्या है ना company के पास में यहाँ पर लिखा है डिविदेंट जो है ना इस लेवल अफ डिविदेंट इस एक्सपेट टो जनरेट अट एक लाग पर इंडिफरेंटली अंद प्रोजेट अद प्रोजेट आ यह देखना अब क्या होता है वो बोल रहा है अब कंपनी के पास 6,00,00 रुपे क्या है जब 100% दिकरता तो उसकी वालुशन कित्ती थी आप कंपनी क्या कर रही है बोलो यार यह कंपनी पांच लाग रुपे अब गुसेड रिन है पांच लाग रुपे क्या कर रही है इसको क्यों क्या है अब लंकि अपन्ट पांच लाग रुपे क्या है तो नहीं क्यों चीजिकल में तो नहीं हतं 있나 य जो में पांच लाग रुपे लगा है एक बांच लागा रुफे लगा रहे हो ना अरे नया जो पांच लाख रूपर लगा रहे हो ना उसके से आपको एक लाख पांच हजार का फाइदा हो रहा है समझा वापास बूलो इस लेवल ओ डिविदेंट इस एक्सपेक्टव जनरेट एक लाख पांच जार मुझे सिफ चेक करने तो क्या-क्या बोल रहा हूं क्योंकि ये थोड़ा सा किसी कैसमें बूक कि इसको पता हो एक मिन बता दो से मैंने वो बुक में लिखवाई था आपको वो चेंज किये के आपने हाँ बस उतना बता दो मैंने क्लास में बताया था बस इसको बस मैं खुदी बोल रहा है क्या बताया था ओके प्रोजेक्ट वुड़ बी फैनास्ट बाए अच्छा सुनो ना यहां पे जो एक लाइन है सुनलो इस यह जो पॉइंट ना इस लेवल अप डिविदेंट का इस लेवा डिविदेंट यह ना कि आप यह जो डिप डिविदेंट ना सुनलो मेरे सापने जो है यह जो पूरा है इलाइट के है ना यह इसके बादा इना चींप अ नौनकर यह सरिफ और सुब्यरियों रेट रेड्थ इसके बाद यह जिए बाकी सब स्यम है मेरे पास गलत है मेरे पास आपके बुक में सही है मतलब बुक में बोल तो आपका जो रॉक्स है आपके बुक में क्या लिखा है यह आ गया न हाँ बस विशायद से मैंने वो रॉक्स में अच्छा कर दिया था बाद में आपके बुक में क्या हुआ बिल्कुल सही है, अच्छा है, ठीक है, रॉक्स में सही है, रॉक्स में सही है, यह भी मेरा रॉक्स है, यह प्रिवियर्स रॉक्स है, बना एक दू लाइन थोड़ी सी अपडेट की थी हमने बाद में, अब चल्ड़ों ठीक हैं, आप इसके उपर विशाय नहीं करते हैं, कितना आपका पुरा के पुरा एक्विटी है, मतलब पहले अन्लिवर्ट था वो लिवर्ड होने जा रहा है, पहले क्या वैलूशन थी उसकी, और उसके उपर कितना मिल रहा था उसको, यह ने कि उसको 20% आउट्पुट मिल रहा था, यहां ते बात क्लियर है, अब वो क्या ले रहा तो 90,000 रुप उसका इंट्रेश आएगा, और उसको उसके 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 एक लाग पांच आर मिल रहा है, यहांनि कि नेट फादर सिर्फ फंद्रा रहा हो रहा है, पांच लाग रुपे लोगों से डेट पे लेके अगर धंदे में लगाएंगा तो 105 मिलेंगे, पर 105 पास उसके पापा के नहीं है, उसको 90 दर लोगा इंट्रेश भी देना पड़ेंगा, तो यहनि कि बेनिफिट तो 15,000 कही हो रहा है, तो पहले शरोडर को कितना फाइदा हो रहा था, आप कितना होंगा, 135 फाइदा होगा, अरे पुराना तो मिलेंगा इतना, पुराना 120 मिल अरे जो उसने कुटा ने यह ने कांड किया ना उसने, उसके वज़े से 1,05,000 का फाइदा नहीं हो रहा है, केवल 15 का हो रहा है, तो पहलो गाला कितना था, एक बीस, अब कितना होआ, तो पुरा मिला कितना होआ, एदे को 135 लिखा होआ, बराबर है, अब ये 135 में अगला बो यह ने कि जो संक्या आ रही है, कितनी 135, जो संक्या, 135 को 21.6% पकड़ो, तो बैसा 21.6 डिवेड करो, तो वैलुशन कितने हो जाएंगे आपकी 6 पकड़ाते हैं, तो पहले लोग आपको 6 लाक में पकड़ते थे, अब आपकी कीमत सवाच्छे लाक में पकड़ते थे, अब आ आपकी हो गए, प्रूद अब आपकी इस नॉट अफेक्टर बाइ गीरिंग, ए दो क्या दिखा, वैक देख लो, कैसे है 21%? पहले कितना था? 6 लाक पे, 6 लाक पे आप एक 20 कमा रहे थे, तो 20 टक के कमा रहे थे, 20 टक के वैक था, क्यूंकि आपका समय से केई था और के 20 परसंट था, अभी के 21.6 हुआ जरूर, पर आपको सस्ता वाला डेट भी तो मिला है, तो इसलिए यह इधर बढ़ गए, इधर से कम हो गया, तो आपका अल्टिमेंटली 20 परसंट हो गया, अरे कुछ नहीं हो बढ़ रहा है, नए वाले का वैक निकार और बताओ कि नए और पुराना का वैक से में अलगा है, तो पुराने का 20 परसंट कैसा था, आपने 6 लाक लगा थे, अरे क्या 6 लाक और उसके ओपर एक 20 मिल रहा था तो 6 पर 20 मिल रहा था सही, पहले एक वीडी था, तो 20 परसंट, आप तो डेट लेकी भी 20 परसंट, यानि कि आपने क्या प्रूव किया दोनों का, नेक्स्ट क्वेश्ट, फाइनांस, बिल्कुल सही बोल रहा है, अगर यहां पे एक बात, सुनो एक बात, एक मिनिट सुन ल लो, आप सुनेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगे है, mm के मुताबिक, लिवर्ड और अनलिवर्ड की वैलुएशन सेम हो जाती, उनका वैक सेम हो जाता, अगर टैक्स नहीं होता, तो इसलिए वहां पे 20 बिस दोनों का आ रहा है, अगर उसका वो सेम हो, अगर टैक्स हो अगर आप को जाता तो क्या होता, लिवर्ड इस इकोल टू अनलिवर्ड प्लस, इस केस में दोनों सेम क्यों आ रहे है हालागि कि लिवर्ड एक अनलिवर्ड है, यहां पर लिगा ना टैक्स नहीं है, आगे बढ़ेंगे, आप कुछ नहीं बता है कि यह तो इससे जैसा जं लोगे और तीनों भी तरीके से आप EPS EPS निगा लो और फिर बताओ सबसे अच्छे EPS किसमें आता तो जिसका अच्छा सबसे EPS आता कि अच्छा एधेको क्वेश्चन मत पड़ो आप क्वेश्चन मत पड़ों मेट आंसर देखो एधेको यहां पे क्या लिगा है किते आपको चाहिए पैसे और तो आपके इसमें क्या है यह 545 है यह 20 यह कौश्टन में गीवन है और टाइम वेश मत करो यार आप क्या होाना यह आपको नमबर बिश्टी को बाजू में रखेंगा आपका लिए तीनों का सेम क्यों आए ना अरे कंपनी में डिफरेंस नहीं है तो सेम ही इना भाई कंपवनीं 107-1008 107 परshire Critie स्मस्धेट्वाश स्मेशिके On Ouch रिंट्रेस्ट की नियरे ऐखिरन धी वालच होँगा, तुकि तीनों करो देट इंटइक्विड, इन इसलेछ इन है नित्रेस्ट आपकsome Never रिस्पेक्टिव टैक्स मैनस होगा फिर उसके बाद में क्या होगा फिर वो जो भी पैट आएगा डिवेडबर नंबर शेर से कर लो तीनों का EPS अलगा है कौन तर से लिग करेंगे क्यों वाला इस क्वेश्चन में ये सबसे चबरी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कही क्योंकि अच्छा है ना हो आपको EPS तक बोजना देगना EPS किसका अच्छा था क्या बोलते हैं लास्ट क्वेश्चन गाईस इंडिफ्रेंस पॉइंट एक ऐसा EBIT है जहां पे इर्रेस्पेक्ट्याव डेट इक्वेश्ट्रक्चर आपका सेम आता सेम जीरो ने आता सेम आत यह BEP नहीं है यह इंडिफ्रेंस पॉइंट इंडिफ्रेंस याने की डशन में इंडिफ्रेंस वेदर यू नेक 20-80 और 80-20 और 50-50 इंडिफ्रेंस पॉइंट एक ऐसा EBIT है ऐसा सपनों का EBIT है जहां पे आपका डेट इक्वीटी यह रहे क्या और है क्या यह त्वेंट इटी रहे यह 50 रहे उससे आपका EPS अम आता EPS सी करो क्या लिखाया इसको बता है क्या करते हो EPS इसका EBIT एक समान थे और इसको नीचे इचान यह रिटलेच रगी जाते है और बाद मनें दोनों कहाई से एंसा सगर गजेता है कि रीकल के अधिश यह बहुट इस में जाए इसका में एक मिड्राइसमा दोल्य एक साने थे रहेड़ी इसका फोन तो है तो आप अठी के आप अच्छह है और बश्म एक्वीटी न तो इसमें से इंट्रेस मैनसे। इसमें से नहीं होगा। इसमें से पीडी मैनसे उगा। इसमें से नहीं गा। तो इधर से टाक्स मैनस ओगा, इधर से बीडी मैनस ओग यह सिप कंटने। नहीं यहां पे इन्होंने question कि अच्छा कुछ भी एक चीज नहीं देंगे और धून सकते अब बोलेंगे आप से इसका PD कैसे नहीं गालेगा एक काम करो इसको एक कर लो PD को एक्समान लो फिर divided by number 6 से उनका EPS आथा तो दोनों EPS को सामने सामने कर दो फिर बोलें यह equal to की हुआ क्योंकि यह indifference वाला EBIT है अब एक बार निकल के आजाएगा अक्सर क्या करते हैं इंडिफरेंस देते नहीं वह इंडिफरेंस को एक समानते हैं वो बलकिएजी होता यह तोड़ा सा डिफिकल्ट क्यों लग रहा होगा यह भी डिफिकल्ट नहीं लग रहा है वापस से इंडिफरेंस क्वेश्टन है दोस्तों और दोस्तों इतना एक बतातो और सुनो ना बच्चों आपको मुझसे बात करना ही बढ़ेंगी सुनो ना फाइनांशल बीपी एक ऐसा एबीटी होता है बीपी ब्रेक इवन पॉइंट एक ऐसा एबीटी होता है जहां पर आपका वो जीरो आता है याने कि शेरोडर के लिए कुछ बचता नहीं एपीएस जिसका जीरो आएगा उसको बोलते है बीपी हम उतना इच कमाएंगे कि जितना की आपका इंट्रेस्ट या जो भी फिक्स्ट अमॉंट देना है हम उससे जाने कि शेरोडर के लिए कुछ भी नहीं बच्चेगा बीपी पॉइंट की ऊपर जब आप कमाने लगते होता है वह समझ देना शेरोडर को मिलना चालो हो जाता है तो दोस्तों कैसे होता ना इनके पास में ऐसे से अलग टाइप के है पी वाले प्रपॉसल में सो टक का एकुटी है क्यों में 55 से एकुटी डेट और यहां पर आर में 500 और यह प्रेफरेंस है बराबर है और इनोंने सब कुछ दिया हो है यहां पर टूटल इन्वेश्मेंट डूब रेसकिता है 40,00 इसका EBIT कितना रहे है कौन से option के लिए P के लिए Q के लिए R के लिए तीनों के लिए तोटल इंवेश्मेंट भी रेस किता है याने पहले वाले में 40 लाग पुरा एकुड़े से दुस्रे वाले में 20-20 लाग किस्रों में 20-20 लाग और एकुड़ी शेयर किती वैल्यू है और प्रीम्यम किता है याने 20 रुपे का तो पहले वाले में आप वो कितने शेयर्स लगते चालिस लाग डिवड़ेबर 20 किता दा हूं है कि टूलएक सेकेंड वाले में यहने की 20 लैक्स अपॉन 20 लैक्स समझ गया नहीं अचे सर अपने क्यों निकाला अब इता घिरों मते आ एप आगे इस निकालने के लिए नंबर शेर्स लिगता है तो इस नंबर शेर्स लिखना जरूँ है आगे टैक्सट किता दिया है और केड़ी और एक अब केड़ी कितना है पचाश टक्का 10 परसंद दिया जरूर है पर केड़ी का एंट्रेस्ट मैंनेस ब्लैकर में 1-2 होता है वो पांच टक्का आएगा और प्रेफरेंस तो केड़ी केपी 10 के दसी रहेगा यह समझाने तो फिर आगे नहीं बढ़ सकते हैं समझा आप क्वेश्चन में क्या लिखा है फ्रॉम्द अबव प्रपोजल आप एक काम करो क्या आप एपेस्टाइंगे किट्टे कॉलम हैंगे है चार कंप्र spear के टैक्तस मॉर्ट थीरों के टैक्स sizi नई मैंनस होगा स्पीक्व में से और आरमें से नहीं हुआ क्योंकि एक जगा पर डेट है पितियों के टैक्स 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 मैनस मैंने क्या बोला आरे हां 18 जो भी बीएट होगा तो एबीएट लिग दिया मैनस इंट्रेस्ट हो गया जाजा पर इंट्रेस्ट अपली के बोले टैक्स सब में से जाएंगा पीडी वहाँ से मैनस होगा जहां पर आर है तो हम लोग कहां पोचेंगे पैट पर याने कि डिस्ट पीपी बताओ यहां पर EPS तक पहुझ गया बोलो इमेजनेशन में पहुझ गया हूंगे भाई पी का इस पी ऑप्शन का मुझा बीएपी बता दो वस क्योंकि छोष कुछ भी नहीं है तो इसका बीएपी जिरो अगर नहीं पर क्यों के लिए कम से कम तो उसको पीस लाक उसको कमाना पड़ेंगे नहीं समझें यहां पर बीएपी लिखा है इसका इसको तो इसका बीएपी जीरो है इसका बीएपी दो लाख है और लास्ट वाले का बीएपी यह पता देना आप आप सबसे जाता हुशार है यहां पर प्रेफरेंस डिविडेंट किता देना उसका पता है दो लाख है नहीं बताओ इसका BEP किता है। 2,00,00 रुपए का प्रेफरेंस योड़ेंगे कि आपका BEP, EBIT किता है। 4,00,00, क्यों? सर, 4,00,00 रुपए कमाएंगे तो प्रेफरेंस योड़ेंगे तो 2,00,00 बचेंगे अगर हमने 2,00,00 कि कमाएं ना, तो 1,00,00 तो मोधी जाएंगे गंड़ेंगे तो लाग देना ना तो लग देने के लिए 4 얘기를 कमाना पड़ेंगे, तो BEP, EBIT चार लग होगा, तो BEP, EBIT चार लग कमाएंगे, दो लग टेक्स जाएंगे, तो लग पीदी देपाएंगे, और अगर दो लग कमाएंगे, तो मोदी जो बलेंगे, एक लग मेरे दो, फिर एक लाग रुपे में क्या देंगेंगे, I think it is done, this chapter is over guys So ladies and gentlemen, this is done, everybody, दोस्तों, यह चाप्टर जो हमने किया है, I think in chapter में, मुझे जितना रिकॉल और हमें आपको कुछ बता रहा हूं, एक क्वेश्टन होता है, M.M. अप्रोच, जिसमें क्या है, लिवर्ड, अनलिवर्ड वो आता है, लिवर्ड is equal to unlimited plus tax, वो सब आता है, इस chapter में एक concept है, इंडिफरंस point, जिसमें क्या बोलते है, एक ऐसा EBIT, जाका यह option, वो option दोनुका है, X लेके खतम कर दो, इस chapter में एक BEP concept है, एक ऐसा EBIT, हम उतना EBIT कमाएंगे, जितना financial cost देना है, उ फिर इस chapter में आपको value निकालने का बोलते हैं, कि पहले का value क्या, तो total value is equal to date का value, इक ही बीड ऐसा musical बोलते हैं, तो वो वाग के पांच column में डालके 10 o दिते हैं, आप आपको के ही निकालने बोलते हैं, अरे बोलो, यार égal लगता है, यह जो दिया हुआ ना questions यह rocks में ऐसे से भारी-बारी questions चुन-चुन के डाले हैं यह पूरा हो जाते है युकि पूरे question भी से की से और नौस तो दिये हुए है तो it covers almost all the questions इस chapter में और एक type है कौन सा date equity structure जाप है जिसका EPS जादा होगा तो यह तो सबसे गिराव question है EPS निकलना आसान है कि difficult है क्या करना वरता EBIT दिली को मैंने से इंटरेश करो मैंने टेस करो मैंने स्पीडी करो जो आथा डिवेडर पे नमबर और शेर्स करो तो अगर मैं इस chapter की बात करता हूं मित्रों तो आप ज़रा 6-7 alert type के questions मुझे recall करके बताएंगे तो मैं समझूँगा कि आपको इचाप्टर आने लगा है बोलो बच्चों कितने डाप के questions होंगे इस chapter में यह है capital बराबर है इसमें के indifference point याद करो क्या करना पड़ता है इसमें एक ऐसा EBIT एन एक उसको X पकड़ लेने का दूसरे दोनों का EPS एक ओता BEP इतना EBIT कमाएंगे जितना की shareholder के लिए कुछ भी नहीं मचेगा फिर हमें value निकालने का बोलते है D plus E निकालने का बोलते है फिर कभी-कभी के निकालने का बोलते है और वाक से निकालने का बोलते हैं कभी बोलते हैं EPS निकालने यह सबसे तुच्छ है फिर वो क्या करते हैं levered, unlevered जानते हैं वो tax और वो सब कुछ यह ऐसे ही question है इस chapter में एक arbitrage वाला question है करन आरजुन वाला तु मुझे रखतना मोटा मोटी एक question इस chapter में है and I think this will give you enough idea, यह capital structure है दिमाग में दाल दो levered, unlevered, mm approach value, ke, ko वैसा है तो I think यह chapter भी हमने खतम किया है एक बद तालिया आप सभी के लिए नत्रो जितने भी लोग वहाँ पे YouTube पे देख रहे है Are you happy? Are you happy guys? Come on Everyone क्या बात है अभी तक सब लोग line पर जुड़े है बहुत ही बड़े है बहुत बड़े है बहुत बड़े है guys Thank you so much guys everybody Thank you so much आप लोगों ने इतना प्यार दिया Life streaming student I am very happy That आपने घर पे बैठके भी इतना अच्छे से पढ़ा है Are you feeling confident guys? Yes sir क्या इतने पढ़कर आपको Are you feeling confident? मजा रहा है आपको दोस्तो फिर मिलेंगे बाद में अभी 9.20 हो गया अभी होगा नहीं है अभी लेना तो लेंगे बाद पर आभी नहीं होगा दोस्तो हम लोग तो short shot मिल रहेंगे 26 तारिक को अभी होगा तारिक को अभी अभी होगा थाइग आप लोग काम करें को अच्छे से पहली बात तो जितना हमने पढ़ा है उतना पुरा आप लोग अच्छे से रिवाइज करें और उसके बाद में वर्किंग क्यापिटल और उपढ़ते रहें इसके बाद का जब रिविजन आएंगा जब मैं क्या पढ़ाऊंगा आगे और आपके लिए यह वर्किंग क्यापिटल का एक अलग से रिविजन है और मैं उसको अपलोड करता हूं अभी इतना टाइम नहीं है पर मुझे यकीन है अगर आप वर्किंग क्यापिटल में उतना रिविजन भी आगर देख लोगे आप तो आपका काफी कुछ हो जाएगा क्या वर्किंग क्यापिटल का एक रिविजन लेक्चर होगा मैं अपलोड कर दूंगा जहां पे सिर्व रिविजन रिविजन मैंने चाप्टर खतम करें वह क्लास के बाद में जो रिविजन लेता हूं तो एक दो तीन घंटे वाला रिविजन है तो आप वहां से करेंगे तबी उसमें आगे जाएंगे आप तो उसको अलग से मैं अपलोड कर रहाता हूं बाकी गाइस थैंक यू सो मच ऑक्टोबर में कुछ अलग टाइप का रिविजन होगा उसको जरूर दून करना जहां पर आईसे के पेपर्स आटीपीज मॉड्यूल इन सबका समावेश किय जाहेगा बाकी थैंक्यू सो मच्ट गाईस एवर्य्वान एक मेइक शॉर मेक शॉर मेक शॉर घर गाईस आप लोग रिवाइश कर रहे हो आप लोग अच्छे से सारे के सारे unjust hope and solve गरे और वक्त कपको मिल रहता आप affected cris 1 ौर encontramos थांक यू सो मज़ गाइस टेक एर बाबाई वेव ग्रेट टाइम गुड नाइट ठेक एर इसको जनहीत में शेयर करें थांक यू सो मज़ बाबाई यह साप मुझे फिड़ बैक दे सकते हैं यहां पे इसको रुको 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 आप लोग येस बिलकुल, तैंक यू सो मज़ यहां पे सभी लोग जो लिख रहे हैं, तैंक यू सो मज़ इवन, I will miss you too तैंक यू, तैंक यू, तैंक यू, तैंक यू और आप सभी ने वो जो मीट के लिए लिख के दिया है, उसके लिए बहु भाट धन्यवाद बाइ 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 सभी लोग तेक केर बाइ गुद नाइट आपको फिडबेक देना है तो आप जरूर दे 866-966-1234 पे चैट से यह चैट अभी बंद हो जाएगी थैंक यू नीरच थैंक यू नीरच थैंक यू सो मच नेमिका कहरे मेरा नाम दिलो सर नेमिका थैंक यू सो मच नित्या थैंक यू सो मच अंकिता मिश्रा थैंक यू सो मच गुडिया थैंक यू सो मच थैंक यू थैंक यू गैस थैंक यू सो मच बाबाई टेक केर गूट नाइट working capital separate lecture में अप्लोड करूँगा thank you so much guys take care bye bye हम लोग ले सकते थे lecture working capital पर time अभी बहुत कम है साड़े 9 बच्चु के है अभी घर जाने का time है बतना घर वाले निकाल देंगे bye bye good night okay guys welcome back so count अभी 20 मिन ओला कर लेना 20 मिन में चाप्टर करेंगे हमारे संग्या में से एक चाप्टर करेंगे okay so guys now it's time to start with types of finance or types of finance में हमारे पास सबसे पहले है long term short term and medium term long term आने की वो पैसा जो company raise करना चाथी पाच से दस साल के लिए medium term में होता है जो होता है issue आपके लिए आपको पैसा लगता है एक से पांथ साल के लिए और small जो finance होते है वो आते है आपको short term जो होते है वो आते है एक साल के अंदर के लिए तो short, mid and long short आने की एक साल तक, mid आने की एक साल से पास साल तक और long term finance जो करते हैं वो 5 साल से 10 साल तक तो आपके सामने screen पे भी आपको दिख रहा हुआ तीन type के finance अदर आएंगे short term, long term and medium term अच्छा examination में यह chapter आता है हमेशाद 4 मार्ग के लिए theory के स्वरूप में तो आप बात करेंगे long term, medium term और short term में जैसे generally कोई share क्या में जो हम लोग IPO लाते हैं जो preference है, debentures है या long term हम जो loan लेते है it will always fall underwater long term बट जो medium term है अब देको वापस से कभी-कभी हम लोग debenture issue करते है, जो preference है वो भी कभी-कभी 1-5 सार के लिए फिर कभी-कभी bank से loan लेते है वो भी 1-5 सार के लिए हो सकते है पर short term यानि कि हमारे जो Sunday creditors होते है जो हमारे CC होती है जो trade credits होते है यह सब आते हैं, आपके accurate expenses है यह सब आते हैं आपके short term के लिए depends, right अब और पूरे chapter में इनी तीनों concept को explain करने की कोशिश की है तो सबसे बहले हम लोग long term और short term long term में इस देखते है equity and preference अब सभी को मैं पूछना चाहूँगा equity and preference में बताओ कौन company का actual owner होता है किसको मिलता है dividend किसको मिलता है आपका fixed dividend preference को किसका dividend variable हो सकता है किसको priority पहले मिलती है liquidation में सबसे बहले पैसा किसको मिलेगा और dividend में सबसे बहले dividend किसको मिलता है कहाँ पे आपको लगता है कि they are involved in the general meeting of the organization अब बात करें दोस्तों preference और equity के अगर में बात करें किसको आपको लगता है कि appropriation of profit है दोनों का dividend या दोनों का भी dividend appropriation of profit है आप से अगरा सवाल है क्या यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि cumulative नाम की चीज़ भी होती है कहाँ पे होती है preference में क्या इसको कभी-कभी convertible to equity भी हो सकता है क्या बिलकुल हो सकता है और पताओ कौन सा redeemable होता है preference redeem भी हो सकता है ओके आगे बढ़ेंगे दोस्तो I think equity और preference का difference आप सभी लोग बहुत बच्पन से पढ़ते हैं पुर आकाउंट्स होगया सब कुछ होगया एक question यहाँ पे आपके सामने आ रहा है कि equity के type preference यह के 6 type होता है और बात में जब भी company profit कमाएगी वो पैसा preference dividend और को मिल जाएगा non cumulative ऐसा होता है कि जहाँ पे इस बार अगर profit नहीं कमाए तो आप dividend भूल जाओ आगे बढ़ेंगे redeemable मतलब यानि कि आप जानते हो अगर company आज redeemable issue कर रही है यानि कि future में company के अंदर जिसने अलावा वो भी मिलता है क्या मिलता है जो company का surplus profit है वो उसमें भी उनको participate करने का मोगा मिलता है non participating यानि कि दोस्तो इनको जो भी मिलता है वो fixed मिलता है उसके अलावा इनको कुछ नहीं मिलता और convertible यानि कि preference कुछ दिनों बात कुछ सालों बात equity में convert हो सकता है आगे बढ़ेंगे दोस्तो आपके सामने यह है debenture आपसे मैं सवाल भजाँगा equity और debenture में company के owner कौन है तो equity वाले कौन company के owner नहीं है lender है debenture किसका जो है profit जो है किसका जो expenses पेनल के debit में hit करता है debenture कहाँ पे tax का बरिविट हो सकता है debenture debenture और equity में कौन general meeting में शामिल होता है debenture को किसको पहले chance मिलता है debenture को किसको सबसे profit end में मिलता है तो debenture और उसमें आपका जो return में fix हो सकता है और किसका return कितना भी आ सकता है तो दोस्तो यह सब हो गया अब बात करेंगे debenture के types की there are three types of debenture non-convertible, fully convertible and partly convertible non-convertible नहीं कि debenture कभी भी equity में convert नहीं होगा fully convertible नहीं कि पुरतिया से convert होगा partly में कुछ debenture शेस में convert होगे और कुछ नहीं होगे other types of debentures with the their future साले bearer होता है bearer नहीं कि जिसमें आतो debenture होगा जिसके हात में debenture आएगा उसके बापका वो debenture हो जाएगा register नहीं कि ऐसा था कि आपके हाथ में भली वो debenture है बोला कि क्या आपके हाथ में debenture है पर उसका कोई फाइदा नहीं है जिसके नाम पे होगा उसको मिलेगा what do you mean modus का मतलब क्या है यानि कि debenture जो है अगर मैं debenture issue कर रहा हूँ मैं reliance company हूँ आपके पैसे अगर नहीं मिले तो आप मेरे assets को charge रख सकते हो ये naked हैने की ये होता है कि ये बहुत risky टाइप का debenture है investor को यहाँ पे धोगा हो सकता है कि क्या कोई भी चीज़े company ने गिर भी नहीं रखे redeemable debenture रहने क्या होता है कुछ सारों बात company इसके पैसे वापस लोड़ागे non redeemable रहने की company ने एक बार पैसा ले लिया debenture के form में तो जिन्देगी बार तक वो पैसा investor को वापस नहीं मिलेगा अगला प्रशना आपके सामने दोस्तों यह रहा यह return earning क्या होता है return earning क्यों होता है जो company EPS जो कमाती है अगर DPS के स्वरूप में अगर ना दे तो जितना भी पैसा company के पास बच जाता है वो सब return earning के form return earning is also long term finance का स्वरूप है alliance company में आज के दरी में 4 लाग करोड से भी जादा के संक्या है यानि के सोचो कितना पैसा return earning के form में company अपने पास रखती है अगला सवाल यह आपके सामने bond के समने आप सभी लोग bond के बारे में अच्छे दरी से जानते है यह Samurai, Yankee, Euro bond यह सब bond करा है यह हमने जेव's bond इसके पहले आप इधर आजो अगला पॉंट 6.5 पेश पर आप सभी जानते है bond में आपने VC कभी सुना है जैसे Ola में, Oyo में यह सारी जो company's है बाई जूज में इन्होंने क्या किया बहुत सारे जो लोग VCs इनको पैसे देते है venture capital financing यह लोग वो लोग ते company की initial days में company के अंदर पैसे आते बहुत risk लेते है और बहुत बड़ा margin कमा सकते है अगर company अच्छी चल गई तो आजकल problem हो रहा है कोई company चल रही नहीं बनलब जितने लोगों ने VC के दरुब में पैसे लगा अब इंडिया के अंदर लोग VC वाले इंडिया में पैसा निवेश करने से डर रहा है because अभी तक जितनी भी companies आप देख रहे हो चाहे वो स्वीगी हो चाहे वो कौन सा है ओला हो यह तो है ही पर जितनी भी आप देखते हैं इतने बड़े-बड़े brands है उडान brand है इतने जगा पे सब जगाने जिन्होंने पैसे लिए है वो इसकी अश्टनी ग्रोर की company थी कौन सी? अश्टनी ग्रोर भारत पे भारत पे को सबसे बड़ा loss हुआ है तो इन company को बनाने में venture capital ने बहुत पैसा दिया इनके ideas पे पैसा लगा है पर चिचोर ने perform नहीं किया यह सारे जो लोग है यह सारे बड़े-बड़े इंडिया के venture capitalist है अब यह venture capitalist जब आते है तो कैसे उनका participant करते है कैसे उनको क्या मिलता है तो एक तो कभी-कभी mostly यह first dollar बोच चलता है कि company का valuation decide होता है जैसे उसका valuation 22 billion dollar हो गया वो valuation decide हुआ फिर उस valuation का उसको 100 टका मानते है पर अगर आपको मानलो 22 billion dollar आपकी valuation है और आपको 1 टका कातना है तो 22 billion को 1 टक का multiply करो आपको 1 टक का share मिल जागा उत्ता पैसा आपको देना पड़ेगा मानलो 20 billion है तो पो एक ठाका लेने के लिए कितना देना पड़ेगा? दस ठाकी के लिए, दस ठाका मालो, दस ठाकी के लिए आपको दो भी दिन दो देना ही पड़ेगा, like that, आप एक विड़ेगा, अब कंडिस्टल लोन क्या होता है? पकाओ, ऐसा ही है? यहां पे, परसेंटेज और सेल्स प्लस, यानि कि यहां पे कोई वो नहीं है, यहां पे जितना सेल्स बड़ेगा, उसके लोग रॉयल्टी लेंगे बस, ऐसा ही न पकाओ, इंगम नोट में क्या है? यानि कि? अरे, आंसर बोलो, देखके बताओ, मैं को बढ़ क्या है, इसमें? यहां पे क्या होता है, देखको अगर कंडिश्टल लोन की बात करता हो ना, तो यहां पे सेल्स का जितना परसेंटेज जोगा, इंकम नोट में बोलता है, कि मुझे सेल्स का परसेंटेज भी दो, और कुछ रिटेन भी दो, इंटरस को सरूपे, फर्स्ट वाले में तो बोल काम नहीं करें, तब तक zero interest, बाद में तोड़ा company अच्छा काम करें, तो और थोड़ा interest बढ़ाएंगे, और last में और बहुत काम करी, company बहुत अच्छा perform कर रही है, तो उसका interest rate और ज्यादा हो जाएगा, तो बताँ चार्ट रहे एक्वीटी आ लोगों तो स्टैने इक्वी इनिशनले इस पर बहुत जीरो, उसके जैसे कामने और बढ़ेंगे तो और बढ़ेंगे, और बढ़ेंगे तो और इंटर्शेट बढ़ाएंगे, आगे बढ़ेंगे, डेट सिक्रोडेशन अपने concept सुना हो कभी, अगर मानलो, सुनलो एक बार, अगर मानलो जैसे मेरे जैस पर मुझे भी धंदा और बढ़ाने का है, तो मैं करता है 200 क्रोड जो है ना, SBA के पास जाता हो, SBA को बलता है सबके mortgage ले लो, आप पैसे, आप करता हो धंदा ही है, आप वसूल कर ले ना, मैं इनको हाट ठक्क्य पेडिया है, ने 10 ठक्य पेडिया है, whatever, तो SBA क्या बलता है कोई बात नहीं, आज के बात में, मैं इनका नया लेंडर, सारे लोग मुझे पैसे देंगे, अब मैंने 200 कोड़ जो दिये थे, आपको, आप मुझे ने देंगे, आप SBA को देंगे, और SBA मुझे देंगा 200 कोड़, आप मेरे 200 कोड़ फ्री हो गए, आप मैं 200 कोड़ और नय सब जो कारे करम मैंने किया हुआ है, तो उसके बदले में क्या हूआ है, SBA को 200 कोड़ के अच्छे बायर मिल गा, इमें क्या होते है, बोरोर मिल गए, उसके बदले में मुझे कुछ पैसा, तो मुझे कुछ कमिशन मिलता है, उसको अच्छे, इसको date, securitization की होते है, क्या secure क date secure किया ना, मैंने, यानि कि मैंने अपना date जो था, जो आप से मुझे मिलना था, वो तो मैंने date secure कर लिया, अब जो भी आप देंगे, तो SBA को देंगे, नहीं देंगे, तो SBA कर रोस होंगा, मैंने अपना date secure किया, lease finance करता है, बड़े बड़े जो इसे लोग की चोड़िया करते हैं, उनको बना के देते हैं, बोलो सही है, तो क्या हो गया, अब सोचो, JW merit को अगर ऐसी lease property नहीं मिलती, उनको सब कुछ बनाना पड़ता, वो बनाने के लिए पैसा लाना पड़ता, तो आज ये लोग क्या कर रहे हैं, पैसे लाते ही नहीं, जगहीं lease पे ले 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 ल lease पे जगह नहीं मिलती, तो JW जैसे सारी hotels को इंडिया में, या बड़े-बड़े IT companies, आज मघरपटा सिटी में, हिंजवडी में क्या कर रहे हैं, भाड़े पे जगह ले रहे हैं, तो उनको खुद की जगह बनाना पड़ती, आज बना नहीं रहे, lease पे काम कर रहे हैं, यही आपके short term finances, short term finance में क्या trade credit, trade credit क्या होता बताओ, अरे trade credit क्या होता है, अरे उधारी पी माल, जैसे माल लो HL क्या करता है, दुका अंदरों को बोलता है, चोटे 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 जो किरान दुका अंदर होते है, वो जो माल बैशते है, उनको 30 दिन का, 40 दिन का, 50 दिन का site मिलत हैंगे, तो क्या मिलें उनको, site मिलती, 30-40 दिन पैसा वो अपने manufacturer का use करते है, accrued expenses, पता है क्या होता है, इसका मतलब क्या है, जैसे example, अमर जो है, हर रोस क्या है, मैं हर रोस salary थोड़ी दिन देता हूँ, तो अमर की salary में 30 दिन तक का जो पैसा अमर का मैंने use किया है, उसके बोलते है, accrued expenses, वो भी मेरा sources of finance बन सकता है, आगे बढ़ेंगे, advances from the customer, अभी आपने कोई furniture बनाने का order दे दिया है, या कोई आपने banquet hall book किया शाधी के लिए, तो आपसको कुछ नहीं हो, तो advance का पैसा भी, बोलो क्या होता है, that can be source of income, source of finance, commercial paper क्या होता है, it is an unsecured money market instrument issued from a form of promissory note, issued in the domination, क्या बोला था मने इसके बारे में? Commercial paper क्या होता है, inventory, payroll, क्या मतल्ला होता है, इतना है लिखाओ है, कौन किसको पैसा देगा, ये मिलेगा पैसा company को, company को पैसा मिलता है, यहाँ पे, हर कोई एक form में, यहाँ पे, जब भी पैसा raised होता है, ये company को लिखाओ, company क्या issue कर रही है, commercial paper, और ये commercial paper issue कर के, जो पैसा मिलता है, that can be used for making the payment of payrolls, इस तरह से, या फिरों कोई inventor का stock maintain करना है, उसके लिए, तो इक commercial paper जनरली उसके लिए इस्तेमाल करते है, ये treasury bill क्या होता है, कभी कभी क्या होता है, गवर्मेंट को भी highway बनाने के लिए, metro बनाने के लिए, पैसे नहीं मिलते है, तो government को पता है कि GST में मुझे अगले तीन मेने में इतना पैसा GST से collection होने वाला है, मुझे तीन मेने के लिए metro बनाने के लिए पैसे चाहिए, या य क्या करती है, अपना certificate of deposit लिए, जैसे इस लाइक FD only, it is basically a savings certificate with a fixed maturity date, not less than क्या लिए, भई महीं बोल दूँगा है, मेरा क्या है, क्या है ये certificate of deposit है, आप ये ले लो, मेंको पैसे दो, मैं आपको interest दूँगा, it's like FD with bank, पर ये bank नहीं एक company issue करती है, क्या है, ये short term loans, बस कुछ नहीं, banks have loan ले सकते है, short term के लिए, old draft और अब जान तो clean old draft क्या है, old draft याने कि मेरा bank में पैसा है 10 लाग रुपे, मैं bank old draft 10 लाग ने, मुझे 30 लाग दे दो, तो bank ने दिया तो मैं करूँगा, old draft हो क्या है, 20 लाग रुपे मेरे और clean old draft क्या है, अगर मालो company, जैसे मैं रतन वरके CC में आपको already bank का existing bank holder रहने के जोत नहीं है, bank holder रहने के जोत नहीं है, आप already bank हो, आपको already account है, जितना आपका balance है, उसके उपर पैसा मिलेगा, CC वैसा नहीं है, CC जनरलिक इसको दिया जाता है, कोई भी दुकानदार को अपना कुछ तो गिरवी रखके, अपना inventory रखक आपको use करना है, आप निकाल सकते हो, वैसे होता है, देखो थो, by way of place, क्या आदि है, tradable goods, against the security of tradable goods, by way of place, यादि आप यहाँ पर क्या गिरवी रखते हो, अपने मानलो inventory गिरवी रखते हो, अपना समान गिरवी रखते हो, और उसके उपर आपको मिलता है cash credit, यह पैसे कोन देगा, bank देगा, किसको मिलेगा, यहने company को मिलेगा, इसमें और loan में क्या फरकता है, loan में आपको पैसे जितने समय के लिए उसकरना, उतना समय, पुरा समय, interest देना पड़ता है, यह पे पूरे समय नहीं, यह जब तक use करेगा, तब तक ही पैसा देना है, advance against goods क्या होता है, अग गोड़ता है, अग गोड़ता है, अग जासे एक्जामपल, यहा लिगा न, प्रोवाइडर रिपेमेंट, सेफ एं लिकविड, क्या ही है, advance against goods, मैं आपको इसका एक्जामपल देता हूँ, जासे एक्जामपल, मुझे इसका एक्जामपल अच्छा यादा है, सबोस एक इसका एक्जामपल, मैंने कोई बैंक में, मालो, वेर हाउस में मैंने पैसे रखे, वेर हाउस में मैंने समान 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 रखे, वेर हाउस में क्या ब आजकल तो बहुत सारे बैंक्स की वेराउस हैं, बोलते काम करो, इसमें गुड्स रखो, मैं इसके अगेंस में आपको पैसे दूँगा, तो बैंक को रिस्क की रहे ना, नहीं पैसे दे तो गुड्स बेज देंगे, ये बिल डिस्कॉंडेट अपने अकाउंट में पढ़ा हो हो है, और एक post shipment लिखा हो है, ये pre shipment concept क्या है, जाने कि दोस्तों आपने port में माल तो भी export होई नहीं है, हो सकता है, अपने port पर अभी तक तो पहुचा ही नहीं है, ये pre shipment है, उसमें क्या होता है, उसके समय पे अब हो सकता है, इनको बहुत बड़ा order मिला होगा, ये माल बना रहे होंगे, बनाते समय इनको पैसे लग रहे होंगे, या फिर हो सकता है, ये माल बेचने के 6 मैने बाद पैसे आने हो ले होंगे, तो अभी तो इनको पता है, अभी तो इंडिया में shipping तो ही नहीं है, पर इनको पैसों के ज़रुच चाहिए, ऐसे समय पे बैंक क्या करेगी इनको clean packing grade दे सकती है या फिर hypothetical के दे सकती है या फिर against places दे सकती है इन तिनों का difference है कि मालो बजाज को अगर loan चाहिए, बजाज गाया है, SBA के पास में हे SBA हमें loan दो, कोई बात ने मुले राहूल बजाज जी खुदा है, इनको 10 रोड़ों पर दे दो यह होगा clean, नाम ही काफी है प्लेज में क्या होता है? और hypothetical में? बजाज की जो गाड़िया है, वो बजाज की गोड़ाउन में होगी, सीप उनका उसके उपर हक होगा पर अभी पी stock क्या है, वो राहूल बजाज के पास ही है उसको बोलते है, hypothetical प्लेज में क्या था? प्लेज में ऐसा नहीं होता है प्लेज में जो गाड़िया है राहूल बजाज की वो सारी के सारी गाड़िया जो है वो बैंक के कबजे में है और उसके against में लोन देगे, भाई तीनों में भी लोन देना है और तीनों में भी गाड़े आजाने अगे, एक्सपos государ ने हो ली है पहले में, राउल बजाज को उसके नाम पर पैसे दे दे, दूसरे में बिल्ले नाम ठीक है तर तुम्हारे गाड़ी को इपर हथाग्ष चाहिए यानि की paper के और साइं हमारी चाहिए तब तक आप बेच नहीं पाऊगे, तीस फरे में क्या बोला, नहीं नहीं, आप यहां रखो, यह रखो, फिर बाद में देखेंगे, यहां रखो, जब भी आप पैसे लाके दों तो आपकी गाड़ी इसको बाद में मिलेगी, वापस, और लास्ट में क्या लिखा है, इसी इस गैरंटी, गवर्बेंट को एक्श्पूर्ट बढ़ाना है ना गवर्मेंट तो चालती, इंदिया से बहुत एक्ष्पूर्ट होजाए, और लास्ट में फॉर्व डैक्श्चेंज कॉंट्रक क्या होता है, फोगा किस क्या, फॉर्वर्ड एक्श्चेंज कॉंट्रक है, जर आने की exchange rate के risk को बचाने के लिए क्या हूआ है लगर exchange rate का fluctuation एक्सपर्तर समय हुआ तो अन्ने सरी एक्सपर्टर को मार बैट सकती है उससे बचाने के लिए आया क्या हो content कि तेरा भाई fluctuation भी तो हम खाले के रहा है रहा है और एक बोलती है हम risk उताएंगे क्या discounting वही है आपका already dispatch हो चुका है वो पैसे आने के पहले bank के बाद जो बैंक बुली कि ठीक है हम ले लेंगे उनसे और आप बुलेंगे हमने export किया है थोड़ा बहुत हमको पैसे देता हो चाहे तो हमको थोड़ा बहुत काट लो यहां पर अब ECGC में वही होता है advance against export bills अब यह तो कि कुछ नहीं हमने मानलो already बजाज ने export कर दिया है पैसे आने वाले हैं तो वो बिल को गिरवी रखके वो पैसे ले लेंगे मानलो तीन मेने बाद पैसे आएंगे देखो भाई यह जो discounting है ना discounting concept आपको interest नहीं लगता आप discount करके सामने आपको अभी पैसे लिए यह क्या है आपके जित्य दिन तक पैसे आएंगे उत्य दिन तक आपके उपर interest लगता रहेगा लगता रहेगा यह point number 3 है advance against duty drop है यानि कि हो सकता है आपको export का बहुत बड़ा duty जो लगा हुआ है custom duty वो आपको वापस आने वाला है government आपको पंदर क्रोड वापस देने वाली है पर अभी आपको अभी पैसा जेओ government बोले हम 6 मिने बाद देंगे तो यह क्या बोलते है कोई बात नहीं वो जो पंदर क्रोड आएंगे न आपके 6 मिने बाद वो आने काता हम लोग bank को देंगे directly और bank से आज उठा लेंगे उसको बोलते वो लोग कौन से कौन से बताते है इसके discounting था एक ECGC था एक उसकात में against bill हम लोग loan लेते bank से और last में क्या लिखा हुआ है duty drawbacks आगे inter corporate deposit क्या होता है एक company companies can borrow funds from short period of time from other companies यानि कि TCS ने reliance loan ले लिया वैसे CD वो ही होता है जो पहले था FD जाएसा और public deposit क्या होता है यानि कि आम जनता से भी अपने law में पढ़ा होगा ना इंटर law में तो यहां पही क्या लिखता है कि आम आदिमी से भी हम लोग अपने company के अंदर पैसा raise कर सकते है company के अनि एक से public deposit is subject to the stipulations of what? यानि कि RBI अगर आपको प्रमानित किया तो ही आप public से पैसा ले सकते हो अपने company वो चलाने के वास्ते है ठीक है आईडी वै फर दो प्रोफेशनल और टेक्निकली कॉलिफाइड जो लोग बहुत हुशार है पर जिनके पास में क्या है वो भी है skill set भी है पर पैसा नहीं ऐसे लोग को आईडी वै क्या करता है कुछ पैसा करता है internal cash accrol पता है कि है अगर मालो TCS के पास में एक concert जिसका नाम है Tobacco Tobacco से बहुत पैसा बचा है और वो Tobacco का पैसा hotels बनाने को दे दिया है तो वो आईगे internal cash accrol अरे मेरे कंपनी के दो बच्चे है ITC के hotel है ITC का सुट्टा है सुट्टे का पैसा hotel को मिला तो अब बो लेंगे internal cash accrol हो गया unsecured loan भी तो company को मिल सकता है deferred payment guarantee का होता है यह क्या होता है चाइना के लोग जो है इंडिया के लोग को बोलते हैं तो machine लेलो आप use करो धीरे धीरे पैसे दो कोई बात नहीं अगर अगर अपने पैसे ने तो remote अमर पास चाइना में उसका बंद कर देंगा वांसी deferred payment बोलते हैं इसको धीरे धीरे करके दो यह को होता capital incentive अगर आपने माल लीजिए बहुत ही इंडिया के undeveloped जगा पे अगर अपनी factory को ली तो government आपको क्या करता है वहाँ पर चलाने के वास्ते हो सकता है आपको tax कम लेले हो सकता subsidy दे नेक्स deep discount bond क्या होता है यहाँ पे interest नहीं देंगे आपको bond ही discount में मिल दाएगा यहने 100 रुपी की चीज़ आपको 80 मिलेगा future में कोई interest नहीं secure premium notes आप से भी जानते होंगे यह zero interest fully convertible debenture क्या होता है these are fully convertible debentures which do not carry any amount of interest यह future में shares में cannot हो जाएंगे pre-definite rate पे पता है क्या है इसका मतलब यह future में इसका बता हो इसमें zero पर क्यों invest करता है वो इसका मतलब बता हो ना कोई लोग zero interest पर क्यों invest करेंगे मुझे बता हो fully convertible debenture which do not carry हाँ तो क्या उससे क्यों होता है क्या फैदा हो तो कल चलके जो भी आपका वो होगा ना market rate उससे फरक नहीं पड़ता आज 200 रुपर लगा दे हमने debenture में और बोले दोस्तों का debenture कल चके छे साल बात आपको एक share देंगे अब उस समय शेयर कारेट अगर अजार रुपर भी हो गया ना तभी भी आपको एक share मिल जागा हाला कि आपने दोस्तों ही दिये तब लगाते है जब आपको company के future पर बहुत भरोसा है तो आप अभी देता है भले इंट्रेस्ट मत दे पर इसके बदले में एक share दे देना बस आगे यह वही रहे जिरो कुपन बार्ड इंट्रेस्ट नहीं है पर जो इशू करते हैं वही डिस्कौन पर है यह option bond किया था बता है इसमें दो option होते है एक तो आप क्या करो पूरा के पूरा जो interest है वो एक साथ में दे दो या फिर option नमबर हर quarter में हर मैंने को आपको interest लेलो अरे भई आप मैंने bank में FD में पैसे रखा यह मान लो किसी company को पैसे दिया तो एक मैंने इंट्रेट बड़ जागा इसमें inflation कम हो जागा like that on the basis of inflation आपका interest कम जादा होगा यह floating rate bond क्या होते है market share market के उपर share market जैसा कम जादा होगा interest rate है कि कम जादा होगा share market का rate कम जादा हुआ interest के rate भी accordingly कम जादा हो जागा floating rate bonds and the last concept from this chapter guys आपने ADR GDR के बारे में सुनना होगा what do you mean by ADR? अगर मांडी जी कोई इंसान इंडिया में आपके business करना चाहता है और उसको इंडिया में, for example Microsoft इंडिया में आ रहा है तो मैं उल्टा लेता हूँ अगर मांडी रिलाइंस को उधर पैसे करना है क्या बोलते हैं उसको रिलाइंस को युएस में business करना है अब रिलाइंस को वहाँ पर जाके पैसे नहीं मिल रहे है उधर से लेना है तो उसको क्या करना पड़ेगा? इंडिया से रूपीज लेके डॉलर में करना पड़ेगा बहुत रिस्की अन्ने सरी वह फॉरें एक्स्चंज का fluctuation उसमें बीच में आएगा तो हम लोग क्या बोलते हैं काम करते हैं एडिया रिश्यू कर दो अमेरिका के अंदा उसका मतलब क्या करेंगे? अब क्या होगा? आप क्या होगा? वो डॉलर में ही लेगा उदर से और डॉलर में निप्टा देगा उसको मतलब पैसी ही युएस में रिस करेगा पर आप क्या करता है उसके पतल नब क्या करता है वो शेर्स के घरी लगता है HBA की पास SBA किसको बोलेगा मनले लगते बाव स्टांडर्ड चार्टर को बोलेगा Hey Standard Charter एक काम करो तुम तुमारे यूज़ करके तुमारे NASDAQ के उपर यह तुम्हारे जो भी डाउजन्स के उपर एक काम करो क्या इशु करो तुम वह पे शेर नहीं एडियार इशु करो फिर अब उधर के लोग बलेंगे हम एडियार को क्यों पैसा लगाया अगर मानलों नहीं देंगा तो कौन देगा तो बauen स्टैंडर चार्टर देंगा न पितनुद स्टैंडर्टर कहां से लाएंगा तो स्थैंडर्ड चार्टर कोई बात नहीं है नुगे बात है और mercifulつy इसका जो ग्यारेंटी है इंडिया के SBI के पास में अंडरलाइंग असे डूल के रखे हुए समझ जा रहा है और यह बकायदा हम लोग इसको शेर माकेट जैसा बाइसल बाइसल कर सकते उसको एडियार कहते है और यही पैसा अगर आपको अमेरिया का छोड़के दूसरे यूरोप में उगर कुछ लंड एक काम करों इंडिया से लेके भी मत जाओ उधरी कमाएंगे उधरी रीपे कर देंगे रलाइंस बोलेगा मैं उधरी फाईजी लओंगा उधरी कमाऊंगा उधरी और मैंने नहीं दिया ना आप मुझे बजाओ ना मैंने मेरे घिर भी लगए SBI के पास में यह अगर यही का इंडिया में अगर किसी माइक्रोसोफ को इंडिया में चाहिए पैसा तो माइक्रोसोफ उद्धर से डॉलर लेकि इंडिया में आएगा रूपीज में करेगा उसको भी फॉरेनिक्स का लॉस होगा तो एक काम करो ना भाई क्या करो इंडिया में पैसे करो इंडिया में रेस करो इंडिया में पैसे कमाओ वापस दे दो फिर इंडिया के लोग बोलेंगे साथ हम क्यों देंगे तुमको अरे बोले हमने SBI इस बेड़ा हम देंगे ना अगर माइक्रोफ पिर आप लोग बोलेंगे SBI को कौन देगा है हो सकता उनकी अगर माइक्रोफ लोगों ने इंडिया में किया पैसर इस तो आइडिया हमने अगर किया अमेरिका में तो AIDR और हमने यूरोप में किसी और कंटर में किया यूडिया कहता है I hope you are understanding guys अब ज़र ध्यांसे सुनेगा ये जो चाप्टर है क्या प्रते इस वेरी डिफेकल और इसमें कुछ नहीं है ये चाप्टर में किया छोटे-छोटे-छोटे-छोटे वो यही है देखो अगर आप देखो कि इस साफ्टर को ध्यान से सुनना पहले पेश पर तो लॉंग टर्म मेडियम शॉट्टर में फिर उसके पहले उसके दो पेश तो आपको किया ये प्रेफरेंस ये इक्विटी ये तो बच्पन से खेला है आपने डिबेंचर रिटन त सब पढ़ाएं था एक दो पढ़ोगे तो आपको समझ जाएगा उसके बाद में आपको वेंचर कैपिल यानि कि इसका इंग्जामपल कौन सा है ये बाइजू से ओला है वहां से जो पैसे लाते है जो स्टार्ट अप में पैसे लगाते है हाई रिस्क प्रड़क्ट होता है डेट सिक्राइशन में आपको बला ना कि मैंने अगर आपको 200 को पर लोन दिये कार के लिए फिर मेरे असारा पर लोन मेंने SBA को बेच दिया फिर SBA आपसे वसूल करेगा वो लीस फैनेंस में JW मेरे आपके एक्जामपल या रगो JW वो खुद को होटेल्स बनाने की जरूरत नहीं है नेक्स क्या लिगा है कि ट्रेड क्रेडिट बना ट्रेड करके आता है कोई भी दुकान दरको धारी भी मिलता है एक्डिट एक्स्पेंस अमर की सैलरी में देता नहीं जल्दी से कोई बैंक विट होल का एक्जामपल दिया कमर्शल पेपर क्या होता है वही पेरोल के लिए उस करते हैं ट्रेजरी बिल गवर्मेंट ही उस करती है अपने हाइवेस बनाने लिए शॉट तरम के लिए अब शॉट ट्रम लोन में क्या आगए आपका शॉट ट्रम लोन बैंक से अब ले सकते हो ओडर रफ्ट क्या हो गए आपकी ही अकाउंट 10 लाग का आप 30 लाग ले रहे हो बैंक से पर उसके उपर कोई गिरिवी नहीं है तो अगर उप्लिन ओडर अप्त हो जाएगा और गुट्स क्या होता है हम नहीं अगर अपने वेराऊस में गुट्स रखे होंगे तो उसके वाले में वेराऊस वाला हमें देता है बिल्ल डिस्कॉंट अपको वाले में प्रीशिप्मेंट में आप जानते है एक तो क्लीन है एक तो प्लेजिंग है आईपोटिकिशन है इसी के बाद में आपका किया कि इंटर कॉर्परेट रिलाइंस ते टाटा को दे दिया है सीड आप जानते हो फडी जैसा पब्लिक डिपोजिट से भी पब्लिक से भी पैसा आपको मिल सकता है उसके आप में सीड फैनंसिंग हमेशा आइडिया बे बैंक करती है जो स्थार्ट अप अपनी फैक्टरी तो वासे गवर्मेंट मुझे सब्सविट दिए डिप डिस्कॉंट में आपको क्या इंटरस देना नहीं है आपको सिफ जो इशू करना है बहुत वही डिस्कॉंट पर करना है उसके बाद में यह जिरो इंटरस फुली करनोटेबल यानि कि आप इंटरस िस्पें इंटरस पे कुछ नहीं आएगा डिस्कॉंट पर देंगी इंफ्लेशन बांड जैसाárias हैसा है मारकेट – इंडर इंडिया के लोग्स अगर इंडिया के बाद जाके यूएस में पैसा रिस करना चाहते है एडियार अगर हम लोग उदर ग्लोबल लेंडन में करना चाहते है तो आप समझे ये चाप्टर में चार मां मिलना बहुत मुश्किल नहीं बहुत ही आसान सा चाप्टर है तो हम लोग देखो दोस्त हमने बोला था कि ब्रेक के बाद में तीन चाप्टर हम लोग करेंगे पाच बोजे तक अब बजरे सवापाज यानि कि पंदरा मिट हम लोग सिर्फ लेट है बागी तो आई थिंग यह हमने खत्म किया चलो बेस्ट है अब ही हम लोग लेते 15 मिट्स का ब्रेक और 15 के ब्रेक के बाद में हम लोग करेंगे थीन चाप्टर सार एक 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 चाप्टर सारी प्टाएंगे फिर दो चाप्टर एफ-म के रिप्टाएंगे दोस्तो फटा फट अभी हम लोग 15 minutes का ब्रेक लेते उसके आद में ऐसा बेढ़ेंगे कि आट और चार बारा चक्टर से पूरे मिला कि काफी हो जाएगा अगरे इसे गाईस वाइल सी यू इन निक्स फिफ्टेंटिंटिमेंट्स उसके बाद में पिर बोट आगे जाएंगे हुआ हुआ है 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 हुआ है इस एक अपना क्या किया बचा भी डिएड़ेंट भी ले सकता हूं मैं वर्किंग क्या पिल ले सकता हूं कॉस्ट ऑफ क्या है हो क्या पिनों स्ट्रुक्चर ले सकता हूँ रेशो क्या पिनों स्ट्रुक्चर आता क्या पत्रु क्या प्यूप क्या प्यूप्य क्या प्यूप्यू तो झाल स्ट्रुक्चर लेक्श अग्यू झाल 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 झाल